माता साखंबरी देवी की माता बाला सुन्दरी की माता बाला सुन्दरी की मन्च परफस्थित उत्तरप्रदेश सरकार में काइबनेट के मेरे बरिष्ट सहयोगी जन्पत के प्रभारी मंत्री से योगेंद्रुपाद भ्याजे परदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायक से ब्रदेश सिंग्जे प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी जस्वंत सेनी जे भारती जन्ता पार्टी के लोग सभा सहरन पूर्चेत्र के प्रत्यासे सिरागहो लखनपाल सर्मा जे छेत्रियो पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जे छेत्रिय अध्यक्स यवा मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जे जिला प्रभारी डीके सर्मा जे आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जे चौदरी राजपाल जी बलाग परमुक गण विजय त्यागी जे सीमती चान्नी राणा जी प्रणर चौदरी जे बिजय राणा जे अर्विंद राणा जी बिनोत कुमार जे मंच परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदाधिकारी गान और भारी संख्या में देवबन रामपूर मनिहारन और गंगो विदान सभा चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिती के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माद्यम से अपने पौरुस और पुरसार्त और सौर्य के माद्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयन्ती है महारणा सांगा की पावन जयन्ती पर उनी के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधार्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रती महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुन्दरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर्जन्पत की इस वीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से विनंदन करता हूँ माहरण सांगा की जेयनती पर भारत माता के इस महान दीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को में कोटी कोटी बदाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारणा प्रताप की बात होती है महारणा सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारणा प्रताप उन्हों ने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाविवान के लड़ाई उन्हाने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं जुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्हाने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पड भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासक ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को ना कोच्चने चबाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचीत नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वाविमान के विप्रीत, स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैटने से इलकार कर दिया था और बेन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर यह देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है, इसलिए इसमर्ण करता है क्योंकि महाना प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था, धर्म के लिए था, सत्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पन करेगा यह समाज उसके प्रति ऐसे ही कृतकिता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है महारणा प्रताप की प्रति कर रहा है भाइनोर भाइयों हम सब ने स्वतंत्र भारत में अनिक स्रकारी देखी लुंसारी सं queremos करने जारे हैं फार्वी संसत के मात्यम से और यह टारवी लोगसरहा का चुनाओं है 24 में 2004 का जो लोगसरहा का चुनाओं चलना है इससे पहले जो भी सरकारे आई मोदी जी के पहले कोई भी सरकारे आई सब ने अपने उसार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पूछना चाहता हूं मैं पूछना चाहता हूं क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण उन लोगों ने किया था क्या क्या भी कर पाते क्या राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कॉंग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में कि राम तो हुए ही नहीं और याद रखना हर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर रा था एक काल ने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाएं है हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बेन और भाईयों यह चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत सपस्ट है एक तरफ जातिबाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टबाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने पाने को छिन्बिन करने वाले पुष्टी करन की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा बैभावमर रहे मां हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भावक से ओत्परोत भारती जन्ता पायर्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं एक तरफ अपने परिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं मैं मेरा परिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माथिया के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरी को रौदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरेयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दूसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में उत्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जोके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं देखाना आपने डंगा कैसे होता भूल गए पत्थर बाजी भी भूल गए निर्चोड़ी बात को लेकि पथ्थर बाजी होने लगती थी पहले परवर्त्यभार कोई आता था और खास्तोर पर पस्यमी उत्तर ब्रदेश में कोई भी परवर्त्यभार आता था ओली दिपावली जन्मास्तिमी शिवरात्री रक्षावन्दन कोई भी परवर्त्यभार आता था कर्फ्यू लग जाता था प्रसासन भी उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाड हो करके लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया पहनो और भाईयो लोग इसी लिए कहने के आप फरक महसूस करिए यह जो काल लेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोंदने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राष्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान राष्टिय सम्मान के सामने तुछ है हमारा ब्यक्टिकत स्वाभिमान रास्टे स्वाभिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्ट आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है ये अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रहे पाएगा और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ए लोग चाहती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ति यात करा रहे हैं जैसे काल नेमी चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहे हैं आप तो बजरंगी हैं पहचानिये इन लोगों को बल और बुद्धी से आप अभार हैं जनता को जनारदन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ जैसे हनुमान चाली सामयम पढ़ते हैं ना बल बुद्धी बिद्ध्या देव मोही हरे हो कलेश विकार ये जातिवाद का कलेश हर डालिए ये छेप्रवाद का कलेश हर डालिए ये संप्रदाइवाद और तुष्टी करन के कलेश को हर डालिए और अपना जनार्दन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए हैं जो कस्मीर में धारा तिन सो सत्तर को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकी कोप्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयो यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारत की समाज क्रितक्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाईत्व है मोदी जी के नेत्रत कमे कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रितक्यता ग्यापित करेंगे मोधी जी को समर्थन करेंगे और आखिर संतर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राथ हुआ साट वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सब ने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वो कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पारा था इसलिए इस कार्य को ही रोग दिया गया आस्पाप का हाईवे बन गया न और बनाए नहीं अभी इस साल के अंत तक साहरनपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में फोरी होने वाली है दो घंटे में कौन दे रहा है दिकाच का कार्य कि यह देवबंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठखाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेके भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहारनपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मौर होना था या पस्सिम का कासी बना था उसको आपने मजहवी जनून का अठखाड़ा बना दिया अराजकता फैलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैय होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्ज्यानिक तैय करेंगे या कोई फत्वा तैय करेंगा लेकिन वेहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी ओ विश्व इद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सार अनप्रको स्मार्ट सीटी के रूप में विक्सित किया जा रहा है और यहीं नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंवर्श्टी का निर अग्याली के लिए भी हम लोग आएंगे बैन और वाईयों आज यहां की हस्त तसिल्फ और कारीगरी दुनिया में अपनी ध्वमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोप्सान नहीं था आज पीएम बिस्व कर्मा और वन डिस्ट्रिक वन प्रोड़क्ट लियोजना के माध्यम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का आभी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वहीं जाएगा जहां उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्षा पर खत्रा बनेगा तो जीरो टालांस की नीती के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेनों और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बाकी जो बचे हुए हैं स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए हैं आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तगवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने काफली कोफले बंद होने चेहें होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांथ कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांथ तो जिनकी गर्मी सांथ हो चुकी है उनको ये जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो ये रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों लोगा चीना हराम करेंगे बेटी और व्यापारी की स्रक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वजाएद दो टुक जवाब देने क्या उसकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए किना भाई आप बहुत देख लिया है इस वर न है इस्षर ये सब हमें दे रहा है अब जो एक होती है हर ब्यक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बहन और वायों बोल दीजे सको कि देखो हमारी जो इच्छा थी जो कान 500 वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पांक सो वर्स की फीडियां जिस कारे को देखने केले तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी पिड़ी सवग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजिए और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएंगे एक ही जवाब है जातिवात का बृष्ताचार का अराजकता का गुंधागरती का विकास का सब का एक ही जवाब है कहए वह्या सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूत अपनी पूरोज़ों की प्रतिकरत के ताके अपित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो आयोध्या में राम लुला को दिराचमान कराती है। बैनौर भाईयों, उसका पूर्णी अभी आपको प्राप्त होगा। मैं जानता हूँ, आपने सब ने आयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है। वरपूर योगदान दिया है। उसी के कारण आयोध्या में वक्वान राम का भव्य मंदिर बन्दा है। कितने लोग आयोध्या गए है। बागे लोग जाईए ब्रजेस को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सब को दर्शन कराके लाओं आप अब आयोध्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की आयोध्या त्रेता युक का याद अस्मन हो जाए है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो आयोध्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं है हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आकमा साखंबरी के धाम को भी और यह ब्रिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा प्रताप की भबे प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दे रहे थे कांग्रेस सपा बसपा के लोग बीस वर्स से उस प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भबे प्रतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपति अर्जित की गई कब जा करके हमने संपति खाली करवाई और गरीबों के मख़ लोगों ने कह रहे इस अभी क्या कर रहा है मैंने कहा क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवाज बनेंगे जिसपे और मैंनों भायों गया वहाँ पे मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हातों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सोबी वहाँ दे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनेतिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या अरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सोंपे जाने है उसमें और इसलिए बैनों बायों मैं आया हूँ अकूत संभावना वाला जो साहरनपुर था हस्त सिल्प को और कारीगर के लिए अपने उप जाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहा और साहरनपुर इस्मार्ड सिथी बंगार सहरनपुर में अपनी विवस्ता है आख सहारन पूर अपनी एक नई पैचान के साथ नई दमक के साथ आगे बढ़ रहा है और circular को मैं आपसे बोलना हो मैं एक मुक्रमं इस आओ जो साहरनपूर में 2.3 अए इसकैंगा है ज यह आनमें इतनी पार, मैं दो बारबार आता हूं, सारणपुर आता हूं, हर जिले में जाता हूं, कोई उसमें रोक तोक नहीं है, बेजह जग जाता हूं, समस्याओं को जमीन से देखता हूं, जन प्रतिनिदियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हूं, आज कोई समस्या पको लगती होगी या समस्या ऐ अगरे दिन समाधान और मोदी जी ने दुर्स में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूक से मरते थे चौदा के पहले छादा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्टना आया चौदा के बाद आप देख रहे होंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सौगात मोधीची के द्वारा 60 करोड गरीबों को आईुसमान भारत में 5 लाग रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गर जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं तदकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ 50 करोड गरीबों के जंदने को कॉंग्रेस के लोग तो सब भरस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समापत हो गया तैनो और भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अनटाता किसानों के घर में किसानों को प्रधानवंत्री किसान सम्मानी जी का नाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया दस करोड गरीब मेलाओं को जला युजना का कनेक्शन मिल गया ये सब काम किसी का चेहरा देखकर के नहीं जाती अमत और मजब देखकर के नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि यह हमारा प्रंप्रा हमारी संस्कृत हैं हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अग्लिकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ यह जो सरकार है ना बनने के लिए जो नहीं सरकार बनाने की जो कवैत प्रारम हुई है ये वही है, नेशन फर्ष्ट या फेमली फ ळ्रस्ट। रास्टवाज या शापिवाज, कुस्ट्रीकरण या फिर सबका साथ और सबका विकास। भृस्टाचार चाहिए, या विकास चाहिए। और बेन और वाईयों आप सब राष्टवात के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर केमरों का आए हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोधी जी के नित्रत्व में सारणपुर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिये जंता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उता रहा है रागो लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है, जो जारू है, किसी कंट्रोवर्सी में नहीं, आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग हैं, सांसद नहीं थे पांच साल तक, लेकिन तब भी मैं देखता था, जब भी मैं सारणपुर आया, विकास के मुद्दे को ले करके, हमेशा बैठक में भाग लेते और कहते हैं, साथ विकास हो जाता अच्छा है, और मैं आज इसलिए आपसे कहने के लिए आया हूँ, वा कारे कर सकते हैं, सारणपुर के विकास में, यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जज़बा है, उस जज़बे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ और इसलिए मेरे आप सबसे अपील होगे बैनों और भाईयों कठील होता है चुनाओ के दौरान एक प्रत्यासी घर-घर नहीं जा सकता गांगाओ नहीं जा सकता चुनाओ के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चुनाओ तक आप सबको मोदीची के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर-घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सेमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयो मा लक्सिमी के करणे विकास होता है और विकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सेमत है ना तो रागव लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सभी लोग सेमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में सेमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी रागव लखन पाल सर्मा के समरतन में दोनों हत्ता करके बोलेंगे भारत माता की बंदे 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 जन्पत के प्रभारी मंत्री सियोगेंद्र पाद्ध्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगे लोग प्रिय विधायक सि ब्रदेश सिंग जे प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगे जस्वंत सेनी जी, भारती जन्ता पार्टी के लोगसभाज सहरनपूर छेत्र के प्रत्यासी, जी रागहो लखनपाल सर्मा जी, छेत्रियो पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी, छेत्रिय अद्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी, जिला प्रभारी डीके सर्मा जी, आज केस कारिक्रम में पस्तित, चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी, चौदरी राजपाल जी, बलाक परमुक गण विजय त्यागी जी, सीमती चान्नी राणा जी, प्रणोर चौदरी जी, बिजय राणा जी, अर्विंद राणा जी, बिनोत कुमार जी, मंच परुपस्तित, भारती जनता पाल्टी के सभी, पदादिकारीगान और भारी संख्या में देवबंद, रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसबाद चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बेन और भाईयों, आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिती के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माद्यम से, अपने पौरुस और पुरसार्थ और सौरे के माद्यम से, दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयनती है, महारणा सांगा की पावन जयनती पर उन्ही के सुपत, भारत के अंदर स्वधेश और स्वाविमान के प्रतीक, स्वधार्म और स्वधेश के प्रतीक उदग्र भावना क्या होनी चाहिए, इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है, बैन और भाईयों, माता बाला सुंदरी, मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर्जन्पत की इस वीर भूमी को, इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से विनंदन करता हूँ, महारण सांगा की जेयंती पर भारत माता की इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोटी कोटी बढ़ाई भी देता हूँ, बैन और भाईयों, जब महारण प्रताप की बात होती है, महारण सांगा की बात होती है, तो सदेश और स्वाविमान याद आने लगता है, महारण प्रताप उन्हान ने कहा था, हमारी लडाई सब्ता की नहीं है, स्वाविमान की है, और स्वाविमान की लडाई, उन्हान ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने, राणा कभी सिर नहीं जुका सकता, उसके खिलाबे लड़ते रहे, कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी, लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्हाने कभी सिर नहीं जुकाया, और तार सत्ता के लिए समर्पड भी नहीं किया, बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था, अखबर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था, उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर, उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा, जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत, स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं, उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इनकार कर दिया था, और बेन और भाईयों, यही कारण है, सेकड़ों, वर्सों के बाद भी, आज अगर यह देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है, इसलिए याद करता है, इसलिए इसलिए इसमर्ण करता है, क्योंकि महाना प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था, धर्म के लिए था, सत्ता के लिए नहीं था, यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पड करेगा यह समाज उसके पृति ऐसे ही कृतकिता ज्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के पृति कर रहा है महारणा प्रताप की पृति कर रहा है हैं बैन और भाईँ हम सबने स्वतंत्र भारत में अनेक सरकारे देखी इस एक हैं यह संसथा कह द argues करने जा रहें पार्षांहीं संसत के माध्यम से रहने आहि안 हैं कि सबने अपनें सार काम किया होगा ठीक बात है लिकिन मैं पूछना चाहता हूं, क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्मान उन लोगों ने किया था क्या? क्या भी कर पाते क्या? राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कॉंग्रेस ने एफिडेविट ताखिल किया था ना सुप्रेम कोर्ट में कि राम तो हुए ही नहीं और याद रखना हर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर रा था एक काल ने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाए है हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बेन और भायों यह चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत सपस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग है दोसरी तरफ राष्ट बाद के लोग है एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिन्बिन करने वाले पुस्ट्री करण की नीती पर चलने वाले लोग है दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा बैवह अमर रहे माँ हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भावक से ओत्रोट भारती जन्ता पायर्टी मोदी जी के नित्रत्व में है एक तरफ अपने परिवार तक सीमित रहने वाले लोग है मैं मेरा परिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माफिया के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दोसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अत्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जोके, बिना रोके, बिना डिके, आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं देखा न आपने, दंगा कैसे होता भूल गए, पत्थरवाजी भी भूल गए निर्चोड़ी बात को लेकि पत्थरवाजी होने लगती थी पहले परवर प्यवार कोई आता था और खास्तवर पर पस्यमी उत्तर ब्रदेश में कोई भी परवर प्यवार आता था ओली, दिपावली, जन्मास्तिमी, सिवरात्री, रक्सावन्दन, कोई भी परवर प्यवार आता था कर्फ्यू लग जाता था प्रसासन भी उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम-धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाड हो करके लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये न रहेगा बास न बजेगी बास भी सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया पहनोर भाईयों लोग इसी लिए कहने के आप फरक महसूस करिए यह जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाबिमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है वे कभी कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते, कभी रास्तिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ, हमारा अब्यक्तिकत सम्मान, रास्तिय सम्मान के सामने तुच्छ है हमारा ब्यक्टिकत स्वाभिमान रास्ट के स्वाभिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्ट आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है ये अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रहे पाएगा और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ए लोग चाहती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्तियात करा रहे हैं जैसे कालने मी चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहा है रहे आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बन और बुद्धी से आप अपार हैं जनता को जनार्दन का रूप दिया गया है लोगसंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगसंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हनुमान चाली सामयम पढ़ते हैं न बल बुद्धी बिद्ध्या देव मोही हरे हो कलेश विकार ये जातिवाद का कलेश हर डालिये ये छेप्रवाद का कलेश हर डालिये ये संप्रदाइवाद और तुष्टी करन के कलेश को हर डालिये और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिये जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा 370 को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकी को प्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयों यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारत के समाज क्रतग्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाइट तो है मोडी जी के नेत्रत में कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रतग्यता ग्यापित करेंगे । Kim है मोडी जी को समर्थन करίνंगे और हि आखिर सतर वरसों तक सब को सांषन करनेका उसर प्रात हो और साथ वर्स तक कॉंग्रेस देश के अनदर सासन कीआ सप अब सहारनपूर को दिया क्या सहारनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वह कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पा रहा था इसलिए इस कार्य को ही रोक दिया गया आस्पाप का हाईवे बन गया ना और बनाए नहीं अभी इस साल के अंत तक सारणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में पोरी होने वाली है दो घंटे में कौन दे रहा है ये दिकाच का कारवे ये देव बंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देव बंद को मजहवी जनून का अठखाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहारनपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मार होना था या पस्सिम का कासी बना था उसको आपने मजहवी जनून का अठखा बना दिया अराजकता भेलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैह होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्ज्यानिक तैह करेंगे ये कोई फत्वा तैह करेगा लेकिन बहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अभिवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेल्वे की बहतर कनेक्टिविटी ओ विश्वविद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सार अनप्र को स्मार्ट सिटी के रूप में विक्सित किया जा रहा है और यही नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंवर्श्टी का निर्माण भी हम यहाँ पर कर रहे है सत्र प्रारम हो चुका है चिनाओ के बाद भब्योद घाटन की तैयारी के लिए भी हम लोग आएंगे बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था आज पीएम बिश्व कर्मा और वन डिस्टिंग वन प्रोड़क्ट योजना के माद्जम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का भी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्ता कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वही जाएगा जहाँ उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा पे खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीति के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेनो और भाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बाकी जो बचे हुए है स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है अब देख रहे होंगे न बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तक वा करते थे जब यह चलते थे जब गया है तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने काफली कोफले बंद होने चेहें होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांथ कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांथ तो जिनकी गर्मी सांथ हो चुकी है उनको ये जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो ये रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को परताडित करेंगे सामाने नागरिकों क चीना हराम करेंगे बेटी और व्यापारी की स्रक्षा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वज़ाएद दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए कि ना भाइया बहुत देख लिया है इस्वर ने कई हर सार वैक्टी तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है कई ये भहिया देखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुस रहें इस्वर ये सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर वैक्टी के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भाई एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बैन और वायों बोल दीजिए इसको कि देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम 500 वर्सों में हमारे पूर्वजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्स की फीडियां जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी पिड़ी सौभग्यसाली है और उसको एक ही जवाब दीजिए और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाए गया एक ही जवाब है सारे प्रस्तों का एक ही जवाब है जातिवात का भो रहस्ताचार का अराजकता का गुंतागिर्पी का बिकास का अब कहас वह सबकुछ होरा है हुआ है लेकिन इस सबके बाबजूत अपनी पूरजों के पृतिक्रत के तागयापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो ऐएंध्या में रामलुला को धिराचमान कराती है वेन्वाई और भाईयों उसका पूर्ण्य भी आपको प्राप्त होगा निस में जानता हूं आपने सबने और यद्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है वर पूर योगदान दिया है उसी के कारण अजया में भक्वान राम का भब्य मंदिर बंदा है कि इतने लोग अजया गये हैं बागे लोग जाएए ब्रजेश को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पूरी बुक करवा करके लेके जाओ सबको दर्शन कराके लोगा अब आप आयोद्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की आयोद्या त्रेता युक का याद अस्मन हो है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो आयोद्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं है हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आकमा साखंबरी के धाम को भी और ये ब्रिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा परताप की भबे परतिमा लगी है अस्वारोई परतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दे रहे थे कांग्रेस सपा पसपा के लोग बीस वर्स से उस परतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भबे परतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपति अर्जित की गई कब जा करके हमने संपति खाली करवाई और गरीबों के मख़़ूगों ने कहा रहे इस अभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवाज बनेंगे जिसपे और बेनोबायों गया वहाँ पर मकान बनाए गए हार आइज बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाबी मैंने सूपी वादे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनैतिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या अरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सोंपे जाने है उसलिए बैनों बायों मैं आया हूँ अकूत सम्भावनावला जो साहरनपुर था हस्त सिल्पक और कारीगर के लिए अपने उपजाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और साहरनपुर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था आज साहरनपुर स्मार्ड सिती बंड़ा है आज साहरनपुर में अपनी विवस्ता है आज साहरनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ नई दमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ना हूँ मैं एक मुख्य मंतरी ऐसा हो जो सारणपुर में साथ वर्स में इतनी बार आगया है जितना साथ वर्स में सभी मुख्य मंतरी मिलकर के नहीं आये होंगे आगे आना मैं इतनी बार, मैं दो बार-बार आता हूँ, सारन पुर आता हूँ, हर जिले में जाता हूँ, कोई उसमें रोक तोक नहीं है बेजे जग जाता हूँ समस्याओं को जमीन से देखता हूँ जन प्रतिनिदियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हूँ आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी यह समस्या अगरे दिन समाधान और मोदी जी ने तस वरसे में तो यही किया कोई सोसता था पहले लोग भूक से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्टन आया चौदा के बाद आप देख रहे होगे असी करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगा मोदी ची के द्वारा साड़ करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांचलाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक और जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है उसको पैसे क्या हो सकता है मैं तत्काल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ पचास करोड गरीबों के जंधने कौन कांग्रेस के लोग तो सब भ्रस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिर्टेटर समाप को हो गया तैनोर भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधानवंत्री किसान सम्भानी जी का लाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गड़ीब ओं کے घर में बिजली का उजियारा आ गिया दस करोड गड़ीब मेलओं और चुलाय जोजन का connection मिल गया यह सब काम किसी का चेहरा देखकर के नहीं जाति इमत और मझसब देखकर के नहीं सबका साथ और सबके विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि यह हमारा प्रमप्रा हमारी संस्कChart यह अंवरी सभिता यह हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अगिकार किया और इसलिए आज में आपसे कहने के लिए आया ह Rex यह जो सरकार है ना वनने के लिए जो नहीं सरकार बनाने की कवय परारंब होई है ये वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट रास्तवाद या जातिवाद तुस्त्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भरस्ताचार चाहिए या विकास चाहिए और बैन और वयों आप सब रास्तवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाव को लेकर के मोग आये हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारणपुर में फिर से एक कमल खिले इसके लिए रागो लखन पाल सर्मा को भारतिय जंता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उतारा है रागो लखन पाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इताओं के लिए कारे करने वाले लोग है सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक ज़जबा है उस ज़जबे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे वैनों और भाईयों कठील होता है चुनाओ के दोरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता गांगाओ नहीं जा सकता चुनाओ के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चुनाओ तक आप सब को मोदीची के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मा बन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सेमत है ना कमल चुनाओ चंछ न खिलाने का काम करेंगे दिन ओर वाईयों मा लक्समी के करण बिकास होता है और बिकास मा लक्समी के लिए कमल का फूल का पूल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाव जिताएंगे सभी लोग सहमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीज़ी से दिक मत्दान करा देंगे सहमत हैं सहमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी लागो लगनपाल सर्मा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री सियोगेंद्रुपाद भ्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगे लोग प्रिय विधायक सि ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी सि जस्वंत सेनी जी भारती जनता पाल्टी के लोग सभा सहरन पूर्छेत्र के प्रत्यासे सि रागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रिय पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स यवा मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी दीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिनगर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाक परमुक गण बिजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणार चौदरी जी बिजय राणा जी अरविंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंच परुपस्तित भारती जनतापाल्टी के सभी पदाधिकारीगान और भारी संख्या में देवबंद, रामपूर मनिहारन और गंगो विदान सभा चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नवरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पारुस और पुरसार्थ और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयन्ती है महारणा सांगा की स्पावन जयन्ती पर उन्हीं के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधार्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुंदरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर्जन्पत की इस वीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से विनंदन करता हूँ मारण सांगा की जेयन्ती पर भारत माता के इस महान दीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोट कोटी बढ़ाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब माहरण प्रताप की बात होती है माहरण सांगा की बात होती है तो सुदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महरणा प्रताब उना ने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिमान के लड़ाई उना ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं जुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर के घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकुमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तो और सत्ता के लिए समर्पड भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इलकार कर दिया था और बैन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है इसलिए इसमिर्ण करता है क्योंकि महाना प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था, धर्म के लिए था, सत्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पन करेगा यह समाज उसके प्रती ऐसे ही कृत्गिता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रतिकर रहा है, महारणा प्रताप के प्रतिकर रहा है, बैन और भाईयों, हम सब ने स्वतंत्र भारत में अनेक सरकारीं देखी, यह 18 सरकार का हम चुनाव करने जा रहें 18 संसत के माध्यम से, और 18 लोग सभा का चुनाव है 24 में 2024 का जो लोग सभा का चुनाव चलना है इससे पहले जो भी सरकारे आई मोदी जी के पहले कोई भी सरकारे आई सबने अपने उसार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पोछना चाता हूँ मैं पूछना जाता हूँ क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण उन लोगोंने किया था क्या क्या भी कर पाते क्या राम का नाम उस समय तो यह सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कांग्रेस ने एफिडेविट ताखिल किया था नो सुप्रेम कोर्ट में कि राम तो हो यही नहीं और याद रखना हुर्मान जी जब संजीवनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर रहा था एक काल ने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाए हैं हम उसको लहाएंगे सैमत है ना बैन और भाईयों यह चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिन्बिन करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा वैवह मर रहे मां हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेष्ट भारत के भावक से ओत्परोथ भारती जन्ता पायर्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं एक तरफ अपने परिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं में मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माफ्या के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरिक को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दूसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में उत्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जोके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं देखा न आपने दंगा कैसे होता भूल गए पथरबाजी भी भूल गए निर्चोड़ी बात को लेगे पथरबाजी होने लगती थी पहले परवरत्यभार कोई आता था और और प्रसाशन भी उनका साथ देता था अब कर्क धूम धड़ाके के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाड हो करके लोग खत्रे में होय की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये न रहेगा बास न बजेगी बास उदी सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया पहनों और भाईयों लोग इसी ले कहने के आप फरक महसूस करिए ये जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न बिस्वास मत करिए बिस्वास मत करिए कभी बिस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राश्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान राश्टिय सम्मान के सामने तुच्छ है हमारा ब्यक्तिकत स्वाविमान राश्टिय स्वाविमान के सामने तुच्छ है हमारा राश्ट आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे, नहीं वो सुरक्सित रहेपाईगा, और इसलिए मैं आप से कहने के लिए आया हूँ, यह लोग चाति के नाम पर आज लडाने-बढ़ाने का काम कर रहे हैं, रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ती याद करा रहे हैं जैसे कालने मी चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहा तरे आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बल और बुद्धी से आप अभार हैं जनता को जनारदन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका अवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हनुमान चालिसा मैं पढ़ते हैं न बल बुद्धि बिद्धिया देव महिर यहरेऊ कलेसवइकर इस जाति वाद का कलेसर डालिये जैच्छे प्रवाद का कलेसर डालिये संप्रदा कैब और पुस्टी करण के क्लेस को हर डालिये और अपना जनारदन स़रूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए हैं जो कस्मीर में धारा तिन सो सत्तर को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्हों ने तीन तलाकि को प्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयों यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए हमारा भारत की समाज क्रतग्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाइट तो हैं मोदी जी के नेत्रत कमे कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रतग्यता ग्यापित करेंगे मोदीजी को समर्थन करेंगे और आधिरगी सत्तर वर्सों तर्वस्त को सासन करने का उस्टर प्रात को हुआ साट वर्स तक कॉं praising ने सासन किया सपा बसपा सब ने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सपारणपूर को अपली दिल्ली हाईवे रोग दिया गया था और रोग क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वह कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पावा था इसलिए इस कार्य को ही रोग दिया गया आस्वाप का हाईवे बन गया ना और बनाए नहीं अभी इस साल के अंत तक साहरणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में फोरी होने वाली है दो घंटे में कौन दे रहा है दिकाच का कार्य यह देवबंद था देवभूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठखाड़ा किस ने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहारनपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मौर होना था या पस्सिम का कासी बना था उसको आपने मजहवी जनून का अठखाड़ा बना दिया अराजकता फैलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैय होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्ज्यानिक तैय करेंगे या कोई फत्वा तैय करेंगा लेकिन बहन और भाईयों यहाँ पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी ओ विश्वविद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सारण प्रको स्मार्ट सीटी के रूप में विक्सित किया जा रहा है और यहीं नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंवर्श्टी का निर कि लिए भी हम लोग आएंगे बैन और भाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है कि पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोटसान नहीं था आज पीएम बिश्व कर्मा और वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट लियोजना के माद्यम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का आभी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वहीं जाएगा जहां उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्सा पे खत्रा बनेगा तो जीरो टालांस की नीती के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बैनों और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बाकी जो बचे हुए हैं स्वेयम ही कि राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले कि सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कांग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तक वा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने काई काफली कोफले बंद होने चेहे होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांत कर दिया गया एक ही बार में है है हुग यानगर मिसां है तो जिनकी गर्मी सांत हो चुकी है उनको यह जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क Mozart होने दो एे रकतबीज है रकतबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबां को प्रताड़ीत करेंगे, सामाने नागिरिकों का चीना हराम करेंगे, बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा के सामने खतरा पैदा करेंगे, इसलिए इनके सामने जुकने की वज़ाखे, दो टुक जवाब देने की आँ सेकता है? कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए के ना भाई आप बहुत देख लिया है इस्वर ने हर सार ब्यक्ति तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है का ये भाई देखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुश रहें इस्वर ये सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर वेक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भई एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बेहन और वाईयों बोल दीजे इसको कि भई देखो हमारी जो इच्छा थी जो कान 500 वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्सों की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आँखों से देखा है इसलिए हमारी पिड़ी सवग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को नहाए है हम उनको लहेंगे एक ही जवाब है सारे प्रसनों का एक ही जवाब है जातिवात का भर्ष्टाचार का अराजकता का गुंदा गिर्थी का विकास का सब का एक ही जवाब है कह यह सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बाभजोद अपने पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराजमान कराती है बैनोर भाईयों उसका पूर्णय भी आपको प्राप्त होगा मैं जानता हूँ आपने सबने अयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है वरपूर योगदान दिया है उसी के कारण अयोध्या में भकवान राम का भब्य मंदिर बंदा है कितने लोग अयोध्या गए है बागे लोग जाईए ब्रजेस को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सब को दर्शन करा के लोगा अब आप आयोध्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की अयोध्या त्रेता युक का याद अस्वन हो जाएगा आपको ऐसे इस सदक बना दिया आयोध्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो आयोध्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं है हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आकमा साकंबरी के धाम को भी और ये बिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी गर्ण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारुणा परताथ की भुबबे परतिमा लगी है, अस्वारोई परतिमा लगी है 20 वरससे लगाने ने दो रहां थे कांगरेस सपा बसपा के लोग 20 वर्सस परतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भबे परतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपति अर्जित की गई कब जा करके हमने संपतिक खाली करवाई और गरीबों के मख लोगों ने कहा रही इस अभी क्या कर रहा है मैंने कहा क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो, गरीबों के आवाज बनेंगे जिसपे और मैं नोबायों गया वहाँ पे मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हातों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सूपी वहाँ दे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना मापिया ने अनैपिक और अवेट तरीके से जित्ती संपत्या अरजित की होंगी जीर और टान लेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कब्जे में ले चुके हैं या लेने वाले हैं और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मकान सूपे जाने हैं उसमें और इसलिए बैनों बाईों मैं आया हूँ, अकूद सम्भावना वाला जो साहरन पुर था, हस्त सिल्प कारीगर के लिए, अपने उपजाओ किर्सी के लिए, यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए, यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए, पस सा सहारनपुर स्मार्ट सिती बंदा है, आज सहारणपुर में अपनी विवस्ता है, आज सहारनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ, नई ध्रमक के साथ आगे बढ़ रहा है, और मुझे लगता है, मैं आपसे बोल ला हूँ, मैं एक मुक्ष्यमंत्री ऐसा हूँ, जो साहरन में इतनी बार मैं दो बार-बार आता हूं सारण पुर आता हूं हर जिले में जाता हूं कोई उसमें रोक तोक नहीं है बेज़े जग जाता हूं समस्याओं को जमीन से देखता हूं जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हूं आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी यह समस्या है अगले दिल समाधान और मोदी जी ने दस वरसे में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूख से मरते थे 14 के पहले 14 के बाद आपने देखा होगा कैसा प्रिवर्टन आया 14 के बाद आप देख रहे होंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगात मोदी जी के द्वारा 60 करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांच लाग रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गड़ जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं ततकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ 50 करोड गरीबों के जंदने कौन कांग्रेस के लोग तो सब भ्रस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से 100 रुपया आपके लिए आना है वो 100 के 100 रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समाप तो हो गया तैनोर भाईयों 12 करोड गरीबों के सोचाले बन गए 12 करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधानवंत्री किसान सम्भानी जी का लाम मिल गया 4 करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया दस करोड गरीब मेलाओं को जला युजना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का चेहरा देख करके नहीं जाती अमत और मजब देख करके नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि ये हमारा प्रंपरा हमारी संस्कृत ये हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को आगिकार किया हूँ और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ये जो सरकार है ना बनने के लिए जो नहीं सरकार बनाने की जो कवैत प्रारम हुई है ये वही है nation first या family first राश्टवाद या जातिवाद तु्स्त्रीकरण या फिर सब का साथ और सब का विकास भृस्ता चार चाहिए या विकास चाहिए और बैनओर व्यो आप सब राश्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर के मिलोग आए हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारणपुर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिये जंता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उता रहा है रागो लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इताओं के लिए कारे करने वाले लोग है सांसवत नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जा तो अच्छा है और मैं आज इसलिए आप से कहने के लिए आया हूँ वा कारे कर सकते हैं सारणपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जज़वा है उस जज़वे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे बैनों और भाईयों कठील होता है चुनाओ के दोरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता गाँ गाँ नहीं जा सकता चुनाओ के बाद आप दोडाईए लेकिन चुनाओ तक आप सब को मोदीची के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मा बन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सभी लोग जाएंगे सभी लोग सहमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयों मा लक्सिमी के करणे विकास होता है और विकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सहमत है ना तो रागो लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सभी लोग सहमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीसदी से दिक मत्दान करा देंगे सहमत हैं सहमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी रागो लगनपाल सर्मा के समर्तन में दोनों हत्ता करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री स्योगेंदरुपाद्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगे लोग प्रियविधायक सि ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी सि जस्वंत सेनी जी भारती जनता पाल्टी के लोग सभा सहरन पूर्छेत्र के प्रत्यासी सि रागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स यवा मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी दीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी ब्लाक परमुगण विजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणार चौदरी जी विजय राणा जी अरविंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंज परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदाधिकारी गान और भारी संख्या में देवबन रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसवाद चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और सम्मान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पौरुस और पुरसार्थ और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयन्ती है महारणा सांगा की स्पावन जयन्ती पर उन्ही के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुन्दरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस बीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ मारणा सांगा की जेंती पर भारत माता की इस महान आप बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को में कोट कोट बढ़ाई भी देता हूं। वैन और भाईयों, जब महारणा प्रताप की बात होती है, महारणा सांगा की बात होती है, तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है। महारणा प्रताप उन्हों ने कहा था हमारी लड़ाई सब्ता की नहीं है, स्वाभिमान की है। और स्वाभिमान के लड़ाई उन्हों ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता। उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सक्ता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इनकार कर दिया था और बैनोर भाईयों यही कारण है शेकणों वरसों के बाद भी आज अगर देश महाणा प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसले याद करता है क्योंकि महारणा प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था धर्म के लिए था सत्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा यह समाज उसके प्रति ऐसे ही कृत्दकिता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है महारणा पृताब की प्रति कर रहा है कि बैन और भाइयों हम सबने स्वतंत्र भारत में oniquh सरकारी देखी मैं अचांबी सरकार कांचना करने जा रहे है educate ओर और अठांबी लोग सभा का चुनाओ है चूबिस में 2024 का जो लोक सवा का चुनाऊं चलना है इससे पहले जो भी सरकारें आई मोदी जी के पहले कोई भी सरकारें आई सब ने अपने उसार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पूछना चाहता हूं मैं पूछना जाता हूं किया आयोध्या में राममंदिर का निर्माण उन लोगों ने किया था यह आदो कि पादे क्या राम का नाम उस समय तो है अधर सभी लोग वह कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कांघ्रेस ने एफिडिविट दाखिल किया था सुप्रेम कोट में कि राम तो हो यहीं नहीं और याद रखना हुर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर रहा था एक काल ने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाएं हैं हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बैन और भायों यह चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिन्म विन्म करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वविमान और समान उंचा रहे तेरा वैवह मर रहे मा हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत शरेश्क भारत के भाव से ओत्कुरोथ भारती जनता पार्टी मोदी जी के नित्रत्व में है एक तरफ अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग है मैं मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माफिया के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरिक को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और व्यापारी की सुरक्सा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दोसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अप्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जुके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं आप देखाना आपने दंगा कैसे होता भूल गए पत्थर वाजी भूल गए निर्थ चोड़ी बात को लेकि पत्थर वाजी होने लगती थी पहले परवकर कोई आता था और खास्ट फट पस्यमीत तरृद्रेश में कोई परवकर राता था ओली जी पावली के सिव्रात्री पर क्सावणन कोई परवकर ओते अग्यों लग जाता था प्रसाशनमी और उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाड हो करके लोग खत्री में होय की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये ना रहेगा बांस ना बजेगी बांस भी सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया बहनों और भाईयों लोग इसी लिए कहने के आप फरक महसूस करिए ये जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राष्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान रास्तिय सम्मान के सामने तुच्छ है हमारा ब्यक्तिकत स्वाभिमान रास्तिय स्वाभिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्त आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रहे पाईगा काने का काम कर रहे हैं यह तो फिर से त्रत युक्ति यात करा रहे हैं जैसे कालने में चुपचाब गुम्रा करने का प्रियास करा तरces बजहरंगी एं पैचानियें इनों को कि वबन और बद्दी से अब अबार हैं जनता को जनार्दन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हनुमान चालिसामायम पढ़ते हैं न बल बुधि बिद्या देव मही हरें कलेश विकार ये जातिवाद का कलेश हर डालिए ये छेप्रवाद का कलेश हर डालिए ये संप्रदाइवाद और तुष्टी करन के कलेश को हर डालिए और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए हैं जो कस्मीर में धारा तिन सो सत्तर को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिनोंने तीन तलाकी कोप्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वैयो यहाँ कारे हमें करना होगा और इसके ले यही है हमारा भारथ के समाज कृटक किता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दायत्वpause मोडी जी के नेत्रक में कारे हुआ है तो यह आउस्वर होता है हम भी कृटक ग्यापित करेंगे मोधी जी को समर्थन करेंगे और आखिर सत्तर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राप हुआ साथ वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सब ने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोग क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वो कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पा रहा था इसलिए इस कारे को ही रोग दिया गया आस्पाप का हाईवे बन गया न और बनाए नहीं अभी इस साल के अलत तक सारणपुर से द पूरी मात्र दो घंटे में फोरी होने वाली है दो घंटे में कौन दे रहा यह दिकाच का कारविश यह देवबंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठखाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेके भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहारनपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मौर होना था या पस्सिम का कासी बनना था उसको आपने मजहवी जनून का अठखा बना दिया अराजकता फैलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैह होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्ज्यानिक तैह करेंगे ये कोई फत्वा तैह करेगा लेकिन बहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अभिवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी हो विस्वविद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सार अनप्र को स्मार्ट सिटी के रूप में इपिक्सित किया जा रहा है और यही नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंवर्श्टी का निर्माण भी हम यहाँ पर कर रहे हैं सत्र प्रारम हो चुका है चिनाव के बाद भब्योद घाटन की तैयारी के लिए भी हम लोग आएंगे बैन और वाईयों आज यहां की हस्त शिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था आज पीएम बिस्व कर्मा और वन डिस्टिंग वन प्रोड़क्ट लियोजना के माद्जम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच्च का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का आवी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वही जाएगा जहाँ उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा पे खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीती के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बैनों और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बाकी जो बचे हुए हैं स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तगवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली है झूअ हैं हमने काफली कोफले बंद होने चेहं होटर-खर सब बंद कर ये और फिर उन की गर्मी को सांथ कर दिया गया एक ही बार में क्या गर्मी संथ है तो जिनकी गर्मी संथ हो चुकी है उनको ये जातीवादAKE संगठन पिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो रक्तवीज हैं रक्तवीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों चीना हराम करेंगे बेटी और व्यापारी की स्रक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए के ना भही आप बहुत देख लिया है इस्वर ने कई हर सार बेक्टी तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है कई ये भही आदेखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुश रहें इस्वर ये सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर बेक्टी के जीव और बेन और वायों बोल दीजे इसको कि भाई देखो हमारी जो इच्छा थी जो कान 500 वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्स की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी पृड़ी सवभग्यसाली है और उसको एकी जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएंगे एकी जवाब है सारे प्रस्णों का एकी जवाब है जातिवात का भरष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एकी जवाब है का ये वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराचमान कराती है बैन और भाईयों उसका पूर्णय भी आपको प्राप्त होगा मैं जानता हूँ आपने सब ने अयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है वरपूर योगदान दिया है उसी के कारण अयोध्या में भख्वान राम का भव्य मंदिर बंदा है कितने लोग अयोध्या गए है बागे लोग जाईए ब्रजेश को मैं बोलूंगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पूरी बुक करवा करके लेके जाओ सबको दर्शन कराके लोग अब आप आयोध्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की अयोध्या त्रेता युक का याद अस्वन हो जाएगा आपको ऐसे ही सबक बना दी है युद्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्स्प्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतराया हो युद्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को अर आस तो हम आक मा साकंबरी के धाम को भी और ये बिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुन्दरी जी के धाम को भी सुन्दरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके है मैं भी आया चौराहे पर महारणा प्रताप की भबे प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दे रहे थे कांग्रेस सपा बसपा के लोग बीस वर्स से उस प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भबे प्रतिमा है अब ताओ रास्ति महापुरसों के भी प्रतिमा को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की संपत्री को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के दोरा प्रियागराद में बड़ी संपत्ति अरचित की गई बड़ी संपत्ति अरचित की गई कब जा करके हमने संपतिखाली करवाई और गरीबों के मख लोगों ने कह रहे हैं क्या कर रहा है या मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवास बनेंगे जिसपे और बेनोवाईयों गया वहाँ पर मकान बनाए गए हाराइज बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हातों से गरीबों को आवाज की चाबी मैंने सूपी वाते हैं और मैं फिर कह रहा हूं याद रखना माफिया ने अनैपिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्यां अरजीत की होंगी जीर और टान लेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले हैं और फिर गरेबों के मक्तान उसमें आने वाले समय में बनने है और गरेबों को फिर मक्तान सौपे जाने हैं उसमें और इसलिए बैनों बायों मैं आया हूँ अकूत सम्हावनावला जो सारन पुर था हस्त लिप करकारी गर के ले अपने उपजाओ किर्शी के ले यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और सहारनपूर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था आज सहारनपूर स्माड सिती बंदा है आज सहारनपूर में अपनी विवस्ता है आज सहारनपूर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ला हूँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सहारनपूर में साथ बरस में इतनी बार आगया है हर जिले में जाता हूं जी कोई उसमें रोक तोक नहीं है बेज़े जग जाता हूं समस्याओं को जमीन से देखता हूं जन्प्रतिनिदियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हूं आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी यह समस्या अगले दिल समाधान और मोदी जी ने तस वर्से में तो यही किया कोई सोसता था पहले लोग भूख से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवड़ते नाया चौदा के बाद आप देख रहे होंगे असी करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगा मोदी जी के द्वारा साड़ करोड गरीबों को आई उसमान भारत में पांचलाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक और जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं ततकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिज़वा देता हूँ पचास करोड गरीबों के जंधने कांट कांग्रेस के लोग तो सब भ्रस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वह सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिर्टेटर समापत हो गया तैनोर भाईयों बारा करोड गरीबों के सो चाले बन गए बारा करोड अनदाता किसानों के घर में किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्भानी जी का लाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गिया दस करोड गरीब मेलाओं को जुला युजना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का चेहरा देखकर के नहीं जाती अमत और मजभ देखकर के नहीं सबका शात और सबके भिकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि ये हमारा प्रमपना हमारी संस्क्र्ट है ये हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अगिकार किया और इसलिए आज मैं आप से कहने के लिए आया हूँ ये जो सरकार हैना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की कवयत प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट राश्टवाद या जातिवाद तुष्ट्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भस्टा चार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वयो आप सब राश्टवाद के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाव को लेकर केम लोग आये हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारणपुर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिय जंता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उता रहा है रागो लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इताओं के लिए कारे करने वाले लोग हैं सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जात अच्छा और मैं आज इसलिए आपसे कहने के लिए आया हूं वह कारे कर सकते सा चुना के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक ज़स्वा है उस ज़स्वे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे वैंनों और भाईयों कठील होता है चुनाओ के दौरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता गाँगाओ नहीं जा सकता चुनाओ के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चुनाओ तक आप सब को मोदी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मा बन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबीँ लोग जाएंगे सबीँ लोग सहमत है न ERIC कमल चुनाओ चिन्न खिलाने का काम करेंगे बैन और वाइयों माल लक्सिमी के करणे विकास होता है और विकास के लिए मालक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सेमत है ना तो रागव लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सभी लोग सेमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीज़ी से दिक मत्दान करा देंगे सेमत हैं सेमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी लागव लखन पाल सर्मा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री कि शेयोगेंद्र पाद्ध्याजी कि प्रदेश सरकार में मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग्त्रीय विधायक से ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी से जस्वंत सेनी जी भारती जनता पाल्टी के लोग्सभाज सहरनपूर छेत्र के प्रत्यासे सिरागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रिय अद्यक्स हरिंदर जाटो जी छेत्रिय अद्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी डीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाक परमुक गण विजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणोर चौदरी जी विजय राणा जी अर्विंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंज परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदाधिकारी गान और भारी संख्या में देवबंद रामपूर मनिहारन और गंगो विदान समा चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिती के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पौरुस और पुरसार्त और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयंती है महारणा सांगा की इस पावन जयंती पर उनी के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधार्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुंदरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोध में बसावा साहरणपुर्जनपत की इस बीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ महारण सांगा की जेंती पर भारत माता के इस महान दीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को में कोट कोटी बढ़ाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारण सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारण प्रताब उन्होंने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाविवान के लड़ाई उन्हाने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं जुका सकता उसके खिलावे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सकता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासक ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को ना कोच्चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वाविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाणा प्रताप ने बैठने से इनकार कर दिया था और बेनोर भाईयों यही कारण है सेक्णों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है इसलिए श्मिर्ण करता है क्योंकि महारणा प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था, धर्म के लिए था, सत्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा यह समाज उसके प्रती ऐसे ही कृत्त किता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है, महारणा प्रताप के प्रति कर रहा है। बैन और भाईयों, हम सब ने स्वतंत्र भारत में अनिक सरकारी देखी। यह अठारवी सरकार का हम चुनाओ करने जा रहे हैं अठारवी संसत के माध्यम से। और अठारवी लोग सभा का चुनाव है, चौबिस में दौजार चौबिस का जो लोग सभा का चुनाव चलना है, इससे पहले जो भी सरकारे आई, मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आई, सबने अपने सरकारे काम किया होगा, ठीक बात है, लेकिन मैं पूछना चाता हूँ, मैं पूछना चाता हूँ, क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण उन लोगों ने किया था क्या, क्या भी कर पाते क्या, राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं, कहते थे ना, कॉंग्रेस ने एफिड़ेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में, कि राम तो हुए ही नहीं, और याद रखना, हर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे, तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर रा था, एक काल ने मी आएंगे, राम नाम का जब करेंगे, बिखने वाले लोग भी, बिखने की कतार में खड़े होंगे, लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा, जो राम को लहाएं हैं, हम उसको लहाएंगे, सैमत है ना, सैमत है ना, बैन और भाईयों यह चुनावी, दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है, एक तरफ जातिवाद के लोग हैं, दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं, एक तरफ सामाजिक ताने पाने को छिन्म बिन्म करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं, दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा बैवह अमर रहे माँ, हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ, एक भारत स्रेश्ट भारत के भाव के से ओत्परोथ, भारती जन्ता पार्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं, एक करण अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं, मैं मेरा प्रिवार, मेरी जाती और जब सत्ता बनती है, तो सत्ता को माथिया के हवाले गिर्वी करके, सामान नागरिक को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है, बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा को खत्रे में डाल दी जाती है, गौत तसकरों को सरयाम आश्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है, और दोसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अप्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है, आपने देखा है सरकार कैसे चलती है, बिना जुके, बिना रोके, बिना डिगे, आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं, देखाना आपने, दंगा कैसे होता भूल गए, पत्थरबाजी भी भूल गए, निर्चोड़ी बात को लेकि पत्थरबाजी होने लगती थी, पहले परवर्वर्वार कोई आता था, और खास्तोर पर पस्सिमिय उत्र ब्रदेश में कोई भी परवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है कि पहले जहां से चिलाठ हो करके लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया पहनों और भाईयों लोग इसी लिए कहने के आप फरक में सूस करिए ये जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राष्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान राष्टिय सम्मान के सामने तुछ है हमारा राष्ट आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश हमारा धर्म यही हमारा राष्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम राष्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्षित रहे पाईगा और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ए लोग चाती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे है रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे है ये तो फिर से त्रेता युक्ती याद करा रहे है जैसे कालने मी चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहे हैं आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बन और बुद्धी से आप अफार हैं जनता को जनार्दन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका अवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हर्मान चालिसा मैं पढ़ते हैं न बल बुद्धी बिद्ध्या देव मोही हर्यों कलेस विकार ये जातिवाद का कलेस हर डालिये ये छेत्रवाद का कलेस हर डालिये ये संप्रदाइवाद और तुष्टी करन के कलेस को हर डालिये और अपना जनार्दन सुरूप दिखा करके वही बोलिये जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा 370 को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन कला की कुप्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयो यहां कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारतिय समाज क्रतग्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाइट तो है मोदी जी के नेत्रत कमेकारे हुआ है तो यह उसर होता है हम भी क्रतग्यता ग्यापित करेंगे मोदी जी को समर्थन करेंगे और आखिर सत्तर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राप को हुआ साठ वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सपने सासन किया साहरनपूर को दिया क्या वह कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पावा था इसलिए इस कार्य को ही रोग दिया गया आस्पाप का हाईवे बन गया ना और बनाए नहीं अभी इस साल के अंत तक साहरणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में फोरी होने वाली है दो घंटे में कौन दे रहा यह दिकाच का कार्य कि यह देवबंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठकाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहरनपुर को सिक्सा किए एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मोर होना था या पस्सिम का कासी बना था उसको आपने मजहवी जनून का अठकाड़ा बना दिया अराजकता भेलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैय होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्जानिक तैय करेंगे या कोई फत्वा तैय करेगा लेकिन बहनों और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी ओ विश्व इद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सार अनपर को स्मार्ट सिटी के रूप में इपिक्सित किया जा रहा है और यहीं नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंवर्श्टी का नि प्यारी के लिए भी हम लोग आएंगे अब बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था आज पीएम वह समान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का डाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पौने दाम पर बेच करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का आवी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वही जाएगा जहाँ उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्षा पर खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीति के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बैनों और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बागी जो बचे हुए है स्वयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है अब देख रहे होंगे न बड़े-बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तकवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के कापले रुख जाया करते थे मंत्रियों के कापले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने का एक कापली कोपले बंद होने चेहिए होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांथ कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांथ तो जिनकी गर्मी सांथ हो चुकी है उनको ये जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो ये रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरीकों का चीना हराम करेंगे बेटी और ब्यापारी की स्रक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वज़ाएद दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए के ना भही अब बहुत देख लिया है हम खुस रहें, इस वर ये सब हमें दे दे रहा है, अब जो एक इच्छा होती है हर वेक्ति के जीवन में, क्या इच्छा होती है, कि भई एक बार, राम के नाम पर कुछ हो जाए, और बैन और भाईयों बोल दीजे इसको, कि बही देखो हमारी जो इच्छा थी, जो काम 500 वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया, 500 वर्स की फीडियां, जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही, हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है, इसलिए हमारी पिडि सवग्य साली है, और उसको एक ही सारे प्रस्णों का एक ही जवाब है, जातिवात का, भरष्टाचार का, अराजकता का, गुंदागिर्थी का, विकास का, सब का एक ही जवाब है, कईए वहिया सब कुछ हो रहा है, हुआ है, लेकिन सब के बाबजूद, अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित कर करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराजमान कराती है, बैनोर भाईयों, उसका पूर्णय भी आपको प्राप्त होगा, मैं जानता हूं, आपने सब ने अयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है, वर पूर योगदान दिया है, उसी के ब्रजेश को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पूरी बुक करवा करके लेके जाओ, सब को दर्शन कराके लोगदान अब आप आयोध्या जाएंगे ना, आपको लगेगा कि राम की अयोध्या त्रेता युक का याद अस्मन हो जाएगा आपको, ऐ ऐसे ही सलक बना दी है योध्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है, एक दम बना दी है, ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो योध्या में, और फिर होगी भी क्यों नहीं हमारे राम लिला की जो भूमी है, क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए, पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को, और आज तो हम मा साकंबरी के धाम को भी, और ये बिजेश सिंग्ग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं, मैं कॉंग्रेस, सपा, बसपा के लोग, 20 वर्से उस प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे, आज देखो, क्या भब्बे प्रतिमा है, अब ताहो, रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमा को नहीं रखने देंगे, उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है, और इसलिए तुम कहते हैं, जो लोग समाज का लूटते थे, अपना घर भरते थे, उन माफियाओं की संपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं, एक बहुत बड़ा माफिया था, बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक, उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी संपत्य अर्चित की गई, बड़ी संपत्य अर्चित की गई, कब जा करके, हमने संपत्य खाली करवाई और गरीबों के मख, लोगों ने कहा रहे हैं, इसा अभी क्या कर रहा है, मैंने का क्या मतलब, जो मेरा कुछे करना है, वही करना हो, और वायों गया वहां पर मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हातों से गरीब को आवाज की चाभी मैंने सूपी वहाते हैं और मैं फिर कह रहा हूं याद रखना माफिया ने अनैतिक और वेट तरीके से जित्ती संपत्या अरजित की होंगी जीर और टान लेंस की नीती के तहट उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले और फिर गरीबों के मक्तान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने है और गरीबों को फिर मक्तान सूपे जाने है उसमें और इसलिए बैनों बायों मैं आया हूँ अकूत सम्भावना वाला जो साहरनपुर था हस्त सिल्पक और कारीगर के लिए अपने उपजाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और साहरनपुर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था आज साहरनपुर स्मार्ड सिती बनदा है आज साहरनपुर में अपनी विवस्ता है आज साहरनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ला हूँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हूँ जो सारनपुर में साथ वर्स में इतनी बार आ गया है जितना साथ वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिल करकी नहीं आया हूँ आ गया नहीं इतनी बार मैं दो बार बार आता हूँ सारन पुराता हूँ हर जिले में जाता हूँ जी कोई उसमें रोक तोक नहीं है बेजे जग जाता हूँ समस्याओं को जमीन से देखता हूँ जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हूँ आज आप देख रहा होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी ये समस्या है अगले दिन समाधान और मोदी जी ने तस वरसे में तो यही किया कोई सोसता था पहले लोग भूख से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवरतन आया चौदा के बाद आप देख रहे होंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगात मोदीची के द्वारा 60 करोड गरीबों को आई उसमान भारत में 5 लाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गर जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं ततकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिज़वा देता हूँ 50 करोड गरीबों के जंदने कौन कांग्रेस के लोग तो सब रस्टाचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से 100 रुपया आपके लिए आना है वो 100 के 100 रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समाप को हो गया तैनों और भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मापनी जी का लाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया दस करोड गरीब मेलाओं को जुला युजना का कनेक्शन मिल गया ये सब काम किसी का चेहरा देखकर के नहीं जाती अमत और मजभ देखकर के नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि ये हमारा प्रंपरा हमारी संस्कृत ये हमें सिखाती है ये जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की कवैत प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्स्ट या फेमली फर्स्ट राष्टवाद या जातिवाद तुष्ट्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भस्टा चार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वायो आप सब राष्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर कि हम लोग आये हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोधी जी के नित्रुत्व में साहरणपुर में फिर से एक कमल खिले इसके ले रागो लखनपाल सर्मा को भारतिय जनता पार्टी ने पृत्यासी बना करके उतारा है रागो लखनपाल सर्मा बैन और भाइयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इताओं के लिए कारे करने वाले लोग है सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक ज़जबा है उस ज़जबे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे वैनों और भाईयों कठील होता है चनाओ के दौरान एक प्रत्यासी घर-घर नहीं जा सकता गाँगाओ नहीं जा सकता चनाओ के बाद आप जोड़ाईए लेकिन चनाओ तक आप सब को मोधी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागव लखन पाल सर्मा बन करके स्वयम घर-घर जाना पड़ेगा जाएंगे सभी लोग जाएंगे सभी लोग सहमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयो मा लक्सिमी के करणे विकास होता है और विकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सहमत है ना तो रागो लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सभी लोग सहमत हैं लेकिन तब ही संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीज़ी से दिक मत्नान करा देंगे तो पर आप सभी लागो लखन पाल सरमा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री अ कि श्योगेंद्र पाध्या जी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायक से ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी जस्वंत सेनी जी भारती जनता पाल्टी के लोगसभाज सहरनपूर छेत्र के प्रत्यासी जी रागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाध्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी दीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाग पर्मुक गण बिजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणार चौदरी जी बिजय राणा जी अरविंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंज परुपस्तित भारती जनता पार्टी के सभी पदादिकारीगान और भारी संख्या में देवबंद रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसबाद चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पौरुस और पुरसार्थ और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयन्ती है महारणा सांगा की इस पावन जयन्ती पर उन्ही के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधार्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रती महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयो माता बाला सुंदरी, मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोध में बसावा साहरनपुर जन्पत की इस औरवरा भूमी को कोटी-कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिरदे से भी नंदन करता हूँ मारणा सांगा की जेयन्ती पर भारत माता कि इस महान बीर्योध्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोटी-कोटी बढ़ाई भी देता हूँ वैन और भाईयों जब महारणा प्रताप की बात होती है महारणा सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारणा प्रताप पनाने कहा था हमारी लड़ाई सब्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिमान के लड़ाई अना ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को नाकोच चने चबाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इलकार कर दिया था और बेन और भाईयों यही कारण है सेकणों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है, इसलिए स्मर्ण करता है, क्योंकि महारणा प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था, धर्म के लिए था, सत्ता के लिए नहीं था ये देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा ये समाज उसके प्रति ऐसे ही कृत्यकिता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है महारणा प्रताप की प्रति कर रहा है बैना और भाईयों हम सबने स्वतंत्र भारत में अनिक सरकारें देखी यह 1818 सरकार कम चुनाओ करने जा रहें 1822 संसद के माध्यम से और अठारवी लोगसभा का चुनाओ है चौबिस में दौहजार चौबिस का जो लोगसभा का चुनाओ चनला है इससे पहले जो भी सरकारे आई मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आई सबने अपने उसार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पूछना चाहता हूं मैं पूछना चाहता हूं क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण उन लोगों ने किया था क्या क्या भी कर पाते क्या राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कॉंग्रेस ने एफिडेविट ताखिल किया था ना सुप्रेम कोट में कि राम तो हुए ही नहीं और याद रखना हर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर ला था एक काल ने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लाएं है हम उसको लाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बेन और भाईयों ये चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत सपस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिन्मे बिन्मे करने वाले पुष्टी करन की नीति पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा बैभाव मर रहे माँ हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भावक से ओत्परोत भारती जन्ता पार्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं एक तरफ अपने परिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं मैं मेरा परिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माथिया के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दोसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अत्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जुके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं भी देखाना आपने हैओ दंगा कैसे होता भूल गये पत्थर भाजी भूल गये निर्ख फड़ी बाद को ले के पत्थर भाजी होने लगती ती के पेहले परवोरतयवहार कोई आता था और खासतों पर पस्टमियक्त अम्घेश में कोई भी परवरतयवहार आता था उली दीपावली जन्मास्तिमी करफिू लग जाता था प्रसाषन भी उनका साथ देता था अब कर्फ्यू ने अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाड हो करके लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये न रहेगा बास न बजेगी बासुरी सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया पहनों और भाईयों लोग इसी लिए कहने के आप फरक मेसूस करिए ये जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राश्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान रास्तिय सम्मान के सामने तुच्छ है हमारा ब्यक्तिकत स्वाविमान रास्तिय स्वाविमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्त आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रहे पाईगा काने का काम कर रहे हैं यह तो फिर से पोलता युक्ति-याद कर रहा है जैसे काल नेमी स्चस्शाब गुमरह करने का प्रियास कर रहा थारे आप आप तो बज्रंगी है पैचानिए इन लोगों को बल और बुद्धी से आप अपार हैं जनता को जनारदन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हनुमान चालिसाम आयम पढ़ते हैं न बल बुद्धी बिद्ध्या देव मोही हरें कलेस विकार ये जातिवाद का कलेस हर डालिए ये छेप्रवाद का कलेस हर डालिए ये संप्रदाइवाद और तुष्टी करन के कलेस को हर डालिए और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिये जो राम को लाए हैं जो कस्मीर में धारा 370 को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिनाने तीन तलाकि कोप्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयो यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यह हमारा भारत की समाज क्रतग्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाइट तो है मोदी जी के नेत्रत्त में कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रतग्यता ग्यापित करेंगे मोधी जी को समर्थन करेंगे और आखिर सतर वर्सों तक सब को सासन करने का असर प्राथ हुआ साठ वर्स तक कॉंग्रेश ने देश के अंदर सासन किया शपा, बस्पा सब ने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वो कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पा रहा था इसलिए इस कार्य को ही रोग दिया गया आस्पाप का हाईवे बन गया ना और बनाए नहीं अभी इस साल के अलत तक सारणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में फोरी होने वाली है दो घंटे में कौन दे रहा है ये दिकाच का कार्य ये देवबंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठखाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहारनपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मौर होना था या पस्सिम का कासी बना था और उसको आपने मजहवी जनून काड़ा बना दिया अराजकता फैलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैय होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्जानिक तैय करेंगे या कोई फत्वा तैय करेगा लेकिन बहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अभिवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी हो विश्व विद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सार अनप्र को स्मार्ट सिटी के रूप में इपिक्सित किया जा रहा है और यही नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंवर्श्टी का निर्माण भी हम यहाँ पर कर रहे हैं सत्र प्रारम हो चुका है चिनाओ के बाद भब्योद घाटन की तैयारी के लिए भी हम लोग आएंगे बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था आज पीएम बिस्व कर्मा और वन डिस्टिंग वन प्रोड़क्ट लियोजना के माद्जम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच्च का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का भी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वही जाएगा जहाँ उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा पे खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीति के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बैनों और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बाकी जो बचे हुए हैं स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तगवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली कि हमने का एक काफली कोफले बंद होने चेहें होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांथ कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांथ तो जिनकी गर्मी सांथ हो चुकी है उनको यह जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे है पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों का चीना हराम करेंगे बेटी और ब्यापारी की स्रक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए केना भहिया बहुत देख लिया है इस्वर ने कहिए हर सार बैक्ति तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है कि यह ने देखो सब तो इस्वर की किर्पा से मेनत कर रहे हम खुस रहें इस्वर ये सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर व्यक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि वह एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बेन और वायों बोल दीजे इसको कि भाई देखो हमारी जो इच्छा थी जो कान 500 वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्स की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी पिड़ी सववग्य साली है और उसको एकी जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएंगे एकी जवाब है सारे प्रस्णों का एकी जवाब है जातिवात का भरष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एकी जवाब है का ये वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराचमान कराती है बैन और भाईयों उसका पूर्णे भी आपको प्राप्त होगा मैं जानता हूँ आपने सब ने अयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है वरपूर योगदान दिया है उसी के कारण अयोध्या में भख्वान राम का भव्य मंदिर बंदा है कितने लोग अयोध्या गए है बागे लोग जाईए ब्रजेश को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पूरी बुक करवा करके लेके जाओ सबकर दर्शन कराके लोग अब आप आयोध्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की अयोध्या त्रेता युक का याद अस्वन हो जाएगा आपको ऐसे ही सबक बना दी है युद्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे इस स्वर्ग उतराया हो आयोध्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं है हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आकमा साखंबरी के धाम को भी और ये ब्रिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी गर्ण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा प्रताप की भबे प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दे रहे थे कॉंग्रेस सपा बसपा के लोग बीस वर्स से उस प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भबे प्रतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपत्य अर्जित की गई कब जा करके हमने संपत्य खाली करवाई और गरीबों के मख़ लोगों ने कहा रहे इस अभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों की आवाज बनेंगे जिसपे और बेनोबायों गया वहाँ पे मकान बनाए गए हार आइज बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाबी मैंने सूपी वहाँ दे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनेपिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या आरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सोंपे जाने है उसमें और इसलिए बैनों बायों मैं आया हूँ अकूत सम्भावनावला जो साहरनपुर था हस्त सिल्प को और कारीगर के लिए अपने उप जाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और साहरनपुर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था आज सहारनपूर स्मार्ड सिती बंदा है आज सहारनपूर में अपनी विवस्ता है आज सहारनपूर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ला हूँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सारनपुर में साथ वर्स में इतनी बार आ गया है जितना साथ वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिल करके नहीं आया होंगे आ गया ना में इतनी बार मैं दो बार बार आता हूँ सारनपुर आता हूँ हर जिले में जाता हूँ कोई उसमें रोक तोक नहीं है बे जिजक जाता हो, समस्याओं को जमीन से देखता हो, जन्परतुम्जियों के साथ मिलके उसका समधान का रास्ता निकालता हो, आज आप देख रहा होंगे, कोई समस्या आपको लगतی होगी ज़र आगले दिन समधान, और मोदी जी ने तस वरसे में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूख से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्टना आया चौदा के बाद आप देख रहे होगे असी करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगा मोदी ची के द्वारा साड़ करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांचलाग रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक और जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं तत्काल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ पचास करोड गरीबों के जंधने कौन कांग्रेस के लोग तो सब भ्रस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिर्टेटर समापत हो गया तैनोर भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधानवंत्री किसान सम्भानी जी का नाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए दाइक करोड गरीबों के घर में जाती यह मतमर्म सब्सकार नोगहे हम पर अचछ को थीजं स मंदली सिरी हमें चीजने में भीㅇत दल्कम ऴुथ हें और इसलिहां आज मैं अपके कहने के लिए के वह नहीं सरकार बनाने की कवैध परारप हुई यह वही है नेशन फर्ष्ट促 या फर्ष्ट या फेमली म् फर्ष्ट रास्टवाद या जातिवाद पुंपारी कर निया फिर सब या फर्ष्टरास जाइए और बैनोर वईयों आप सब रास्टवाद के साथ होंगे बिकास के साथ या सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाव को लेकर के लोग आए हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारणपुर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिये जनता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उता रहा है रागो लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इताओं के लिए कारे करने वाले लोग है सांसवत नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया दिकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ दिकास हो जात अच्छा और मैं आज इसीलिए आपसे कहने के लिए आया हूँ वा कारे कर सकते सारणपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जज़ऑा है ओस ज़श्वे के साथ आजवे आपके बीच में यहाँ पर है और इसलिए मेरे आप सबसे अपील होगे बैनोर भाईयों कठील होता है चुनाओ के दौरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता गाँगाँ नहीं जा सकता चुनाओ के बाद आप दोडाईए लेकिन चुनाओ तक आप सब को मोदी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सहमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैनोर भाईयों मा लक्सिमी के करणे विकास होता है कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना कि सहमत है ना तो रागो लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्हेंस तारीक को चुनाव जिताएंगे सबी लोग सहमत हैं लेकिने तभी संबह होगा जब आप अपने बूत को समालेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीज़ी से दिक मद्दान करा देंगे सहमत हैं सहमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी लागो लखन पाल सर्मा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री सियोगेंद्रुपाद भ्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायक सि ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी सि जस्वंत सेनी जी भारती जनता पाल्टी के लोग सभा सहरन पूर्छेत्र के प्रत्यासे सि रागहौ लखनपाल सर्मा जी छेत्रिय पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी दीके सर्मा जी आज की इस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिनगर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाग परमुक गण बिजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणार चौदरी जी बिजय राणा जी अरविंद राणा जी बिनोत कुमार जी मन्च पर उपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदाधिकारी गान और भारी संख्या में देवबंद, रामपूर मनिहारन और गंगो विदान सभा चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नवरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने प पौरुस और पुरसार्थ और सौरे के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयंती है महारणा सांगा कि इस पावन जयंती पर उनी के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वविमान के प्रतीक स्वधार्म और स्वदेश के प्रती उद्धक्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुन्दरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस वीर भूमी को इस औरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ महारणा सांगा की जेयंती पर भारत माता की इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोटी कोटी बधाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारणा प्रताप की बात होती है महारणा सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारणा प्रताप उन्होंने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिवान के लड़ाई उन्हाने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं जुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी रुकुमत के सामने उन्हाने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सकता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासक ताकत के रुप में अखबर जाना जाता था अखबर को ना कोच्चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इनकार कर दिया था और बेन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाणा प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है क्योंकि महाणा प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था धर्म के लिए था सत्ता के लिए नहीं थ कि यह देश और धर्म के लिए जो भी समरपण करेगा यह समयाच उसके पृति ऐसे ही कृतिक आपित करेगा जैसे आप्रन सांगा के प्रति कर रहा है महारणा कि पृतिकर भाई है वेन और भाईो कि हम सबने स्वतंत्र भारत में अनिक सरकारें देखी हुआ इस यह अथार्मी सरकार कम चुनाओ करने जा रहे एक यह संसत के माध्यम से और अठार्बिय लोग सवा का चुनाओ है 24 में 24 का जो कि लोग सवा का चुनाओ चलना है इससे पहले जो भी सरकारे vontade मोदी जी के पहले कोई भी सरकारे आoffs मेसाने अपने सार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पोछना चाता ह ost मैं पूछना जाता हूं क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण उन लोगों ने किया था क्या क्या भी कर पाते क्या राम का नाम उस समय तो यह सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कांग्रेस ने एफिडेविट ताखिल किया था नो सुप्रेम कोट में कि राम तो हो यहीं नहीं और याद रखना हर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर रा था एक काल ने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाए हैं हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बैन और भायों यह चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने पाने को छिन्विम्न करने वाले पुस्ट्री करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओचा रहे तेरा वैवह मर रहे माँ हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भाव से ओत्रोथ भारती जन्ता पाल्टी मोदी जी के नितृत्व में है एक तरफ अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग है मैं मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माथ्या के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दोसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में उत्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जोके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं देखा न आपने दंगा कैसे होता भूल गए पत्थरवाजी भूल गए निर्चोड़ी बात को लेकि पत्थरवाजी होने लगती थी ठहले परवारत्यभार कोई आता था और खास्ट पर प्रसासन भी उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाड हो करके लोग खत्रे में होय की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये ना रहेगा बास ना बजेगी बास हुई सारा बिवादी समाप तो कर दिया गया पहनो और भाईयो लोग इसी लिए कहने के आप फरक में सूस करिए ये जो काल नेमी के नाम पर आएंगे ना विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रौधने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राश्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान रास्तिय सम्मान के सामने तुच्छ है हमारा ब्यक्तिकत स्वाभिमान रास्तिय स्वाभिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्त आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रहे पाएगा काने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ति याद करा रहे हैं जैसे कालने मी चुपचाब गुमरा करने का प्रियास कर रहा तरे आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बल और बुद्धी से आप अभार हैं जनता को जनारदन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हरुमान चालिसा मैं पढ़ते हैं न कि बल बुधी विद्या देव मुही हरे हूँ कलेस विकार जातिवाद का खलेस हर ना लिए ऐस छेप्रवाद का खलेस हर लिए examples these प्रदायवाद और तुष्टी करण के कड़ेसको हर डालिए और अपना जनार्दन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा तिन सो सत्तर को समाप्ट किये है हम उनको लाएंगे जिनोंने तीन कला की कुपर्था को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयो यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारत की समाज क्रतक्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाईत तो है मोदी जी के नेत्रत कमे कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रतक्यता ग्यापित करेंगे तो मोडीजी को समर्थन करेंगे और अकिर सत्टर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्रात होगा साट वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बस्पा सपने सासन किया कर सहरनपूर को दिया कि सहरनपूर सामली दिली हाईवेग रोक दिया गया था इसे कारे को ही रोक दिया गया था आसपाक का हाईवेर बन गया और बनाई नहीं अभी इस साल के अंद तक साहरणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में थोरी होने वाली है कौन दे रहा है ये दिकाच का कारव ये देवबंद था देवभूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठखाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेके भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहरणपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंदर के रुप में देश के अंदर सिर्मौर होना था या पस्सिम का कासी बनना था उसको आपने मजहवी जनून का अठखा बना दिया अराजकता फैलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तै होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्जानिक तै करेंगे या कोई फत्वा तै करेगा लेकिन बहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अभिवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने, रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी हो विश्व विद्याले बने, हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सार अनपर को स्मार्ट सिटी के रूप में इपिक्सित किया जा रहा है और यही नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंवर्श्टी का निर्माण भी हम यहाँ पर कर रहे हैं सत्र प्रारम हो चुका है, चिनाओ के बाद भब्योत घाटन की तैयारी के लिए भी हम लोग आएंगे बैन और भाईयों, आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक, धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था, ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे, कारीगर थे, लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था आज पीएम बिश्व कर्मा और वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट लियोजना के माध्यम से, इन्हें फिर से, वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था, क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का आवी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वही जाएगा जहाँ उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा पे खत्रा बनेगा तो जीरो टालांस की नीती के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बैनों और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बाकी जो बचे हुए है स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तगवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने काफली कोफले बंद होने चेहें होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांत कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांत कि गोगें गवल लुख जिनकी गर्मी सांत ओचुकी है उनको यह जातिवादी संगठऩ भिर से पिंदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो यह रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों का चीना हराम करेंगे बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए कहना भही आप बहुत देख लिया है इस्वर ने कहिए हर सार बैक्टी तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है का ये भहिया देखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुश रहें इस्वर ये सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर व्यक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भई एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बैन और वायों बोल दीजे इसक कि भई देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम 500 वर्सों में हमारे पूर्वजों के सामने नहीं उपाया पांक सो वर्स की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी फीड़ी सवभग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजिए और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएंगे एक ही जवाब है सारे प्रस्णों का एक ही जवाब है जातिवाद का भ्रष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का दिकास का सब का एक ही जवाब है कई वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराजमान कराती है बैनोर भाईयों उसका पूर्णे अभी आपको प्राप्त होगा मैं जानता हूँ आपने सब ने अयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है पर पूर योगदान दिया है उसी के कारण अयोध्या में भक्वान राम का भव्य मंदिर बंदा है कितने लोग अयोध्या गए है बागे लोग जाईए ब्रजेस को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सब को दर्शन करा के लोगा अब आप आयोद्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की अयोद्या त्रेता युक का याद अस्वन हो जाएगा आपको ऐसे इस सदक बना दिया आयोद्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो आयोद्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं है हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आत्मा साखंबरी के धाम को भी और ये ब्रिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी गर्ण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा परताप की भबे प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दे रहे थे कांग्रेस सपा बसपा के लोग बीस वर्स से उस प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भब्बे प्रतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमा को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपति अर्जित की गई कब जा करके हमने संपति खाली करवाई और गरीबों के मख़ लोगों ने कहा रहे इस अभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों की आवाज बनेंगे जिसपे और मैंनों भायों गया वहाँ पे मकान बनाए गए हाराइज बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सूपी वहाँ दे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनेपिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या अरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सूंपे जाने है उसमें और इसलिए बैनों बाइयों मैं आया हूँ अकूत संभाउना वाला जो साहरनपुर था हस्त सिल्प को और कारीगर के लिए अपने उप जाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए रुख़ैयों के लिए और सहरनपुर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया कि असपार्णपुर स्माड़ सीती बन्डा है कि अससाहरनपुर में अपनी विवस्ता आथ सहहरनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल लाँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सारनपुर में साथ वर्स में इतनी बार आ गया है जितना साथ वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिलकर कि ने आया होंगे आगे हैं न मैं इतनी बार, मैं दो बार बार आता हूँ, सारन पुर आता हूँ, हर जिले में जाता हूँ, कोई उसमें रोक तोक नहीं है, बेजे जग जाता हूँ, समस्याओं को जमीन से देखता हूँ, जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता ह आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी समस्या अगले दिल समाधान और मोदी जी ने दस वरसे में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूख से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्टन आया चौदा के बाद आप देख रहे होंगे असी करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगा था मोदी जी के द्वारा साड़ करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांचलाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गड़ जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं तदकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ पचास करोड गरीबों के जंधन एकांट कांग्रेस के लोग तो सब भ्रस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकांट में आएगा बीच का मिटेटर समापत हो गया तैनोर भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधानवंत्री किसान सम्मानी जी का नाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गिया दस करोड गरीब मेलाओं को जला युजना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का चेहरा देख करके नहीं जाती अमत और मजब देख करके नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि ये हमारा प्रंपरा हमारी संस्कृत ये हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अगिकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ये जो सरकार है ना बनने के लिए तो इतना ही सरकार बनाने की कवयत प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट राश्टवाद या जातिवाद तुस्ट्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भरस्टाचार चाहिए या विकास चाहिए और बैन और वैयों आप सब राश्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाओं को लेकर केमलों का आये हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारनपुर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिय जंता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उता रहा है रागो लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है, जो जारू है, किसी कंट्रोवर्सी में नहीं, आपके इताओं के लिए कारे करने वाले लोग हैं, सांसद नहीं थे पांच साल तक, लेकिन तब भी मैं देखता था, जब भी मैं सारणपुर आया, विकास के मुद्दे को लेकर के, हमेशा बैठक में भाग लेत थे, और कहते हैं साथ, विकास हो जाता अच्छा, और मैं आज इसलिए आप से कहने के लिए आया हूं, वह कारे कर सकते हैं, सारणपुर के विकास में, यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जज़बा है, उस जज़बे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे बैनों और भाईयों कठील होता है कि चुनाओं के दौरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता है गांगाओं नहीं जा सकता है कि चुनाओं के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चुनाओं तक आप सबको मोदी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सेमत है ना कमल चुनाचीन तभी आने का काम करेंगे बैनोर वाईएं मा लक्षिमी के करण भिकास होता है और भिकास के लिए मा लक्षिमी के लिए दिए पूल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सैमत है ना तो रागव लखन पार जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाव जिताएंगे सभी लोग सैमत है लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने पने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीज़ी से दिक मद्दान करा देंगे सैमत है सैमत है जाएंगे तो फिर आप सभी रागव लखन पार सर्मा के समरतन में दोनों हत्ता करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री से योगेंद्रुपाद्ध्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायक से ब्रदेश सिंग्जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी जस्वंत सेनी जे भारती जन्ता पार्टी के लोग सभा सहरन पूर्चेत्र के प्रत्यासे शिरागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्ध्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स यवा मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी दीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाक परमुक गण विजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणोर चौदरी जी बिजय राणा जी अर्विंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंच परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदाधिकारी गान और भारी संख्या में देवबंद रामपुर मनिहारन और गंगो विदानसमा चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्ति तिथी के साथ ही भारत के स्वाविमान और सम्मान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पौरुस और पुरसार्त और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा संगा की पावन जयनती है महारणा संगा की इस पावन जयनती पर उन्हें के सुपुत भारत के अंदर स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेस के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ति पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है। बैन और भाईयों माता बाला सुंदरी, मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस वीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ। महारण सांगा की जेंती पर भारत माता के इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोटी कोटी बधाई भी देता हूँ। बैन और भाईयों जब महारण प्रताप की बात होती है महारण सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है। महारण प्रताप उन्हों ने कहा था हमारी लड़ाई सब्ता की नहीं है स्वाभिमान की है। और स्वाभिमान के लड़ाई उन्हों ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता। उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तो और सत्ता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अख़बर जाना जाता था अख़बर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अख़बर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इलकार कर दिया था और वेन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर यह देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है क्योंकि महाना प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था धर्म के लिए था सत्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा यह समाज उसके प्रति ऐसे ही कृतकिता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है, महारणा प्रताप के प्रति कर रहा है बेन और भाईयों हम सबने स्वतंत्र भारत में अनिक सरकारी सिर्फे-ा만-अधर्ति करने जा रहे हैं 1822 संसत के माद्यम से कि 58 लोगसबहा का चुनाओ है 24 में दो Pride 24 का जो लोगसबहा का चुनाओ चलना है इससे पहले जो भी सरकारे आई मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आई सब ने अपने उसार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पूछना चाहता हूं मैं पूछना जाता हूं क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण उन लोगों ने किया था क्या क्या भी कर पाते क्या राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कॉंग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में कि राम तो हुए ही नहीं और याद रखना हर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गए थे तो कालने भी भी राम नाम का जब कर रा था एक कालने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाए है हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बेन और भाईयों ये चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत सपस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग है दूसरी तरफ राष्टवाद के लोग है एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिन्बिन करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग है दूसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा बैभाव मर रहे मा हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेष्ट भारत के भावक से ओत्परोथ भारती जन्ता पायर्टी मोदी जी के नित्रत्व में है एक तरफ अपने परिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं मैं मेरा परिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माफिया के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरी को रोंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरेयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दोसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अत्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जुके बिना रोके बिना डिके आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं देखा ना आपने दंगा कैसे होता भूल गए पत्थर बाजी भी भूल गए निर्चोड़ी बात को लेकि पत्थर बाजी होने लगती थी पहले परववर्पयावार कोई आता था और खास्त फॉल पर पस्यमिवतर में कोई भी परवर्पयार आता था ऑफलि विपावली चन्मावस्तिमि सिव्व Radtree रक्षावंन्य कोई भी परवर्पयार आता था कर्फियू लग जाता था प्रसावाबय उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाड हो करके लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये न रहेगा बास न बजेगी बास भी सारा बिवादी समाप तो कर दिया गया भैनो और भाईयों लोग इसी लिए कहने आप फरक महसूस करिए ये जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाबिमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राश्टिय स्वाबिमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा अब्यक्टिकट सम्मान रास्टिय सम्मान के सामने तुच्छ है हमारा अब्यक्टिकट स्वाबिमान रास्टिय स्वाबिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्ट आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देस हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रह पाईगा और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ लोग चाती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ती याद करा रहे हैं जैसे कालने मी चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहा है तरे आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बल और बुद्धी से आप अपार हैं जनता को जनार्दन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हनुमान चाली सामयम पढ़ते हैं न बल बुद्धी बिद्ध्या देव मोही हरे हो कलेस विकार ये जातिवाद का कलेस हर डालिये ये छेप्रवाद का कलेस हर डालिये ये संप्रदाइवाद और तुष्टी करन के कलेस को हर डालिये और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा तिन सो सत्तर को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकी कोप्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयो यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारत की समाज किर्टक्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाइट तो है मोडी जी के नेत्रत में कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी किर्टक्यता ग्यापित करेंगे मोधी जी को समर्थन करेंगे और आखिर सतर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राप हुआ साथ वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सपने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वो कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पा रहा था इसलिए इस कारे को ही रोक दिया गया आसको आपका हाईवे बन गया न और बनाए नहीं अभी इस साल के अंद तक साहरनपूर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में पोरी होने वाली है दो घंटे में कौन दे रहा है यह दिकाच का कारवे यह देवबंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठखाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहारनपुर को सिक्सा कि एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मार होना था या पस्सिम का कासी बना था उसको आपने मजहवी जनून का अठखा बना दिया अराजकता भेलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैय होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्जानिक तैय करेंगे या कोई फत्वा तैय करेंगा लेकिन वेहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्तार राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था कि हाईवे बने रेल्वे की बहतर कनेक्टिविटी हो विस्व इड्याले बने हमारी सरकार आई इस सभी आईवे भी बने सारण प्रकुण स्मार्ट सिटी के रूप में विक्सित किया जा रहा है और माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंस्तिका के लिए भी हम लोग आएंगे बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था प्रोड़क्त योजना के माद्जम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का आवी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वहीं जाएगा जहां उसकी बत्रा बनेगा तो जीरो टालांस की नीति के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर कि और बैनों और वाईयों कि आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बाकी जो बचे हुए हैं स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए हैं अब देख रहे होंगे न बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले कि सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कांग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तक वा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने काफली कोफले बंद होने चेहें होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांथ कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांथ तो जिनकी गर्मी सांथ हो क्व कि थैप उनको जातिवाधी संगतन फिर से पैदा करने का प्रियाथ कर हुए पैदा होने देंगे उनको रधविज है कि रख्त बीच है रख्त बस य्ट जयसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे, सामाने नागरिकों का चीना हराम करेंगे, बेटी और ब्यापारी की स्रक्षा के सामने खत्रा पैदा करेंगे, इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने के आऊ सकता है, कोई आएगा आपके सामने वोट मागन निकले, कहना भहिया बहुत देख लिया है, इस्वर ने, कही हर सार ब्यक्ति तो मेनत करता है, अपनी मेनत का खाता है, कहिए भहिया देखो, सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुश रहें, इस्वर ये सब हमें दे दे रहा है, अब जो एक इच्छा होती है हर ब् पर कुछ हो जाए और बैन और वायों बोल दीजिए इसको कि बहुत देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम 500 वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्सों की फीडियां जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी फीडि सवभग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजिए और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएगे एक ही जवाब है सारे प्रस्नों का एक ही जवाब है जातिवात का भ्रष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एक ही जवाब है कईये वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराचमान कराती है बैनोर भाईयों उसका पूर्णय भी आपको प्राप्त होगा मैं जानता हूं आपने सब ने अयोध्या में राम मंदिर के लिए अपना योगदान दिया है वर्पूर योगदान दिया है उसी के कारण अयुद्ध्या में भक्वान राम का भव्य मंदिर बन्दा है कितने लोग अयुद्ध्या गए है बागे लोग जाईए ब्रजेश को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओ के बाद एक ट्रेन पूरी बुक करवा करके लेकर जाओ सबको दर्शन कराके लोग जाए अब आप आयुद्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की ऐयुद्या त्रेता युक का याद स्मन हो जाएगा आपको ऐसे ही सलक बना दी है योध्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्स्प्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो योध्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं हमारे राम लिला की जो होमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आकमा साखंबरी के धाम को भी और ये बिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुन्दरी जी के धाम को भी सुन्दरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा प्रताप की भब्बे प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दे रहे थे कॉंग्रेस सपा पसपा के लोग 20 वर्षिस प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भब्बे प्रतिमा है अब ता और राश्ति महापुरसों के भी प्रतिमा को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है अपना घर भरते थे अन माफियाओं की संपत्य को इसलिए जब्द करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था ऊस माफिया के द्वारा प्रियाग राध में बड़ी संपत्य अरचीत की गई बड़ी संपति अर्जित की गई, कब जा करके, हमने संपति खाली करवाई और गरीबों के मख, लोगों ने कहा रहे इस अभी क्या कर रहा है, मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है, वही करना हो, गरीबों की आवाज बनेंगे जिसपे, और मैंनोबायों गया वहाँ पे, मकान बनाये गए, हार आइज बिल्डिंग बनाये गए, और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाबी मैंने सूपी वादे हैं, और मैं फिर कह रहा हूँ, याद रखना, माफिया ने अनैतिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या ले चुके हैं या लेने वाले हैं, और फिर गरीबों के मकान उसमे आने वाले समय में बनने ही बनने हैं, और गरीबों को फिर मकान सुपे जाने हैं, और इसलिए बैनोबायों मैं आया हूँ, अकुत सम्भावनावला जो सारन पुरथा, हस्त Daar सिल्प öğर कारीगर के लिए, और सहारनपूर को पिछली सरकारों ने क्या बना दिया था आज सहारनपूर स्मार्ड सीथी बनदा है आज सहारनपूर में अपनी विवस्ता है आज सहारनपूर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ला हूँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सारनपुर में साथ वर्स में इतनी बार आ गया है जितना साथ वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिल करके ने आया होंगे आ गया ना मैं इतनी बार मैं दो बार बार आता हूँ सारन पुराता हूँ हर जिले में जाता हूँ जी कोई उसमें रोक तोक नहीं है बेजे जग जाता हूँ समस्याओं को जमीन से देखता हूँ जन प्रतिनिदियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हूँ आज आप देख रहा होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी ये समस्या है अगले दिन समाधान और मोदी जी ने तस वरसे में तो यही किया कोई सोसता था पहले लोग भूख से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा प्रिवर्टन आया चौदा के बाद आप देख रहे होंगे असी करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगात मोदी जी के द्वारा साड़ करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांचलाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक और जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं तदकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ पचास करोड गरीबों के जंधने कौन कांग्रेस के लोग तो सब रस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समाप को हो गया बैनोर भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधानवंत्री किसान सम्भानी जी का लाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया दस करोड गरीब मेलाओं को जला युजना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का चेहरा देखकर के नहीं जाती अमत और मजभ देखकर के नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि यह हमारा प्रंप्रा हमारी संस्कृत हैं हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अग्मिकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूं यह जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की कवयत प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट रास्तवाद या जातिवाद तुष्ट्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भस्ता चार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वाईयो आप सब रास्तवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाव को लेकर केम लोग आये हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारणपुर में फिर से इक कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिय जंता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उतारा है रागो लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग है सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जात अच्छा और मैं आज इसलिए आप से कहने के लिए आया हूँ वा कारे कर सकते हैं सारणपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जजबा है उस जजबे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरे आप सबसे अपील होगे वैन और भाईयों कठील होता है चनाओ के दौरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता गांगाओ नहीं जा सकता चनाओ के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चनाओ तक आप सब को मोदीजी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल भग्र जाना पड़ेगा जाएंगे सबी करणी दिकास होता है और विकास के लिए म dead sky लिए कमल फूल चाहिए होता है चाहिए ना सेमत है ना तो रागव लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सभी लोग सेमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में सेमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी लागव लखन पाल सर्मा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री प्रदेश सर्कार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायक प्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी जस्वंत सेनी जी भारती जनता पाल्टी के लोग सभाज सहरनपूर छेत्र के प्रत्यासे सिरागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्यक्स हरेंदर जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स योआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी डीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाग परमुक गण बिजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणर चौदरी जी बिजय राणा जी अरविंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंजपर पस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदाधिकारीगान और भारी संख्या में देवबन रामपूर मनिहारन और गंगो विदान समा चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिती के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माद्यम से अपने पौरुस और पुरसार्त और सौर्य के माद्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयन्ती है महारणा सांगा की पावन जयन्ती पर उनी के सुपत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रती महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुंदरी मा साखंबरी और मायमना की पावन गोध में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस बीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ महारणा सांगा की जेंती पर भारत माता के इस महान दीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को में कोट कोटी बधाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारणा प्रताप की बात होती है महारणा सांगा की बात होती है तो सुदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारणा प्रताप उन्हों ने कहा था हमारी लड़ाई सब्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिमान के लड़ाई उन्हों ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर के घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासक ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को ना कोच्चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इलकार कर दिया था और बेन और भाईयों यही कारण है सेकणों वर्सों के बाद भी आज अगर यह देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है इसलिए इसमर्ण करता है क्योंकि महाना प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था धर्म के लिए था सक्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पन करेगा यह समाज उसके प्रति ऐसे ही कृत ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है महारणा प्रताप के प्रति कर रहा है बैन और भाईयों हम सबने स्वतंत्र भारत में अनिक सरकारी देखी यह 18 सरकार कम चुनाओ करने जा रहे हैं 18 संसत के माध्यम से और 18 लोग सभा का चुनाओ है 24 में 2024 का जो लोग सभा का चुनाओ चलना है इसे पहले जो भी सरकारे आई, मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आ मैं पूछना चाता हूं मैं पूछना जाता हूं क्या आयोध्या में राम मंदिर का निर्माण उन लोगों ने किया था क्या है कि अब ये कर पाते क्या राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कॉंग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में कि राम तो हुए ही नहीं और याद रखना हुर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो कालने भी भी राम नाम का जब कर रा था एक कालने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाएं हैं हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बेन और भाईयों ये चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत सबस्त है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिन्म विन्म करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओचा रहे तेरा बैभाव मर रहे मां हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भाव से ओत्परोत भारती जन्ता पार्टी मोदी जी के नित्रत्व में है एक तरफ अपने परिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं में मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माफिया के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरिक को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दूसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अप्तर्वर देश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जोके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं देखाना आपने दंगा कैसे होता भूल गए पत्थर बाजी भी भूल गए निर्चोड़ी बात को लेके पत्थर बाजी होने लगती थी पहले परवर्वरकोखार कोई आता था और खास्परवर्ण पस्शीवंत्र ब्रहने कोई भी परवर्वर्वार आता था कर्फ्यू लग जाता था कि प्रसासन विए उनका साथ देता था कि अब कर्फ्यू ने अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कि कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाड हो करके लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये न रहेगा बास न बजेगी बास उदी सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया पहनों और भाईयों लोग इसी लिए कहने के आप फरक महसूस करिए यह जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राश्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान रास्तिय सम्मान के सामने तुच्छ है हमारा ब्यक्तिकत स्वाभिमान रास्तिय स्वाभिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्त आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रहे पाएगा काने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से तरेता युक्ति यात कर रहे हैं जैसे आप तो बजरंगी तंत्र ने इतनी टागत दी है जैसे हमान चाली सामयम पढ़ते हैं ना बल बुधि विद्व्या देव मोही हरें कलेश विकार जातिवात का क्लेश हर डालिए यह छेप्रवाद का क्लेश हर डालिए यह संप्रदाइवाद और तुश्ट्वी करण के क्लेश को हर डालिए और अपना जनार्दन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए हैं जो कस्मीर में धारा तिन सो सत्तर को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकी कुप्रथा को समाप्ट किया हैं हम उनको लाएंगे बैन और वायो यहां कारे हमें करना होगा और इसके लिए हमारा भारत के समाज क्रतक्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविकदाई तो हैं मोभी जी के नेत्रतर मेकारे हो आएं तो यह आंसर होता है हम भी कृतजि ताकि आप इज़ करेंगे मोभी जी को समर्थन करेंगे और और अखर 70 वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्रतक भुणा साथ वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सब ने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था कि आसपाप का हाईवे बन गया ना और बनाए नहीं अभी इस साल के अंत तक साहरणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में थोरी होने वाली है दो घंटे में कौन दे रहा है दिकाच का कार्वे कि यह देवबंद था कि देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठखाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेके भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहरणपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मौर होना था या पस्सिम का कासी बनना था उसको आपने मजहवी जनून का अठखाड़ा बना दिया अराजकता फैलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैय होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्ज्यानिक तैय करेंगे या कोई फत्वा तैय करेगा लेकिन वहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी हो विश्वविद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सार अन्पर को स्मार्ड सिटी के रूप में इविक्सित किया जा रहा है और यहीं नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इन्वर्श्टी का निर्माण भी हम यहां पर कर रहे हैं सत्र प्रारम हो चुका है चुना के बाद भब्य उद्गाटन की तैयारी के लिए भी हम लोग आएंगे बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्योंनी था ऐसा नहीं है कि हमारी कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोटसान नहीं था अज़ पीम विश्व कर्मा और वन डिस्टिर्लिक वन प्रॉडट्क्तर योशिना के मात्यम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पौने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का आवी नहीं माफिया नीचे तै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वहीं जाएगा जहां उसकी जगे है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा पर खत्रा बनेगा तो जीरो टालांस की नीती के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेनो और वाईयों आप देख रहा होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बाकी जो बचे हुए है स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पर निकल गए है आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कांग्रेस के लोग कैसे नतमस्तगवा करते थे जब ये चलते थे तो मुख्य मंत्रियों के काफले रुख जाया परते थे मन्त्रियों के काफले कर दिया गया एक ही बार में है कि खुबे लाना कर भी सांत को जिनकी गर्मीध सांथ हो चुकी है उनको जाती बादे संगेतर्ण फिर से से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं नागरिकों का चीना हराम करेंगे बेटी और व्यापारी की प्रक्षा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने क्या उसकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए के ना भही आप बहुत देख लिया है इस्वर ने तो हर सार बैक्टी तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है का ये भही आदेखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुश रहें इस्वर ये सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर वेक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भई एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बेहन और वायों बोल दीजे उसको कि भई देखो हमारी जो इच्छा थी जो कान 500 वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्स की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी फीडी सवभग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजिए और कहिए कि जो राम को लहाए है हम उनको लहाएगे एक ही जवाब है सारे प्रस्तों का एक ही जवाब है जातिवात का फ्रस्ताचार का अराजगता का गुंदागिरती का विकास का सब का एक ही जवाब है का ये वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लिला को दिराचमान कराती है बैन और भाईयों उसका पूर्णे भी आपको प्राप्त होगा मैं जानता हूँ आपने सब ने अयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है वरपूर योगदान दिया है उसी के कारण अयुद्ध्या में भक्वान राम का भव्य मंदिर बन्दा है कितने लोग अयुद्ध्या गए है बागे लोग जाईए ब्रजेश को मैं बोलूंगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सबका दर्शन कराके लोगा करक आपको ऐसे ही सबक बना दी है युद्ध्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो युद्ध्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं हमारे राम लिला की है जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आकमा साखंबरी के धाम को भी और यह ब्रिजेश सिंग तो अपने यहां पर बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा परताब की भबे परतिमा लगी है अस्वारोई परतिमा लगी है 20 वरसते लगाने नहीं दो रहे थे कांगरेस सपा बसपा के लोग 20 वरसते उस परतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भब्बे प्रतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमा को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के गवारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपति अर्जित की गई कब जा करके हमने संपतिक खाली करवाई और गरीबों के मख़ लोगों ने कहा रहे इस अभी क्या कर रहा है मैंने कहा क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों की आवाज बनेंगे जिसपे और मैंनों भायों गया वहाँ पे मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सोबी वहाँ दे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनेतिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या अरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सोंपे जाने है उसमें और इसलिए बैनों बायों मैं आया हूँ अकूद संभावना वाला जो साहरनपुर था हस्त सिल्प को और कारीगर के लिए अपने उप जाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यह आज सहरनपुर स्मार्ड सी थी बंदा है आज सहरनपुर में अपनी विवस्ता है आज सहरनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ला हूँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हूँ जो सहरनपुर में साथ वर्स में इतनी बार आ गया है जितना साथ वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिलकर की ने आया हूंगे आगे आना मैं इतनी बार, मैं दो बार-बार आता हूँ, सारण पूर आता हूँ, हर जिले में जाता हूँ कोई उसमें रोक तोक नहीं है, बेजह जग जाता हूँ, समस्याओं को जमीन से देखता हूँ जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हो आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी यह समस्या है अगले दिन समाधान और मोदी जी ने दस वर्से में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूक से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्टन आया चौदा के बाद आप देख रहे होंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगाद मोदी ची के द्वारा साथ करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांच लाग रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गड़ जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बीमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं तदकाल उस गरीब के खाते में पैसा भीज़वा देता हूँ पचास करोड गरीबों के जंदन एकांट कांग्रेस के लोग तो सब भष्टाचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकांट में आएगा बीच का मिटेटर समाप तो हो गया तैनोर भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अनताथा किसानों के घर में किसानों को प्रधानवंत्री किसान सम्वानी जी का लाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया 10 करोड गरीब मैलाओं और जलान यूजना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का छेहरा देख कर के नए जाती, अमत और मजब देख कर के नए आधी सब का साथ और सबके विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि ये हमारा प्रंप्रा हमारी संस्कृत ये हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अग्मिकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ये जो सरकार है ना बनने के लिए जो नहीं सरकार बनाने की जो कवैत प्रारम होई है ये वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट राश्टवाद या जातिवाद तुस्त्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भरस्टाचार चाहिए या विकास चाहिए और बैन और वयो आप सब राश्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाव को लेकर के मुढक काओ है इन सब को नित्रत्तव देते हैं मोडी जी सब के नित्रत्व में सार अरंपूर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिय जनता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उतारा है रागो लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है, जो जारू है, किसी कंट्रोवर्सी में नहीं, आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग हैं, सांसद नहीं थे पांच साल तक, लेकिन तब भी मैं देखता था, जब भी मैं सारणपुर आया, विकास के मुद्दे को ले करके, हमेशा बैठक में भाग लेते और कहते हैं, साथ विकास हो जाता अच्छा है, और मैं आज इसलिए आपसे कहने के लिए आया हूँ, वह कारे कर सकते हैं, सारणपुर के विकास में, यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जज़बा है, उस जज़बे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ और इसलिए मेरे आप सबसे अपील होगे बैनों और भाईयों कठील होता है चुनाओ के दौरान एक प्रत्यासी घर-घर नहीं जा सकता गांगाओ नहीं जा सकता चुनाओ के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चुनाओ तक आप सबको मोदीची के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर-घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सेमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयो मा लक्सिमी के करणे विकास होता है और विकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सेमत है ना तो रागव लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सभी लोग सेमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीज़ी से दिक मद्दान करा देंगे सेमत हैं सेमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी रागव लखन पाल सर्मा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री से योगेंद्र पाद्ध्या जी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग्प्रिय विधायक से ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी जस्वंत सेनी जी, भारती जन्ता पाल्टी के लोगसभाज सहरनपूर छेत्र के प्रत्यासी, जी रागहो लखनपाल सर्मा जी, छेत्रियो पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी, छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी, जिला प्रभारी डीके सर्मा जी, आज केस कारिक्रम में पस्तित, चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी, चौदरी राजपाल जी, बलाक परमुक गण विजय त्यागी जी, सीमती चान्नी राणा जी, प्रणोर चौदरी जी, बिजय राणा जी, अर्विंद राणा जी, बिनोत कुमार जी, मंज परुपस्तित, भारती जनता पाल्टी के सभी, पदादिकारीगान और भारी संख्या में देवबंद, रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसबाद चेत्र से जुड़ेवे समी मेरे पस्तित बेन और भाईयों, आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिती के साथ ही भारत के स्वाविमान और सम्वान को अपने बाहुबल के माद्यम से, अपने पौरुस और पुरसार्थ और सौर्य के माद्यम से, दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी, महारणा सांगा की पावन जयन्ती है, महारणा सांगा की स्पावन जयंती पर उन्हीं के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधार्म और स्वदेश के प्रतीक उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुंदरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर्जन्पत की इस वीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ मारण सांगा की जेयंति पर भारत माता के इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोटी कोटी बधाई भी देता हूँ वैन और भाईयों जब माहरण प्रताप की बात होती है माहरण सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है माहरण प्रताप उन्हान ने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिमान की लड़ाई उन्हान ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं जुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्हाने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पन भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वद्धर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इनकार कर दिया था और बैनोर भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिह याद करता है, इसलिह स्वृर्ण करता है क्योंकि महाना प्रताप का त्याग और बलदानdes देश के लिए था धर्म के लिए था सट्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समरपड करेगा यह समाज उसके प्रती ऐसे ही कृतकिता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रती कर रहा है, महारणा प्रताप के प्रती कर रहा है, बैन और भाईयों, हम सब ने स्वतंद्र भारत में अनेक सरकारीं देखी, यह अठारवी सरकार काम चुनाओ करने जा रहे हैं अठारवी संसत के माध्यम से, और अठारवी लोगसभा का चुनाओ है, चौबिस में दौजार चौबिस का जो लोगसभा का चुनाओ चलना है, इससे पहले जो भी सरकारें आई, मोधी जी के पहले कोई भी सरकारें आई, चाहता हूँ मैं पूछना जाता हूँ क्या राम मंदिर का निर्मान उन लोगों ने कियाॆ था क्या यह भी कर पाते क्या राम का नाम उस समय तूंश सभी लोग कहते ये राम हुए ही नहीं कहते थे ना कांगो्रेस इसने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोर्ट में कि राम तो हो यही नहीं और याद रखना कि हर्मान जी जब कि संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर रहा था एक काल ने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाए हैं हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बेन और भायों यह चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिंडबिन करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा वैवह अमर रहे मां हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भाव से ओत्परोत भारती जनता पायल्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं एक तरफ अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं मैं मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माफिया के हवाले गिर्वी करके सामान नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दूसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अत्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जोके बिना रोके बिना डिके आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं और पहने हैं दंगा कैसे होता भूल गए पत्थर बाजी भी भूल गए निर्चोड़ी बाद को लेकि पत्थर बाजी होने लगती थे पहले परवर्वर्वार कोई आता था और खास्त परवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है कि पहले जहां से चिलाठ हो करके लोग खत्री में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी सारा बिवादी समाप तो कर दिया गया भैनो और भाईयों लोग इसी ले कहने के आप फरक महसूस करिए ये जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोंदने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राश्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा अब्यक्टिकत सम्मान रास्टिय सम्मान के सामने तुच्छ है हमारा रास्ट आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके, धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे, नहीं वो सुरक्सित रहे पाईगा और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ लोग चाती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ति याद करा रहे हैं जैसे कालने मी चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहा है तरे आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बन और बुद्धि से आप अपार हैं जनता को जनार्दन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हर्मान चाली सामयम पढ़ते हैं न बल बुद्धि बिद्ध्या देव मोही हरे हो कलेस विकार ये जातिवाद का कलेस हर डालिए ये छेत्रवाद का कलेस हर डालिए ये संप्रदाइवाद और तुष्टी करन के कलेस को हर डालिए और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए हैं जो कस्मीर में धारा तिन सो सत्तर को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकी को प्रथा को समाप्ट किया हैं हम उनको लाएंगे बैन और वायों यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यह हमारा भारत की समाज किरतक्यता ग्यापित करना ही अमारा वास्तिविक दाइत तो हैं मोडी जी के नेत्रत्त में कारे हुआ हैं तो यह उसर होता है हम भी कृत्यता ग्यापित करेंगे मोधी जी को समर्थन करेंगे और आखिर सत्तर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राप हुआ साथ वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सपने सासन किया साहरनपूर को दिया क्या साहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वो कॉंटेक्टर कमिसन नहीं दे पा रहा था इसलिए इस कारे को ही रोक दिया गया आस्पाप का हाईवे बन गया ना और बनाए नहीं अभी इस साल के अंत तक सारणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में पोरी होने वाली है दो घंटे में कौन देरा ये दिकाच का कारवे ये देव बंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देव बंद को मज़वी जनून का अठकाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहरनपुर को सिक्सा कि एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्माष होना था या पस्षिम का कासी बना था उसको आपने मज़वी जनून काड़ा बना दिया अराजक्ता भेलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के ले अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी यह भी फत्वे से तैय होगा अरे डॉक्टर और बैग्जानिक तैय करेंगे या कोई फत्वा तैय करेंगा लेकिन बहनों और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्तार राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिमिटियो बिश्विध्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सारंपुर को स्मार्ट सिटी के रूप में नुप्चित किया जा रहा है और यही नहीं मास साखंबरी के नाम पर एक वर्ड कलास इंवर्श्ती का निर्मान भी हम यहाँ पर कर रहे हैं सत्र प्रारम हो चुका है चुना के बाद भब्योद घाटन की तैयारी के लिए भी हम लोग आएंगे बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था आथ पियेंट विष्व कर्मा और वण डिस्टिक वण प्रॉडक्ट योजना के माद्जम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पौने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने कहा भी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वही जाएगा जहां उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा पे खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीति के तहाद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेनो और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बागी जो बचे हुए है स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है अब देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तक वा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्य मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने कहें काफली कोफले बंद होने चेहिए भाई होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांत कर दिया गया, एक ही बार में, हो गया ना गर्मी सांत, तो जिनकी गर्मी सांत हो चुकी है, उनको ये जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं, पैदा होने देंगे क्या उनको? मत पैदा होने दो, ये रक्तबीज हैं, रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे, सामाने नागरिकों का चीना हराम करेंगे, बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे, इसलिए इनके सामने जुकने की वज़ाए दो हर सार व्यक्ति तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है का यह बहिया देखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुश रहें इस्वर यह सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर व्यक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बेन और वायों बोल दीजे इसको कि भई देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम पांसो वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया पांसो वर्स की फीडियां जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी पृड़ी सवभग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाए है एक ही जवाब है सारे प्रस्णों का एक ही जवाब है जातिवात का भरष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एक ही जवाब है कई वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराचमान कराती है बैनोर भाईयों उसका पूर्णय भी आपको प्राप्त होगा मैं जानता हूँ आपने सब ने अयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है वरपूर योगदान दिया है उसी के कारण अयोध्या में भक्वान राम का भव्य मंदिर बंदा है कितने लोग अयोध्या गए है बागे लोग जाए ब्रजेश को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओ के बाद एक ट्रेन पूरी बुक करवा करके लेके जाओ सब को दर्शन करा के लोगए है अब आप अयोध्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की अयोध्या त्रेता युक का याद अस्मन हो जाएगा आपको ऐसे ही सड़क बना दी है अयोध्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्स्प्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो अयोध्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं है हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम मास आखंबरी के धाम को भी और ये बिजेश स्टिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करन के कारे के साथ जोड़ चुके है मैं भी आया चौराहे पर महारणा परताप की भबे परतिमा लगी है अस्वारोई परतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दे रहे थे कांग्रेस सपा पसपा के लोग बीस वर्स से उस परतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भबे परतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे है एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपति अर्जित की गई, कब जा करके, हमने संपति खाली करवाई और गरीबों के मख, लोगों ने कहा रहे इस अभी क्या कर रहा है, मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है, वही करना हो, गरीबों की आवाज बनेंगे जिसपे, और मैंनोबायों गया वहाँ पे, मकान बनाये गए, हार आइज बिल्डिंग बनाये गए, और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाबी मैंने सूपी वहाँ दे हैं, और मैं फिर कह रहा हूँ, याद रखना, माफिया ने अनैतिक और अवे तरीके से जित्ती संपत को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले हैं, और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं, और गरीबों को फिर मकान सूपे जाने हैं उसमें, और इसलिए बैनोबायों मैं आया हूँ, अकूत संभावना वाला जो सारन पुर्था, हस साय और अध्यमियों के ले मद सहारन पूर को पिसली सर्कारों ने क्या बना दिया है आज शहरन पूर स्मार्व सिति बंड़ा है आज शहरन पूर में अपनी विवस्ता है है जघ साहरन पूर कि अपनी एक नहीं पैचान के साथ न YouTube के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोलना हूं मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सारणपुर में साथ वर्स में इतनी बार आ गया है जितना साथ वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिल करके नहीं आया हूंगे आगे हैं न मैं इतनी बार मैं दो बार बार आता हूं सारणपुर आता हूं हर जिले में जाता हूं जी कोई उसमें रोक तोक नहीं है बेजे जग जाता हूं समस्याओं को जमीन से देखता हूं जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हूं आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी यह समस्या है अगले दिन समाधान और मोदी जी ने तस वरसे में तो यही किया कोई सोसता था पहले लोग भूख से मरते थे 14 के पहले 14 के बाद आपने देखा होगा कैसा प्रिवर्टन आया 14 के बाद आप देख रहे होंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगा मोदी जी के द्वारा 60 करोड गरीबों को आयुसमान भारत में 5 लाग रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गर जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं ततकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ 50 करोड गरीबों के जंधने कौन कॉंग्रेस के लोग तो सब रस्टाचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समाप को हो गया तैनो और भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अनटाता किसानों के घर में किसानों को प्रधानवंत्री किसान सम्भानी जी का नाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया दस करोड गरीब मैलाओं को जला-यजना का कनेक्षण मिल गया ये सब काम किसी का चेहरा देख करके नहीं जाती अमत और मजब देख करके नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ होआ क्योंकि ये हमारा प्रंप्रा हमारी संस्कृत ये हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अग्लिकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूं यह जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की कवैत प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट राष्टवाद या जातिवाद तुस्त्री करण या फिर सबका साथ और सबका विकास भस्ता चार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वयों आप सब राष्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सबका साथ और सबके विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर केमलों का आए हैं इन सबको नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोधी जी के नित्रत्व में सारनपुर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिय जनता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उतारा है रागो और लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग हैं सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारनपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जात अच्छा है और मैं आज इसलिए आप से कहने के लिए आया हूँ वह कारे कर सकते है सारनपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जज़वा है उस ज़श्वे के साथ आज जोए आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे वैनो और भाईयों कठील होता है चनाओ के दौरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता है गांगाओ नहीं जा सकता है चनाओ के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चनाओ तक आप सब को मोदीची के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सभी लोग जाएंगे सभी लोग सहमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयो माल लक्सिमी के करणे दिकास होता है और दिकास के लिए माल लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सहमत है ना तो रागव लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सभी लोग सहमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीस पीसे दिक मत्तान करा देंगे सहमत है सहमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी लागव लखन पाल सर्मा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री स्योगेंद्र उपाद्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायाग से ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी से जस्वंत सेनी जी भारती जनता पाल्टी के लोग सभा सहरन पूर्छेत्र के प्रत्यासी सिरागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी दीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिनगर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाग परमुगण बिजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणर चौदरी जी बिजय राणा जी अरविंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंच परपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदाधिकारीगान और भारी संख्या में देवबन रामपूर मनिहारन और गंगो विदान सभा चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नवरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और सम्मान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पौरुस और पुरसार्त और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयन्ती है महारणा सांगा की स्पावन जयन्ती पर उनी के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुन्दरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस वीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से विनंदन करता हूँ महारण सांगा की जेयंती पर भारत माता के इस महान दीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोटी कोटी बढ़ाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारण प्रताप की बात होती है महारण सांगा की बात होती है तो सुदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महरणा प्रताथ उन्हाने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिमान के लड़ाई उन्हाने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रानता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर के घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकुमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं चुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पड भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासक ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विफ्रीत स्वधर्म के विफ्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इलकार कर दिया था और बैन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है क्योंकि महाना प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था धर्म के लिए था सत्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समरपन करेगा यह समाज उसके प्रती ऐसे ही कृतकिता ग्यापित करेगा जैसे आज महाना सांगा के प्रती कर रहा है महारणा प्रताप की प्रति कर रहा है भैन और भाईयों हम सब ने स्वतंत्र भारत में अनिक सरकारी देखी यह अठारवी सरकार कम चुनाओ करने जा रहे हैं अठारवी संसत के माध्यम से और 18 लोग सभा का चुनाओ है 24 में 2024 का जो लोग सभा का चुनाओ चलना है इससे पहले जो भी सरकारे आई मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आई सब ने अपने उसार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पूछना चाहता हूं, क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण उन लोगों ने किया था क्या? यदि आफ़ी कर पाते क्या? राम का नाम उस समय तो सभी लोग कहते थे राम हुय ही नहीं? कहते थे ना? कांग्रेस ने एफिड़ेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में कि राम तो हो यही नहीं और याद रखना हर्मान जी जब संजीवनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर रहा था एक काल ने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाएं हैं हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बैन और भाईयों यह चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत सबस्त है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्ट बाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिन्मे बिन्मे करने वाले पुष्टी करन की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा बैभामर रहे मां हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भावक से ओत्परोत भारती जनता पार्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं एक तरफ अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं मैं मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माथिया के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरेयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दूसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में उत्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जोके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं के की देखाना अपने कि डंगा कैसे होता बूल गए पत्थर वाजी कुं के निथ चोड़ी बात को लें कि पत्थर वाजी होने लगती थी हमें पेहले पर्वा और्प्यवार कोई आता था और खास पर प्षोमी UTAर ब्रडेश में कोई भी पर्व४र तेवार आता था ओली, दिपावली, चन्मास्तिमी, सिवरात्री, रक्सावन्दन, कोई भी परवर्ते हुआ राता था, कर्फ्यू लग जाता था, प्रसासन भी उनका साथ देता था, अब कर्फ्यू नहीं, अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है, कोई रोक तोक नह माई की हमने उतार दिये, न रहेगा बास न बजेगी बास भी, सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया, पहनो और भाईयों, लोग इसी लिए कहने, आप फरक महसूस करिए, यह जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए, विस्वास मत करिए, कभी विस्वास म करिए, क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है, वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते, कभी राश्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते, और मैं इस बात को कह सकता हूँ, हमारा ब्यक्तिकत सम्मान, राश्टिय सम्मा के सामने तुच्छ है हमारा व्यक्टिकत स्वाभिमान रास्टे स्वाभिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्ट आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सु अजावत्रे में ढाले करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वोCH फटाएंगा और इसलिये में आप से कहने के लिए आए ओं का ए या द 돼भु ऑझरेन लड़ाने का काम कर रहे हैं कि रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ति याद करा रहे हैं जैसे काल नेमी चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहा तरे आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बल और बुद्धि से आप अपार हैं जनता को जनारदन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हनमान चाली सामयम पढ़ते हैं न बल बुद्धि विद्ध्याद्धेव मोही धर्यों कलेस भिकार ये जातिवाद का कलेस हरडालिए इच्छेपनवाद का कलेस हरडालिए इस संप्रदाइवाद और तुष्टी करण के क्लेस को हर डालिये और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिये जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा तिन सो सत्तर को समाप्ट किये है हम उनको लाएंगे जिनोंने तीन कला की को प्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बेन और वाईयों यहां कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारत के समाज कृतगता ग्यापिद करना ही हमारा वास्तिविक दाई तो है मोधी जी के नेत्रिकामे कारे हुआ है, तो ये अउसर होता है, हम भी कृतकिप आपिछ करेंगे, मोधी जी को समर्थन करेंगे, और आगिर सतर वर्सों तक सबको सासन करने का उसर काथ क युजा, साट वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के उन्दर सासन किया, सपा बसपा सपने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वह कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पारा था इसलिए इस कार्य को ही रोक दिया गया आस्पाप का हाईवे बन गया ना और बनाए नहीं अभी इस साल के अंद तक साहरणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में थोरी होने वाली है दो घंटे में कौन देरा यह दिकाच का कारवे यह देव बंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देव बंद को मजहवी जनून का अठखाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेके फट्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहरणपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मौर होना था या पस्सिम का कासी बनना था उसको आपने मजहवी जनून काड़ा बना दिया अराजकता फैलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फट्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तै होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्ज्यानिक तै करेंगे या कोई फत्वा तै करेगा लेकिन बेहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी ओ विश्वविद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सार अनपर को स्मार्ट सिटी के रूप में इविक्सित किया जा रहा है और यही नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंवर्श्टी का नि क्यारी के लिए भी हम लोग आएंगे बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था आज पीएम विश्व कर्मा और वन डिस्टिंग वन प्रोड़क्ट लियोजना के माद्जम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का भी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वहीं जाएगा जहां उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्सा पे खत्रा बनेगा तो जीरो टालांस की नीती के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बैनों और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बाकी जो बचे हुए हैं स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है आप देख रहे होंगे न बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कांग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तक वा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने का एक काफली कोफले बंद होने चेहें वही होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांथ कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांथ तो जिनकी गर्मी सांथ हो चुकी है उनको ये जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो ये रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों लोगा चीना हराम करेंगे बेटी और व्यापारी की स्रक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने क्या उसकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए के ना भाई आप बहुत देख लिया है इस वर ने हर सार बैक्टी तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है का ये भाई या देखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुस रहें इस्वर ये सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर बैक्टी के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भाई एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बैन और वायों बोल दीजे इसको कि भाई देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम पांसो वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया पांसो वर्स की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी पृड़ी सवभग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएगे एक ही जवाब है सारे प्रस्णों का एक ही जवाब है जातिवात का, भ्रष्टाचार का, अराजकता का, गुंदागिर्थी का, विकास का, सब का एक ही जवाब है, कई ये वहिया सब कुछ हो रहा है, हुआ है, लेकिन इस सब के बावजूद, अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए, हम तो वही करेंगे ज जो अयोध्या में राम लुला को धिराचमान कराती है, बेनोर भाइयों, उसका पूर्णय भी आपको प्राप्त होगा, मैं जानता हूँ, आपने सब ने अयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है, वर पूर योगदान दिया है, उसी के कारण लोग आयुद्या गये हैं वागे लोग जाईए ब्रजेश को मैं बोलूंगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सब को दर्शन कराके लोगा अब आप आयुद्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की आयुद्या त्रेता युक का याद अस्वन हो जाएगा आपको ऐसे इस सदक बना दिया आयुद्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो आयुद्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं है हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आत्मा साकंबरी के धाम को भी और ये ब्रिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी गर्ण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा प्रताप की भबे प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दो रहे थे कांग्रेस सपा बसपा के लोग बीस वर्स से उस प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भबे प्रतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपति अर्जित की गई कब जा करके हमने संपति खाली करवाई और गरीबों के मख़ लोगों ने कहा रहे इस आभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों की आवाज बनेंगे जिसपे और मैंनों भाईयों गया वहाँ पे मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हातों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सूपी वहाँ दे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनैपिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या अरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सोंपे जाने है उसमें और इसलिए बैनों बाइयों मैं आया हूँ अकूत संभावनावला जो साहरनपुर था हस्त सिल्प को और कारीगर के लिए अपने उपजाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यह और साहरनपुर समाट सिती बंदा है आज सहारनपुर में अपनी विवस्ता है के अजुद साहारनपुर अपनी नइपःचान के साथ नई धोमध के साथ आगे बढव और और मुझे लगता है कि मैं आपसे बोल ना ओँ कि मैं एक मुक्श्य मंत्री ऐसा हो जो सारनपुर में साथ वर्स में इतनी बार आ गया है जितना साथ वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिल करके नहीं आया होंगे आ गया ना में इतनी बार मैं दो बार बार आता हूँ सारनपुर आता हूँ हर जिले में जाता हूँ कोई उसमें रोक तोक नहीं है बेजज़ग जाता हूँ, समस्याओं को जमीन से देखता हूँ, जंप्रतुमिदियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हूँ आज आप देख रहे होंगे, कोई समस्या आपको लगती होगी यह समस्या है अगरे दिन समाधान और मोदी जी ने तस वर्स में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूख से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्टन आया चौदा के बाद आप देख रहे होगे असी करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगा मोदी ची के द्वारा साड़ करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांच लाग रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गर जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं तदकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ पचास करोड गरीबों के जंधने को कॉंग्रेस के लोग तो सब भ्रस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समापत हो गया तैनो और भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अनटाता किसानों के घर में किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्वानी जी का लाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया दस करोड गरीब मेलाओं को जला युजना का कनेक्शन मिल गया ये सब काम किसी का चेहरा देखकर के नहीं जाती अमत और मजभ देखकर के नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि ये हमारा प्रंप्रा हमारी संस्कृत हैं हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अग्लिकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ये जो सरकार है ना बनने के लिए जो नहीं सरकार बनाने की जो कवैत प्रारम हुई है यह वही है 네सन फ़र्ष्ट या फेमली फ़र्ष्ट राष्ट वाद या जातीवाद तुस्त्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भस्ता चार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वैयो आप सब राष्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर केमरों का आये हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोधी जी के नित्रत्व में साहरनपुर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिये जनता पार्टी ने प्रतियसी बना करके उता रहा है कि रागो और लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है कि एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग हैं सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जाता अच्छा है और मैं आज इसलिए आप से कहने के लिए आया हूँ वह कारे कर सकते सारणपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक ज़जबा है उस ज़जबे के साथ आज वह आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे बैनों और भाईयों कठील होता है चुनाओ के दोरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता है गांगाओ नहीं जा सकता है चुनाओ के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चुनाओ तक आप सब को मोदीची के प्रतिनिधी के रूप में रागव लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सहमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयों मा लक्सिमी के करणे दिकास होता है और दिकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सहमत है ना तो रागव लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सबी लोग सहमत है लेकिने तभी संबह होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में सहमत है जाएंगे तो फिर आप सभी रागव लखन पाल सर्मा के समर्थन में दोनों हत्ता करके बोलेंगे भारत माता की जन्पत के प्रभारी मंत्री से योगेंद्र पाद्ध्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायाग से ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी सि जस्वंत सेनी जी भारती जन्ता पाल्टी के लोग सभाज सहरनपूर छेत्र के प्रत्याजी सि रागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्ध्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी दीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाग परमुगण बिजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणार चौदरी जी बिजय राणा जी अरविंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंजपर पस्तित भारती जनता पार्टी के सभी पदाधिकारीगान और भारी संख्या में देवबन रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसवा चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माद्यम से अपने पौरुस और पुरसार्थ और सौर्य के माद्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयनती है महारणा सांगा की इस पावन जयनती पर उन्हीं के सुपुत भारत के अंदर स्वाविमान के प्रतीक स्वधार्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रती महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयो माता बाला सुन्दरी, मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर्जन्पत की इस बीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ मारणा सांगा की जेयंती पर भारत माता की इस महान आप बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को में कोट कोट बढ़ाई भी देता हूं। वैन और भाईयों जब महारणा प्रताप की बात होती है, महारणा सांगा की बात होती है, तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है। महारणा प्रताप उन्हों ने कहा था हमारी लड़ाई सब्ता की नहीं है, स्वाभिमान की है। और स्वाभिमान के लड़ाई उन्हों ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता। उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अख़बर जाना जाता था अख़बर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अख़बर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इलकार कर दिया था और बेन और भाईयों यही कारण है सेक्ड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है इसलिए इसमर्ण करता है क्योंकि महाना प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था धर्म के लिए था सत्ता के लिए नहीं था य 확 sit by देश और धर्म के लिए जो भी समर्पẩण करेगा यह समाज उसके प्रती ऐसे ही कृत्र किता क्या प्रति करेगा जैसे आग माहरणा कि प्रतिकर रहा है महारणा परताप की प्रतिकर रहा है कि बैनाव भाइयों हम सब सबने 27 भारत में अिक सरकारी देख्ञें हे सरकार का हम चुनाओं करने जारे sein हे संसत के माध्यम से और 28 लोगसροध का कि चुनाओं है चौबिस में 2024 का जो लोग सवह का चुनाव चलना है इससे पहले जो भी सरकारे आई मोदी जी के पहले कोई भी सरकारे आई सब ने अपने उसार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ मैं पूछना चाहता हूँ आप relieved설 में राम मंदिर का निर्माण उन्हों ने किया था क्या दिया कं आभी कर पाते क्या आप है राम का नाम उस समय तो सभी लोग को और उले का तरा हुए इनहीं कहते थे ना आ है संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर रहा था एक काल ने में आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाएं हैं हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बेन और भायों यह चुनाओ भी दो धुर्विकरण में बहुत सपस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिन्मे बिन्मे करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाबिमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा बैभामर रहे मां हम दिन चार रहे न रहे के भाउक के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भाउक से उत्परोथ भारती जन्ता पाल्टी मोधी जी के नितृत्व में हैं एक करफ अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं मैं मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माथ्या के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दोसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अत्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जुके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं डेखाना आपने, डंगा केसे होता, भूल गय कह पत्थर बाजी भूल गये, निर छोड़ेड़ी बात को ले कि पत्थर बाजी होने लगती थी, पहले परबन प्यवहार को यह आता था और खास्तोर वड्पस्टमी उतर ब्रधेस में कोई परबर्द्यार आता था्तोर ओलिय वीपावली जन्माश्थिनि सिंवरात्री रक्सावण्यत कोई भी परबर आत्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाठ हो करके लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया पहनों और भाईयों लोग इसी लिए कहने के आप फरक मेसूस करिए ये जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राश्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान रास्तिय सम्मान के सामने तुच्छ है हमारा ब्यक्तिकत स्वाभिमान रास्तिय स्वाभिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्त आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म, यही हमारा रास्ट धर्म है, यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे, लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके, धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे, नहीं वो सुरक् बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ति याद करा रहे हैं जैसे कालने में चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहा तरे आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बल और बुद्धी से आप अपार हैं जनता को जनारदन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका अवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हरुमान चालिसा मैं पढ़ते हैं न बल बुद्धी बिद्ध्या देऊ मोही हरें कलेस विकार ये जातिवाद का कलेस हर डालिए ये छेप्रवाद का कलेस हर डालिए ये संप्रदाइवाद और तुष्ट्री करन के कलेस को हर डालिए और अपना जनारदन सूरूब दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए है जो कसमीर में धारा 370 को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने 3 तलाकि को प्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयों यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यह हमारा भारत के समाज कृतग्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाईत्व है मोदी जी के नेत्रत में कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी कृतग्यता ग्यापित करेंगे मोधी जी को समर्थन करेंगे और आखिर सत्तर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राप हुआ साथ वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सब ने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोग दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वो कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पारा था इसलिए इस कार्य को ही रोक दिया गया आस्पाप का हाईवे बन गया न और बनाए नहीं अभी इस साल के अंत तक साहरणपुर से दिल कि दूरी मात्र दो घंटे में फोरी होने वाली है को कौन देरा यह दिकाच का कारविश है कि यह देवबंद था कि देवभूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठकाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेके फट्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहारनपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्माओर होना था या पस्सिम का कासी बनना था उसको आपने मजहवी जनून काड़ा बना दिया अराजकता फैलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फट्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फट्वे से तैह होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्ज्यानिक टै करेंगे या कोई फट्वा टै करेगा लेकिन बहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी हो विश्व इद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सार अनप्र को स्मार्ट सीटी के रूप में इपिक्सित किया जा रहा है और यहीं नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इन्रस्टी का निर् भी हम लोग आएंगे हैं अब बैन और वायों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी ध्मक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोटसान नहीं था आज पीम विश्व कर्मा और वर वन डिस्टिक वन प्रोड़क्त योजना के मात्यम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहुने दाम पर बेज करके माफिया नीचे तैक करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वहीं जाएगा जहां उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्सा पर खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीटी के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेनों और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बागी जो बचे हुए हैं स्वयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए हैं आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तगवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे उर सरकार बदली हमने काफले कोफले बंद होने चेए होटर होटर सब बंद कर आओ और फिर उनकी गर्मी को सांत कर दिया गया एक यह की बार में हो गया है और मिसान है तो जिनकी गर्मी सांत होचुकी है उनको यह जातिवाधी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियात कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो यह रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों का चीना हराम करेंगे बेटी और ब्यापारी की स्रक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने के वज़ाए दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए कहना भहिया बहुत देख लिया है इस्वर ने हर सार बेक्टी तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है कहिए भहिया देखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुश रहें इस्वर ये सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर बेक्टी के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भई एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बैन और वायों बोल दीजे इसको कि भई देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम पांसो वर्सों में हमारे पूर्वजों के सामने नहीं हो पाया पांसो वर्स की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आँखों से देखा है इसलिए हमारी फीडि सवभग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएगे एकी जवाब है सारे प्रस्नों का एकी जवाब है जातिवाद का ब्रश्ताचार का अराजकता का गुंतागिर्थी का विकास का सबका एकी जवाब है करेकंदे वह içा सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पुरज़ों के प्रतिकृत के ताक्य आपित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराचमान कराती है कि बैनोर भाईयों उसका पूर्णय भी आपको प्राप्त होगा मैं जानता हूँ आपने सबने आयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है वरपूर योगदान दिया है उसी के कारण आयोध्या में भख्वान राम का भव्य मंदिर बंदा है किते लोग आयोध्या गए है बागे लोग जाएए ब्रजेश को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सब को दर्शन करा के लाओं अब आप आयोध्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की अयोध्या त्रेता युक का याद अस्मन हो जाएगा आपको ऐसे इस सड़क बना दिया जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो आयोध्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं है हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आत्मा साखंबरी के धाम को भी और यह बिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी गर्ण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं जो मैं भी आया चौराहे पर महारणया प्रताप की और पिर दिमा अज देखो क्या भत परतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपति अर्जित की गई कब जा करके हमने संपतिक खाली करवाई और गरीबों के मख़़गों ने घर इस अभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतनब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवाज बनेंगे जिसपे और मैंनों भाईयों गया वहाँ पर मकान मनाए गए हाराइट बिल्डिंग मनाए गई और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सोंपी वहाँ दे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना मापिया ने अनेतिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या आरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीति के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सूंपे जाने है उसले बैनों बायों मैं आया हूँ अकूत सम्भावनावला जो साहरनपुर था हस्त सिल्पक और कारीगर के लिए अपने उपजाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और साहरनपुर को पिछली सरकारों ने क्या बना दिया था आज साहरनपुर स्माड सिती बंदा है आज साहरनपुर में अपनी विवस्ता है आज साहरनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ला हूँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सारनपुर में साथ वर्स में इतनी बार आगया है जितना साथ वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिलकर की नहीं आया होंगे आगे हैं न मैं इतनी बार, मैं दो बार-बार आता हूँ, सारन पुर आता हूँ, हर जिले में जाता हूँ, कोई उसमें रोक तोक नहीं है, बेजे जग जाता हूँ, समस्याओं को जमीन से देखता हूँ, जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी समस्या अगरे दिन समाधान और मोदी जी ने तस वरसे में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूख से मरते थे 14 के पहले 14 के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवरतन आया 14 के बाद आप देख रहे होंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगात मोदी जी के द्वारा 60 करोड गरीबों को आयुस्मान भारत में 5 लाग रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गर जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं ततकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिज़वा देता हूँ 50 करोड गरीबों के जंदने का हूँ कॉंग्रेस के लोग तो सब रस्टाचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोड़ी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से 100 रुपया आपके लिए आना है वो 100 के 100 रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समापत हो गया तेनों और भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधान मंत्री किसान सम्मानी जी का नाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया दस करोड गरीब मेलाओं को जला युजना का कनेक्शन मिल गया ये सब काम किसी का चेहरा देखकर के नहीं जाती अमत और मजब देखकर के नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि ये हमारा प्रंपरा हमारी संस्कृत ये हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अग्मिकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ यह जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की जो कवैत प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्स्ट या फेमली फर्स्ट रास्टवाद या जातिवाद तुस्ट्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भस्ता चार चाहिए या विकास चाहिए और बैन और वयो आप सब रास्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाव को लेकर किम्लोग आएं है इन सब को नित्रत्व देते हैं मोधी जी मोधी जी के नित्रत्व में सारणपुर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिय जनता पार्टी ने परत्यासी बना करके उता रहा है रागो और लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग हैं सांसद नहीं थे पांच साल तक लेगिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारनपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जाता अच्छा है और मैं आज इसलिए आप से कहने के लिए आया हूं वह कारे कर सकते ह यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जज़वा है उस जज़वे के साथ आज वह आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे वैन और भाईयों कठीन होता है चुनाओ के दोरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता गांगां नही जीची के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सहमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयों मा लक्सिमी के कारणे दिकास होता है और दिकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सेमत है ना तो रागव लखन पाजी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सभी लोग सेमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीस भी से दिक मद्दान करा देंगे सेमत हैं सेमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी लागव लखन पाज सर्मा के समर्थन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री कि स्योगेंद्र उपाद्याजी कि प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायाग से ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी जस्वंत सेनी जी भारती जनता पाल्टी के लोगसभाज सहरनपूर छेत्र के प्रत्यासी जी रागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्यक्स हरिंदर जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी दीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाक परमुक गण विजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणोर चौदरी जी बिजय राणा जी अर्विंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंच परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदाधिकारीगान और भारी संख्या में देवबंद रामपुर मनिहारन और गंगो विदानसबा चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बेनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पौरुस और पुरसार्थ और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयनती है महारणा सांगा की इस पावन जयनती पर उन्ही के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधार्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुंदरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस बीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ मारण सांगा की जेयंती पर भारत माता के इस महान दीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोटी कोटी बधाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब माहारण प्रताप की बात होती है माहारण सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है माहारण प्रताप उन्होंने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाविवान के लड़ाई उन्हाने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं जुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्हाने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पड भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासक ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को ना कोच्चने चबाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना अचीत नहीं समझा जो लोग सदेश और स्वाविमान के विप्रीत सधर्म के बीप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाणअ परताप ने बैठने से इनकार कर दिया था और बेन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाणा प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है क्योंकि महाणा प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था धर्म के लिए था सत्ता के लिए नहीं थ यह देश और धर्म के लिए जो भी समरपण करेगा यह समाज उसके प्रति ऐसे ही कृत्य किता ग्यापित करेगा जैसे आज माहरणा सांगा के प्रति कर रहा है माहरणा प्रताप की प्रति कर रहा है वेन और भाईयों हम सबने सवतंत्र भारत में अनिक सरकारी देखी यह अठार्मी सरकार क मचुनाव करने dale है संसत के माध्यम सर और ऑठार्मी लोगस कर स्वह कर चून जनना है उससे पहले जो भी स कर दाकलियों मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आई सब ने अपने उसार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ मैं पूछना चाहता हूँ क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण उन लोगों ने किया था क्या क्या भी कर पाते क्या राम का नाम उस समय तो यह सभी राम हुए ही नहीं कहते थे ना कॉंग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में कि राम तो हुए ही नहीं और याद रखना हुर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर रा था एक काल ने में आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाए हैं हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बैन और भाईयों यह चुनाओ भी दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिन्म विन्म करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा बैभाव मर रहे मां हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भाव के से ओत्परोत भारती जन्ता पार्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं एक करफ अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं मैं मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माफ्या के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दोसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अप्तर्ब्र देश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जुके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं कि देखाना अपने के दंगा कैसे उता भूल गये पत्थर बाजी भी भूल गये निर्चोड़ी बात को लेकि पत्थर भाजी होने लगती थी उफेले पर्व्र प्योभार कोई आता था है और खासपर बढव पस्यमी उत्तर प्रदेश में कोई भी पर्वर Bros आता था Dri जी पावली जन्मा पश्चिमी सिवनांत्री ग्रक्षभन्दन कोई भी पर्वर्व प्र्वर्थे मारत आता था कर्फ्यू लग जाता था प्रसासन में उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाठ हो करके लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये न रहेगा बास न बजेगी बास उभी सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया पहनों और भाईयो लोग इसी लिए कहने के आप फरक में सूस करिए ये जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राष्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान राष्टिय सम्मान के सामने तुछ है हमारा ब्यक्तिकत स्वाविमान रास्ट के साभिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्ट आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को उस खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रह पाएगा और इसलिए मैं आप से कहने के लिए आया हूँ ये लोग चाती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे है रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे है ये तो फिर से त्रेता युक्ति याद करा रहे हैं जैसे कालने में चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहा है सरे आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बन और बुद्धि से आप अपार हैं जनता को जनार्दन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका अवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हनमान चाली सामयम पढ़ते हैं न बल बुधि बिद्धिया देव नही हरहो कलेस बिकार जयातिवाद का कलेस हर डालिए एछेप्रवाद का कलेस हर डालिए एज संप्रदाइवाद और तुष्टु करन के क्लेस को हर डालिए और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा 370 को समाप्त किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकी को प्रथा को समाप्त किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयों यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारत की समाज क्रतग्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाईत तो है मोदी जी के नेत्रत में कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रतग्यता ग्यापित करेंगे मोधी जी को समर्थन करेंगे और आखिर सत्तर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राथ हुआ साथ वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सब ने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोग क्यों दिया गया था? क्योंकि उस स्मय जो सरकार थी, उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था, वो कॉंटेक्टर कमिसन नहीं दे पावा था, इसलिए इस कारे को ही रोग दिया गया, आस्पप का हाई वे बन गया न, और बनाए नहीं, अभी इस साल के अंद तक, साहरनप का रहे हैं कि यह देवबंद था कि देवभूमी के लिए जो मार्ग था कि उस देवबंद को मजहवी जनून का अठखाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था कि अरे जिस सहारनपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मार होना था या पस्सिम का कासी बनना था उसको आपने मजहवी जनून काड़ा बना दिया अराजकता फैलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फट्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फट्वे से तैह होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्ज्यानिक तैह करेंगे या कोई फट्वा तैह करेगा लेकिन वहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाई वे बने रेल्वे की बहत्तर कनेक्टिविट हो बिष्विद्यालह बने हमारी सरकार आई इस सभी आई वई भी बने विख सटर क्या रहा है और यहीठ नहीव माच साखंबरी के नाम पर एक वड़क लास इलिवस्ति का निर्मान भी हम यहां पर कर रहे हैं कि सब्द्र प्रारम हो चुका है चुना के बाद भब्य उद्गाटन की तैयारी के लिए भी अम लोग आएंगे कि बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नी था ऐसा नी कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोफसान नहीं था आज पी म बिस्व करमा और वन डिस्टिक वन प्रॉड़क्ट यहजना के माज्जम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पौने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का अभी नहीं माफिया नीचे तैक करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वहीं जाएगा जहां उसकी जगे है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्षा पर खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीति के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेनों और वाईयों आप देख रहा होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बाकी जो बचे हुए है स्वयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे के कांग्रेस के लोक कैसे नत्मस्तकवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्य मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली तो हमने कए काफली कोफले बंद होने ही हुटर हुटर सब बंद कराओ वाप और उनकी गर्मी को सांथ कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना क Gaming तो जिनकी गर्मी सांत हो चुकी है उनको जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों का चीना हराम इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए कहना भहिया बहुत देख लिया है इस्वर ने तई हर सार बेक्टी तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है का ये भहिया देखो सब तो इस्वर की किरपा से मेहनत कर रहे हम खुश रहें इस्वर ये सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर बेक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भई एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बेहन और वायों बोल दीजिये कि भई देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम पांसो वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया पांच सो वर्स की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आँखों से देखा है इसलिए हमारी फीडी सवभग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को लहाए है हम उनको लहाए है एक ही जवाब है सारे प्रस्णों का एक ही जवाब है जातिवात का भ्रष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एक ही जवाब है कईए वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराचमान कराती है कि बहुता बेन दॉर भाइयों उसका पूर्ण अबी आपको प्राप्त होगा कि मैं जानता हूं आप this अपने सबने आयोध्या में राम मंदिर के लिए अपना योगदान दिया है वर्पूर योगदान दिया है एसी के कारण योध्या में भुख्वान एक पřेल पूरी बुक करवा करके ले के जाओ सब को दर्शन कराखे लौब अब आप आयोध्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की आयोध्या त्रेता युक का याद अस्वर्ण हो जाएगा आपको ऐसे ही सड़क बना दिया एस एकृद्या के इनदर पर उतर आया हो युद्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं हमारे राम-लिला की जो हूँ है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आकमा साखंबरी के धाम को भी और ये बिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर कि महार्जअ की भब्रतिमान लगी है अस्वारवी प्रतिमा लगी है 20 वर्स से लगाने नहीं दो रहे थे कॉंगरेश शपा पसपा के लोग पीस वर्सएस प्रतिमान को नहीं लगाने ते रहे थे आज देखो क्या भब्रतिमाह है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपत्य अर्जित की गई कब जा करके हमने संपत्य खाली करवाई और गरीबों के मख़ लोगों ने कहा रहे इस अभी क्या कर रहा है मैंने कहा क्या मतनब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों की आवाज बनेंगे जिसपे और मैंनों भाईयों गया वहाँ पर मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सौपी वादे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनेपिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या अरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले हैं और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सौंपे जाने है उसले बैनों बायों मैं आया हूँ अकूत सम्भावनावला जो साहरनपुर था हस्त सिल्पक और कारीगर के लिए अपने उपजाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और साहरनपुर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था आज साहरनपुर स्माड सिती बनदा है आज साहरनपुर में अपनी विवस्ता है आज साहरनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ला हूँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सारनपुर में साथ बरस में इतनी बार आगया है जितना साथ बरस में सभी मुख्यमंत्री मिल करके नहीं आया होंगे आगे हैं न मैं इतनी बार, मैं दो बार-बार आता हूँ, सारन पुर आता हूँ, हर जिले में जाता हूँ, कोई उसमें रोक तोक नहीं है, बेज़े जग जाता हूँ, समस्याओं को जमीन से देखता हूँ, जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकाल और मोदी जी ने तस वर्स में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूख से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्टन आया चौदा के बाद आप देख रहे हूंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुवित आकस होगात मोद बिदायक गड़ जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं तत्काल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ पचास करोड गरीबों के जंधने कांट कांग्रेस के लोग तो सब रस्टाचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोड़ी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समाप को हो गया बैनोर भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधानवंत्री किसान संभानी जी का लाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गिया दस करोड गरीब मेलाओं को जुला युजना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का चेहरा देख करके नहीं जाती अमत और मजभ देख करके नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि ये हमारा प्रंपरा हमारी संस्कृत ये हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अग्यकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ये जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की कवयत प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्स्ट या फेमली फर्स्ट राश्टवाद या जातिवाद तुष्ट्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भस्टा चार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वयो आप सब राश्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर किम लोग आए हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोधी जी के नित्रत्व में सारनपुर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिय जंता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उतारा है रागो लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है, जो जारू है, किसी कंट्रोवर्सी में नहीं, आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग हैं, सांसद नहीं थे पांच साल तक, लेकिन तब भी मैं देखता था, जब भी मैं सारणपुर आया, विकास के मुद्दे को लेकर के, हमेशा बैठक में भाग लेते और कहते हैं, सारणपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जजबा है, उस जजबे के साथ आज अजो आपके बीच में हाँ पर है, और इसी लिए मेरी आप सबसे अपील होगे, वैंनों और भाइयों कठील होता है, चुनाओ के दोरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता है गाँ गाँ नहीं जा सकता है चना के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चना तक आप सब को मोदी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सहमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयों मा लक्सिमी के करणे दिकास होता है और दिकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सहमत है ना तो रागव लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सबी लोग सहमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीस पीसे दिक मद्दान करा देंगे सहमत हैं सहमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी लागव लखन पाल सर्मा के समरतन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता के जनपत के प्रभारी मंत्री सियोगेंदर पाद्ध्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगे लोग प्रिय विधायक सि ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी सि जस्वंत सेनी जी भारती जनता पाल्टी के लोग सभा सहरन पूर्छेत्र के प्रत्याजी सि रागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्ध्यक्स हरेंदर जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी डीके सर्मा जी आज की इस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिनगर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाग परमुगण बिजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणर चौदरी जी बिजय राणा जी अरविंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंच परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदाधिकारीगान और भारी संख्या में देवबन, रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसवाद छेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नवरात्री की चतुर्तितितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पौरुस और पुरसार्थ और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयन्ती है महारणा सांगा की स्पावन जयन्ती पर उन्ही के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुन्दरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस वीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ मारण सांगा की जेयंती पर भारत माता के इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोटी कोटी बढ़ाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारणा प्रताब की बात होती है महारणा सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारणा प्रताब उन्होंने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और सौभिवान के लड़ाई उन्हाने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके ख़लाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सकता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अख़बर जाना जाता था अख़बर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अगवर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग सदेस और स्वाविमान के विपरीत सधर्म के बीची विपरीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महणा प्रताप ने बैठने से इलकार कर दिया था और वेनओर भाईयों यही कारण है सेकडों वर्सों के बाद ही आज अगर यह देश महना परताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है क्योंकि महारणा-परताप का त्याग और बलदान देश के लिए था धर्म के लिए था सक्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा यह समाज उसके प्रति ऐसे ही कृत्त किता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है महारणा प्रताप की प्रति कर रहा है मैं बेन और भाईयों हम सबने स्वतंत्र भारत में अनिक सरकारें देखी है कि यह 188 सरकार कम चुनाओं करने जा रहे हैं 18 संसत के माध्युत्यम से और अठारवी लोग सभा का चुनाव है, चौबिस में दौजार चौबिस का जो लोग सभा का चुनाव चलना है, इससे पहले जो भी सरकारे आई, मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आई, सबने अपने सरकारे काम किया होगा, ठीक बात है, लेकिन मैं पूछना चाता हूँ, मैं पूछना चाता हूँ, क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्मान उन लोगों ने किया था क्या, क्या भी कर पाते क्या, राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं, कहते थे ना, कॉंग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में, कि राम तो हुए ही नहीं, और याद रखना, हर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गए थे, तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर रा था, एक काल ने मी आएंगे, राम नाम का जब करेंगे, बिखने वाले लोग भी, बिखने की कतार में खड़े होंगे, लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा, जो राम को लहाएं हैं, हम उसको लहाएंगे, सैमत है ना, सैमत है ना, बैन और भायों यह चुनाव भी, दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है, एक तरफ जातिवाद के लोग हैं, दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं, एक तरफ सामाजिक ताने पाने को छिन्मे बिन्मे करने वाले, पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं, दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे, तेरा बैवह अमर रहे मा, हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ, एक भारत स्रेश्ट भारत के भाव के से ओत्परोथ, भारती जन्ता पायल्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं, एक तरफ अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं, मैं मेरा प्रिवार, मेरी जाती और जब सत्ता बनती है, तो सत्ता को माफिया के हवाले गिर्वी करके, सामाने नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है, बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा को खत्रे में डाल दी जाती है, गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है, और दोसरी तरह आपने पिछले दस वर्स में देश के अंदर और पिछले साथ वर्स में अप्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है, आपने देखा है सरकार कैसे चलती है, बिना जुके, बिना रोके, बिना डिगे, आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं, कि देखाना आपने कि दंगा कैसे होता भूल गए पत्थर बाजी भूल गए निर्चोड़ी बात को लेकि पत्थर बाजी होने लगती थी पहले परवरतीय भार कोई आता था और आज में कोई भी परवरतीय हार आता था ओली दीपावली चनमास्तिमी सिवराथी रक्सावंधन कोई भी परवरते हार आता था कर्फ्यू लग जाता था प्रसासन भी उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम-धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाड हो करके लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया पहनों और भाईयो लोग इसी लिए कहने आप फरक महसूस करिए ये जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राश्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान रास्तिय सम्मान के सामने तुछ है हमारा ब्यक्तिकत स्वाभिमान रास्तिय स्वाभिमान के सामने तुछ है हमारा रास्त आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रहे पाईगा और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ए लोग चाहती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्तियात करा रहे हैं जैसे कालने मी चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहे हैं आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बन और बुद्धी से आप अफार हैं जनता को जनारदन का रूप दिया गया है लोग तंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ जैसे हन्मान चाली सामयम पड़ते हैं ना बल बदुधी विद्ध्याद देउं मुही हरें खले सवबिकार इस जातिवाद का कलेस हरडालिए ये छेट्रवाद का कलेस हरडालिए ये संप्रदाएवाद और तुष्टी करन के कलेस को हरडालिए और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा 370 को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकी कोपरथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वायो यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारत की समाज क्रतग्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाइट तो है मोडी जी के नेत्रत में कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रतग्यता ग्यापित करेंगे मोदी जी को समर्थन करेंगे। और आगए 70 वर्सों सब को सासन करने का उसर प्रात्प होगा। साठ वर्स तक कॉंङ्ट्रेस ने देश के उन्दर सासन किया। सपा बसपा सपने सासन किया। साहरनपूर को दिया क्या। सहारनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वो कॉंटेक्टर कमिसन नहीं दे पा रहा था इसलिए इस कार्य को ही रोक दिया गया आस्पाप का हाईवे बन गया ना और बनाई नहीं अभी इस साल के अंत तक साहरणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में फोरी होने वाली है दो घंटे में कौन दे रहा ये दिकाच का कारव ये देव बंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देव बंद को मजहवी जनून का अठकाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेके भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहरनपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रूप में देश के अंदर सिर्मोर होना था या पस्सिम का कासी बना था उसको आपने मजहवी जनून का अठकाड़ा बना दिया अराजकता भेलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैह होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्जानिक तैह करेंगे या कोई फत्वा तैह करेगा लेकिन बहनों और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी ओ विश्व ओविद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सारणपुर को स्मार्ट सिटी के रूप में इपिक्सित किया जा रहा है और यहीं नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंवर्श्टी क का निर्मान भी हम यहां पर कर रहे हैं कि सत्र प्रारम हो चुका है चुना के बाद भब्योत घाटन की तैयारी के लिए भी हम लोग आएंगे कि बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी कि दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है साथे पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे lenकिन सरकार का प्रोधसान नहीं था आми पिएम इपेन पुस्व करमा और और वान डिस्रिक का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहुने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का भी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्ता कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वही जाएगा जहां उसकी जगए है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्षा पे खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीति के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बैनों और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बागी जो बचे हुए हैं स्वयम ही राम नाम सत्य है कि यात्रा पे निकल गए हैं आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तगवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने का एक काफली कोफले बंद होने चेहें वही होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांत कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांत तो जिनकी गर्मी सांत हो चुकी है उनको ये जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो ये रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों क चीना हराम करेंगे बेटी और व्यापारी की स्रक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए के ना भाई आप बहुत देख लिया है इस्वर ने हर सार व्यक्ति तो मेनद करता है अपनी मेनद का खाता है का यह बहिया देखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनद कर रहे हम खुश रहें इस्वर यह सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर व्यक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भई एक और राम के नाम पर कुछ हो जाए और बैन और वायों बोल दीजे इसको कि बहिए देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम 500 वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्स की फीडियां जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी पिड़ी स्वभग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएंगे एक ही जवाब है सारे प्रस्नों का एक ही जवाब है जातिवात का भरश्ताचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एक ही जवाब है कहिए वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के के अश्कुन कि रविगे जो अयोड्या मेराम ज़ला को बिराज मान कराती है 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 मैंनो भाईयों उसका पुर्णय भी आप propre्त होगा के मैं जानता हूं आपने अयोड्या में राम मंदिर के लिए हूं अपना यूग्दान दिया है और पूर यूगदान दिया है उसी के कारण अयुद्ध्या में भक्वान राम का भब्य मंदिर बना है कित्ते लोग अयुद्ध्या गए है बागे लोग जाए ब्रजेश को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सब को दर्शन करा के लाओं अब आ आयुद्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की युद्ध्या त्रेता युक का याद अस्मन हो जाएगा आपको ऐसे ही सड़क बना दिया युद्ध्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्स्प्रेस वे बन रही है एक दम बना द पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आत्मा स्वाखंबरी के धाम को भी और यह ब्रिजेश सिंग्ग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा प्रताप की भबे प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दो रहे थे कॉंग्रेस सपा पसपा के लोग बीस वर्स से प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भबे प्रतिमा है अबता और राश्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अरचित की गई बड़ी संपति अरजित की गई कब जा करके हमने संपतिक खाली करवाई और गरीबों के मख़़गों ने घर इस अभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतनब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवाज बनेंगे जिस पर और मैंनों भायों गया वहाँ पर मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सोंपी वादे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनेपिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या अरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले हैं और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सूंपे जाने है उसमे और इसलिए बैनों बायों मैं आया हूँ अकूत सम्भावनावला जो साहरनपुर था हस्त सिल्पक और कारीगर के लिए अपने उपजाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और साहरनपुर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था आज साहरनपुर इसमाड़ सिती बनदा है आज साहरनपुर में अपनी विवस्ता है आज सहारनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ला हूँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सहारनपुर में साथ बरस में इतनी बार आ गया है हर जिले में जाता हूं जी कोई उसमें रोक तोक नहीं है बेज़े जग जाता हूं समस्याओं को जमीन से देखता हूं जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हूं आज आप देख रहे होंगे कोई समस्याओं आपको लगती होगी यह समस्याओं अगले दिन समाधान और मोदी जी ने तस वरसे में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूख से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्तन आया चौ करोड़ लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगात मोदी जी के द्वारा साड़ करोड़ गरीबों को आयुसमान भारत में पांच अलाग रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गड़ जो भी प्रस्ताव को लेकर कि आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं तत्काल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ पचास करोड गरीबों के जंधन एकांट कांग्रेस के लोग तो सब भरस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिशन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकांट में आएगा बीच का मिटेटर समापत हो गया बैन और भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मानी जी का नाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया दस करोड गरीब मेलाओं को जला युजना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का चेहरा देख करके नहीं जाती अमत और मजभ देख करके नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि ये हमारा प्रम्परा हमारी संस्कृत ये हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अगिकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ये जो सरकार है ना बनने के लिए नहीं सरकार बनाने की कवय प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट राष्टवाद या जातिवाद तुस्ट्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भस्टा चार चाहिए या विकास चाहिए और बेनौर वयो आप सब राष्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर कि हम लोग आए हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारनपुर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखन पाल सर्मा को भारतिये जनता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उतारा है रागो लखन पाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग है सांसवत नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जात अच्छा है और मैं आज इसलिए आपसे कहने के लिए आया हूँ वा कारे कर सकते हैं सारणपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक ज़जबा है उस ज़जबे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरे आप सबसे अपील होगे बैन और भाईयों कठील होता है चुनाओ के दौरान एक प्रत्यासी घर-घर नहीं जा सकता गाँगाँ नहीं जा सकता चुनाओ के बाद आप दोडाईए लेकिन चुनाओ तक आप सब को मोदी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मा बन करके स्वयम घर-घर जाना पड़ेगा जाएंगे? सबी लोग जाएंगे? सबी लोग सहमत है ना? कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे? बैन और भाईयों मा लक्सिमी के कारणे दिकास होता है और दिकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना? सहमत है ना? तो रागो लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे? सबी लोग सहमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीसदी से दिक मद्दान करा देंगे सेमत हैं सेमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी रागो लगनपाल सर्मा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री से योगेंद्र पाद्ध्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग्प्रिय विधायक से ब्रदेश सिंग्जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी सि जस्वंत सेनी जी, भारती जनता पाल्टी के लोगसभाज सहरनपूर छेत्र के प्रत्यासी, सि रागहो लखनपाल सर्मा जी, छेत्रियो पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी, छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी, जिला प्रभारी दीके सर्मा जी, आज केस कारिक्रम में पस्तित, चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी, चौदरी राजपाल जी, बलाक परमुक गण विजय त्यागी जी, सीमती चान्नी राणा जी, प्रणोर चौदरी जी, बिजय राणा जी, अर्विंद राणा जी, बिनोत कुमार जी, मंज परुपस्तित, भारती जनता पाल्टी के सभी, पदादिकारीगान और भारी संख्या में देवबंद, रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसबाद चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बेनों और भाईयों, आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही, भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माद्यम से, अपने पौरुस और पुरसार्थ और सौर्य के माद्यम से, दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयन्ती है, महारणा सांगा की इस पावन जयन्ती पर उन्ही के सुपुत, भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक, स्वधार्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए, इस असीम भावना के प्रतीक, महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है, बैन और भाईयों, माता बाला सुन्दरी, मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर्जन्पत की इस वीर भूमी को, इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ, महारण सांगा की जेयंती पर भारत माता के इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे, आप सब को मैं कोटी कोटी बधाई भी देता हूँ, बैन और भाईयों, जब महारण प्रताप की बात होती है, महारण सांगा की बात होती है, तो सदेश और स्वाविमान याद आने लगता है, महारण प्रताप उन्हान ने कहा था, हमारी लड़ाई सब्ता की नहीं है, स्वाविमान की है, और स्वाविमान के लड़ाई, उन्हान ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्वान्ता के सामने, राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर के घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं चुकाया और तो और सत्ता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इलकार कर दिया था और बैन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है क्योंकि महाना प्रताप का त्याग और बलदान देश के लिए था धर्म के लिए था सत्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा यह समाज उसके प्रती ऐसे ही कृत किता ग्यापित करेगा जैसे आज महरणा सांगा के प्रतिकर रहा है, महरणा परताप के प्रतिकर रहा है बैन और भाईयों, हम सबने स्वतंत्र भारत में अनीक सरकारी देखी यह 18-वी सरकार कम चुनाओ करने जा रहें 18-वी संसत के माध्यम से और अठारवी लोग सभा का चुनाओं है चौबिस में दौजार चौबिस का जो लोग सभा का चुनाओं चलना है इससे पहले जो भी सरकारे आई मोदी जी के पहले कोई भी सरकारे आई सब ने अपने उसार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पोछना चाहता हूँ मैं पूछना जाता हूं क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण उन लोगों ने किया ठाक्या क्या भी कर पाते क्या राम का नाम उस समय तो उस सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कांग्रेस ने एफिडेविट ताखिल किया था ना सुप्रेम कोट में कि राम तो हो यहीं नहीं और याद रखना हर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर ला था एक काल ने में आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाएं हैं हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बैन और भाईयों यह चुनाओ भी दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिन्म बिन्म करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ऊचा रहे तेड़ा बैबह मरहे-माँ हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्प्रेश्ट भारत के भाव को से ओत्परोद भारती जन्ता-पार्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं एक करफ अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं मैं मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माथ्या के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरी को रौदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दोसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अत्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जुके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं देखाना आपने डंगा कैसे होता भूल गए पत्थरबाजी भूल गए नित चोड़ी बात को लेकि पत्थरबाजी होने लगती थी काथकों कि पहले परवोर्वार कोई आता था और खास्थावेशं कोई भी परवोर्वार आता था ओली दिपावली चन्माश्थीमी सिंव्रात्री लुए रखशावन्धन कोई भी परवर्व भवोर्वार आता था झ complaints right happy प्रसासन भी उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाड हो करके लोग खत्रे में होए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये ना रहेगा बास न बजेगी बास भी सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया पहनो और भाईयो लोग इसी लिए कहने के आप फरक में सूस करिए ये जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रौधने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राष्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान राष्टिय सम्मान के सामने तु हमारा राज्ट आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देसाला धर्म, यहीं हमारा राष्ट धर्म है यह उसकी इना सब्सक्षा रहेगा, तो हम भी उसकी अपनप είναι जाएंगे वह जायेंगे लेका किसी को गलत पहिंए कि हम राष्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्षित हो जाएंगे नहीं वह सुरक्षित रहे पाईगा और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया हूं ये लोग चाती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ति याद करा रहे हैं जैसे कालने में चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहा तरे आप तो बजरंगी ह पैचानिये इन लोगों को बल और बुद्धी से आप अपार है जनता को जनार्दन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हरुमान चालिसा मैं पढ़ते हैं न बल बुद्धी बिद्ध्या देव मोही हरे हो कलेस विकार ये जातिवाद का कलेस हर डालिए ये छेप्रवाद का कलेस हर डालिए ये संप्रदाइवाद और तुष्टी करन के कलेस को हर डालिए और अपना जनार्दन सुरूप दिखा करके वही बोलिये जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा 370 को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिनोंने तीन तलाकी कोपरथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे वैंन और वायों यहाद कारे हमें करना होगा और इसके लिए है हमारा भारत्य समाज, कृतक्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाईत अये, मोडी जी के नेत्रतर कमेकारे हुआए, तो ये अश्र होता है, हम भी कृतक्षक ग्यापित करेंगे. मोडी जी को समर्थन करेंगे और आखिर सतर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राप हुआ साथ वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सपने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वो कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पारा था इसलिए इस कार्य को ही रोक दिया गया आसपाप का हाईवे बन गया न और बनाए नहीं अभी इस साल के अंत तक सारणपुर से दिल्ल कि दूरी मात्र दो घंटे में फोरी होने वाली है दो घंटे में कौन देरा ये दिकाच का कारव ये देवबंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठकाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेके फट्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहरनपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्माओर होना था या पस्सिम का कासी बनना था उसको आपने मजहवी जनून काड़ा बना दिया अराजक्ता फैलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फट्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फट्वे से तैह होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्ज्यानिक टै करेंगे या कोई फट्वा टै करेगा लेकिन बहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजक्ता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेल्वे की बहतर कनेक्टिविटी हो विश्व इद्याले बने इस सभी आईवे भी बने सारण प्रको स्मार्ट सिटी के रूप में इपिक्सित किया जा रहा है और यहीं नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इन्रस्टी का निर्मान भी हम यहां लोग आएंगे बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोटसान नहीं था आज पीएम विश्व कर्मा और वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट योजना के माद्जम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का अभी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वही जाएगा जहां उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्षा पर खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीति के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेनों और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बागी जो बचे हुए हैं स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए हैं आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तगवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने काफली कोफले बंद होने चेहें होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांथ कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांथ तो जिनकी गर्मी सांथ हो चुकी है उनको ये जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो ये रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों लोगा चीना हराम करेंगे बेटी और व्यापारी की स्रक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए कि ना भाइया बहुत देख लिया है इस्वर ने हर सार व्यक्ति तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है का ये भाइया देखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुस रहें इस्वर ये सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर व्यक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भाई एक बा और राम के नाम पर कुछ हो जाए और बेन और वायों बोल दीजे इसको कि भाई देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम 500 वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्स की फीडियां जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी फीडि सवभग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाए गया एक ही जवाब है सारे प्रस्णों का एक ही जवाब है जातिवात का भरष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एक ही जवाब है कहिए वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बाबजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्य प्रापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराजमान करा दिया कि बैन और भाईयों उसका पूर्णय भी आपको प्राप्त होगा मैं जाता हूँ, आपने सब ने, अयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है, वरपूर योगदान दिया है उसी के कारण अयोध्या में भकवान राम का भब्य वंदिर बन्दा है, कितने लोग अयोध्या गए हैं? बागे लोग जाएए ब्रजेस को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सब को दर्शन करा के लाओं अब आप आयोध्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की आयोध्या त्रेता युक का याद अस्मन हो जाएग आपको ऐसे ही सदक बना दिया युद्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो युद्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं हमारे राम लिला की जो को और आज तो हम आत्मा साखंबरी के धाम को भी और यह बिजेश सिंग्ग तो अपने यहां पर बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा परताप की भबे प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दे रहे थे कांग्रेस सपा बसपा के लोग बीस वर्स से प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भबे प्रतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपतिय अर्जित की गई कब जा करके आपने संपतिक खाली करवाई और गरीबों के मख़़गों ने घर इसा अभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवाज बनेंगे जिसपे और मैंनों भाईयों गया वहाँ पे मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हातों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सूपी वहाँ दे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनैतिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या आरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले हैं और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सूंपे जाने है उसले बैनों बायों मैं आया हूँ अकूत सम्भावनावला जो साहरनपुर था हस्त सिल्पक और कारीगर के लिए अपने उपजाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और साहरनपुर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था आज साहरनपुर स्माड सिती बंदा है आज साहरनपुर में अपनी विवस्ता है आज साहरनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल लाओ मैं एक मुख्य मंद्री ऐसा हो जो सारणपुर में साथ वर्स में इतनी बार आगया है जितना साथ वर्स में सभी मुख्य मंद्री मिल करकी ने आया हूंगे आगे हैं न मैं इतनी बार, मैं दो बार-बार आता हूँ, सारन पुर आता हूँ, हर जिले में जाता हूँ, कोई उसमें रोक तोक नहीं है, बेजे जग जाता हूँ, समस्याओं को जमीन से देखता हूँ, जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी समस्या अगरे दिन समाधान और मोदी जी ने तस वरसे में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूख से मरते थे 14 के पहले 14 के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्तन आया 14 के बाद आप देख रहे होंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगात मोदी जी के द्वारा 60 करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांच लाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गर जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं ततकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिज़वा देता हूँ 50 करोड गरीबों के जंदने का हूँ कांग्रेस के लोग तो सब रस्टाचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समापत हो गया दैनों वाईयों 12 क्रोड गरीबों के सोचाले बन गए 12 क्रोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रदानमंत्री किसान संभानी जी का लाम मिल गिया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गिया दस करोड गरीब मेलाओं को जुला युजना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का चेहरा देख करके नहीं जाती अमत और मजब देख करके नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ होगा क्योंकि ये हमारा प्रंपरा हमारी संस्कृत ये हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अगिकार किया हूँ और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ यह जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की जो कवैत प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट राष्टवाद या जातिवाद तुस्ट्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भस्ता चार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वयो आप सब राष्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर कि हम लोग आये हैं इन सब को नित्रत तो देते हैं मोदी जी मोधी जी के नित्रत्व में सारनपुर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिये जंता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उतारा है रागो और लखन पाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग हैं सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारनपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जाता अच्छा है और मैं आज इसलिए आपसे कहने के लिए आया हूँ और कारे कर सकते हैं सारनपुर के विकास में यहां के बिधायकों के साथ मिल करके कारे करनी के एक ज़जबा है उस ज़जबे के साथ आज हूँ आपके बीच मेहा पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे वैनोर वाईों कठील होता है चुनाओं के दोरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता गाँ गाँ नहीं जा सकता चुनाओं के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चुनाओं तक आप सब को मोधी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सहमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयों मा लक्सिमी के करणे विकास होता है और विकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सहमत है ना तो रागव लखन पाजी को कमल के फूल पर 19 तारीक को चुनाव जिताएंगे सभी लोग सहमत है लेकिन तब ही संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में 50-20 से दिक मद्दान करा देंगे सहमत है सहमत है जाएंगे तो फिर आप सभी लागव लखन पाज सर्मा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री स्योगेंदर उपाद्ध्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगे लोग्प्रिय विधायक से ब्रदेश सिंग जे प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगे से जस्वंत सेने जे भारती जन्ता पार्टी के लोगसभाज सहरनपूर छेत्र के प्रत्यासे शिरागहो लखनपाल सर्मा जे छेत्रियो पाध्यक्स हरेंदर जाटो जे छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जे जिला प्रभारी दीके सर्मा जे आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जे चौदरी राजपाल जी बलाक परमुक गण विजय त्यागी जे सीमती चान्नी राणा जी प्रणोर चौदरी जे बिजय राणा जे अर्विंद राणा जी बिनोत कुमार जे मंच परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदादिकारीगान और भारी संख्या में देवबन रामपूर मनिहारन और गंगो विदान सभा चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिती के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माद्यम से अपने पौरुस और पुरसार्त और सौरे के माद्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महाराणा सांगा की पावन जयंती है महारणा सांगा की इस पावन जयंती पर उन्ही के सुपुत भारत के अंदर स्वधेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रती महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुंदरी, मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में βसावा साहरनपुर जन्पत की इस वीर भूमि को इस उरवरा भूमि को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ मारना सांगा की जयन्ति पर भारत माता के इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को में कोट कोटी बढ़ाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारणा प्रताप की बात होती है महारणा सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारणा प्रताप पना ने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिमान के लड़ाई अना ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रानता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रुप में अगबर जाना जाता था अगबर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अगबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इनकार कर दिया था और वेनोर भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है इसलिए इसमर्ण करता है क्योंकि महारणा प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था, धर्म के लिए था, सत्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा, यह समाज उसके प्रति ऐसे ही कृत्त किता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है, महारणा परताप के प्रति कर रहा है, बैन और भाईयों, हम सब ने स्वतंत्र भारत में अनिक सरकारी देखी, यह अठारवी सरकार का हम चुनाओ करने जा रहे हैं अठारवी संसत के माध्यम से, और अठारवी लोगसभा का चुनाओ है, चौबिस में दौजार चौबिस का जो लोगसभा का चुनाओ चलना है, इससे पहले जो भी सरकारे आई, मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आई, सबने अपने सरकार काम किया होगा, ठीक बात है, लेकिन मैं पूछना चाता हूँ, मैं पूछना चाता हूँ, क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण, उन लोगों ने किया था क्या, क्या भी कर पाते हैं क्या, राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं, कहते थे ना, कॉंग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में, कि राम तो हुए ही नहीं, और याद रखना, हर्माण जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गए थे, तो कालने भी भी राम नाम का जब कर रा था, एक कालने में आएंगे, राम नाम का जब करेंगे, बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे, लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा, जो राम को लहाए हैं, हम उसको लहाएंगे, सैमत है ना, सैमत है ना, बैन और भायों यह चुनाव भी दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है, एक तरफ जातिवाद के लोग हैं, दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं, एक तरफ सामाजिक ताने पाने को छिन्म बिन्म करने वाले, पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं, दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे, तेरा बैवह अमर रहे मा, हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ, एक भारत स्रेश्ट भारत के भाव के से ओत्परोथ, भारती जन्ता पायल्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं, एक तरफ अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं, मैं मेरा प्रिवार, मेरी जाती और जब सत्ता बनती है, तो सत्ता को माफिया के हवाले गिर्वी करके, सामाने नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है, बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा को खत्रे में डाल दी जाती है, गवत तसकरों को सरयाम आश्था के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है, और दोसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अप्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जुके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं देखाना आपने दंगा कैसे होता भूल गया पथर बाजी भी भूल गया निर्चोड़ी बात को लेकि पथर बाजी होने लगती थी पहले परवर प्यवहार कोई आता था और खासटार पर पस्रिमी उत्तर प्रदेश में कोई भी परवर प्यवहार आता था ओली, दिपावली, चन्मास्तिमी, सिवरात्री, रक्सावन्दन, कोई भी परवर्ते हुआ राता था, कर्फ्यू लग जाता था, प्रसासन भी उनका साथ देता था, अब कर्फ्यू नहीं, अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है, कोई रोक तोक नह माई की हमने उतार दिये, ना रहेगा बास ना बजेगी बास हुरी, सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया, बैनोर भाईयों, लोग इसी लिए कहने, आप फरक महसूस करिए, यह जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए, विस्वास मत करिए, कभी विस्वा विस्वास मत करिए, क्योंकि जिन लोगों ने स्वाबिमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है, वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते, कभी राश्तिय स्वाबिमान को आगे नहीं बढ़ा सकते, और मैं इस बात को कह सकता हूं, हमारा ब्यक्तिकत सम्मान, राश् रास्तिय सम्मान वित्साविमैंंग पर trim अविए धर्र के साविमैंगे हमारा राश्ट इसके पीछे आगे द्वाजाएंगे झाल है हमारा आध्रम है यह अदिन्हार रास्त 4 यह अगर सुरकशित रहे घर गलनो मैं सुरकशित रहे को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रहाएंगा और इसीले में आपसे कहले के लिए आया हूँ है ये लोग चासी के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं सब्सक्रा रामध की चौपाई के मार्ध्यां से पहकाने का काम कर रहे हैं, ये तो फिर से त्रेता युक्ती याद करा रहे हैं, जैसे कालने मी चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहे हैं, आप तो बजरंगी हैं, पैचानिये इन लोगों को, बन और बुद्धि से आप अभार हैं, जनता को जनारदन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हनुमान चालिसा मैं पढ़ते हैं ना बल बुधि बिद्ध्या देव मोही हरें कलेश विकार जातिवाद का कलेश हर डालिए एक छेत्रवाद का कलेश हर डालिए एस संप्रदाइवाद और तुष्ट्री करन के कलेश को हर डालिए और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा 370 को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकी को प्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयों यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए हमारा भारत की समाज क्रतग्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाइत्व हैं मोदी जी के नेत्रत में कारे हुआ हैं तो यह उसर होता है हम भी क्रतग्यता ग्यापित करेंगे मोदी जी को समर्थन करेंगे और आकिर सत्तर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राप को हुआ साट वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सपने सासन किया साहरनपूर को दिया क्या साहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वो कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पा रहा था इसलिए इस कार्य को ही रोक दिया गया आस्पाप का हाईवे बन गया ना और बनाई नहीं अभी इस साल के अंत तक सारणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में फोरी होने वाली है दो घंटे में कौन देरा ये दिकाच का कार्य ये देव बंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देव बंद को मज़वी जनून का अठकाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था अर्य जिस सहरानपुर को सिख्सा किए एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिरमावर होना था या पस्थिम का कासी बना था उसको आपने मजभी जनून काड़ड़ा बना दिया अराजकता भिलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी क ज्यानिक टे करेंगे या कोई फत्वा टे करेगा लेकिन वहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्तार राजक्ता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेल्वे की बहतर कनेक्टिविटी ओ विश्व इद्याले बने हमारी सरकाराई इस सवी आईवे भी बने सार अनप्र को स्मार्ट सिटी के रूप में इपिक्सित किया जा रहा है और यहीं नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इन्वस्ती का निर्म कि हम लोग आएंगे कि बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था आज पीएम विश्व कर्मा और वन डिस्टिक वन प्रोड़क्त योजना के माद्जम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहुने दाम पर बेज करके वाले कर दिया जाता था हमने का आवी नहीं माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को कि प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वहीं जाएगा जहां उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्षा पे खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीति के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेनो और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बागी जो बचे हुए है स्वयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है अब देख रहे होंगे न बड़े-बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तगवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने काफली कोफले बंद होने चेहें होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांत कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांत तो जिनकी गर्मी सांत हो चुकी है उनको ये जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो ये रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों क चीना हराम करेंगे बेटी और व्यापारी की स्रक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए किना भाइया बहुत देख लिया है इस्वर ने हर सार व्यक्ति तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है का यह भाइया देखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुश रहें इस्वर यह सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर व्यक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भाई एक ब जो इच्छा थी जो काम 500 वर्सों में हमारे पूर्वजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्स की फीडियां जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी फीडी सवभग्य साली है और उसको एकी जवाब दीजिए और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएंगे एकी जवाब है सारे प्रस्नों का एकी जवाब है जातिवाद का भरष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एकी जवाब है कईए वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपने पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराजमान कराती है भैनुर भाईयों उसका पूर्णयभी आपको प्राप्त होगा मैं जानता हूं आपने सब ने व्यॉद्या में राम मंदिर के लिए अपना योगदान दिया है वर्पूर योगदान दिया है उसी के कारण अयुद्ध्या में भक्वान राम का भब्य मंदिर बंदा है कितने लोग अयुद्ध्या गए है बागे लोग जाएए ब्रजेश को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओ के बाद एक प्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सब को दर्शन करा के लोग जाएंगे अब आप अयुद्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की एयुद्या त्रेता युक्ता याद अस्मन हो जाएगा आपको ऐसे ही सलग बना दी है योध्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो योध्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं हमारे राम लिला की जो भूमी है और आज तो हम मा साकंबरी के धाम को भी और ये बिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा प्रताप की भब्बे प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दो रहे थे कॉंग्रेस सपा बसपा के लोग 20 वर्षिस प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भब्बे प्रतिमा है अब ता और रास्ति महापुरसों के भी प्रतिमा को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए खम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भर पर थे उन माफियां की संपत्थि को इसलिए जब्द करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एख बहुत बड़ा माफिया था उस माफिया था यूपी कायद उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी संपत्ती अर्चित की गई बड़ी संपत्ती अर्चित की गई कब जा करके हमने संपत्ति खाली करवाई और गरीबों के मंख लोगों ने गहरे साबी क्या कर रहा है मैंने का मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवास बनेंगे जिस पर और वैनों वह गयाँ पर मकान बनाए गए हाराइज बिल्डिंग बनाए गए और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवास की चाभी मैंने स कि ऌगी जीरो टानलेंς की नीटी के तहत उन सभी संपत्रियों को हम फिर से कब्जे में ले चुके हैं या लेने वाले हैं और भिर गरीमों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने भेज़ने हैं और गरीमों को फिर मकान सौंपे जाने है उस gece और इसलिए बैनों बाईयों मैं आया हूँ अकूद सम्भावना वाला जो साहरनपुर था हस्त सिल्प को और कारीगर के लिए अपने उपजाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और साहरनपुर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था आज साहरनपुर स्मार्ड सिती बनदा है आज साहरनपुर में अपनी विवस्ता है आज साहरनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल लाओ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सारनपुर में साथ वर्स में इतनी बार आगया है जितना साथ वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिल करके नहीं आया होंगे आगे हैं न मैं इतनी बार, मैं दो बार-बार आता हूँ, सारन पुर आता हूँ, हर जिले में जाता हूँ, कोई उसमें रोक तोक नहीं है, बेजे जग जाता हूँ, समस्याओं को जमीन से देखता हूँ, जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हो आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी समस्या अगले दिन समाधान और मोदी जी ने दस वरसे में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूख से मरते थे 14 के पहले 14 के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्तन आया 14 के बाद आप देख रहे होंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगात मोदी जी के द्वारा 60 करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांचलाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गर जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या आउ सकता है मैं ततकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ 50 करोड गरीबों के जंधने कौन कांग्रेस के लोग तो सब रस्टाचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से 100 रुपया आपके लिए आना है वो 100 के 100 रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समाप को हो गया तैनों और भाईयों 12 करोड गरीबों के सोचाले बन गए 12 करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्भानी जी का लाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया कि दस करोड गरीब मेलाओं को जलायोजना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का चेहरा देखकर के नहीं जाती, अमत और मज़ब देखकर के नहीं सब का साथ और सब के अविकास के भाओ के साथ हुआ क्योंकि यह हमारा प्रंपरह हमारी संस्कृत, हमारी सबस् Usually यह हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अगिकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ यह जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की जो कवैत प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्स्ट या फेमली फर्स्ट राष्टवाद या जातिवाद तुस्त्री करण या फिर सबका साथ और सबका विकास भस्ता चार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वयो आप सब राष्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर के हम लोग आये हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारन पुर में फिर से एक कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिये जनता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उतारा है रागो लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग है सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जात अच्छा है और मैं आज इसलिए आप से कहने के लिए आया हूँ वा कारे कर सकते हैं सारणपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जजबा है उस जजबे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरे आप सबसे अपील होगे बैन और वाईयों कठील होता है चनाओ के दोरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता गांगाओ नहीं जा सकता चनाओ के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चनाओ तक आप सब को मोधी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्माप करके स्वयं घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग सेमत हैं ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयों माल लक्सिमी के करण दिकास होता है और दिकास के लिए माल लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सेमत है ना तो रागव लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाव जिताएंगे सभी लोग सेमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीजबी से दिक मद्दान करा देंगे सहमत हैं सहमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी लागव लखन पाल सरमा के समरतन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री स्योगेंद रुपाद भ्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगे लोग प्रिय विधायाग से ब्रदेश सिंग जे प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी जस्वंत सेनी जे भारती जनता पाल्टी के लोग सभा सहरन पूर छेत्र के प्रत्यासी सिरागहो लखनपाल सर्मा जे छेत्रियो पाद्यक्स हरिंदर जाटो जे छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जे जिला प्रभारी डीके सर्मा जे आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिनगर्ग जे चौदरी राजपाल जी बलाक परमुक गण बिजय त्यागी जे सीमती चान्नी राणा जी प्रणोर चौदरी जे बिजय राणा जे अर्विंद राणा जी बिनोत कुमार जे मंच परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदादिकारीगान और भारी संख्या में देवबंद रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसवाद चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पौरुस और पुरसार्थ और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयनती है महारणा सांगा की पावन जयनती पर उन्ही के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रती महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुंदरी, मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर्जन्पत की इस बीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ मारणा सांगा की जयन्ती पर भारत माता की इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को में कोट कोटी बढ़ाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारणा प्रताप की बात होती है महारणा सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारणा प्रताप पना ने कहा था हमारी लड़ाई सब्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिमान के लड़ाई अना ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इनकार कर दिया था और वेन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है इसलिए इसमर्ण करता है क्योंकि महारणा प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था, धर्म के लिए था, सत्ता के लिए नहीं था ये देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा, ये समाज उसके प्रति ऐसे ही कृत्त किता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है, महारणा परताप के प्रति कर रहा है, बैन और भाईयों, हम सब ने स्वतंत्र भारत में अनिक सरकारी देखी, यह अठारवी सरकार का हम चुनाओ करने जा रहे हैं अठारवी संसत के माध्यम से, और अठारवी लोगसभा का चुनाओ है, चौबिस में दौजार चौबिस का जो लोगसभा का चुनाओ चलना है, इससे पहले जो भी सरकारे आई, मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आई, सबने अपने सरकार काम किया होगा, ठीक बात है, लेकिन मैं पूछना चाता हूँ, मैं पूछना चाता हूँ, क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण, उन लोगों ने किया था क्या, क्या भी कर पाते हैं क्या, राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं, कहते थे ना, कॉंग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में, कि राम तो हुए ही नहीं, और याद रखना, हर्माण जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गए थे, तो कालने भी भी राम नाम का जब कर रा था, एक कालने में आएंगे, राम नाम का जब करेंगे, बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे, लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा, जो राम को लहाए हैं, हम उसको लहाएंगे, सैमत है ना, सैमत है ना, बैन और भायों यह चुनाव भी दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है, एक तरफ जातिवाद के लोग हैं, दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं, एक तरफ सामाजिक ताने पाने को छिन्मे बिन्मे करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं, दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा बैवह अमर रहे माँ, हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ, एक भारत स्रेश्ट भारत के भाव के से ओत्परोथ, भारती जन्ता पायल्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं, एक तरफ अपने परिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं, मैं मेरा परिवार, मेरी जाती और जब सत्ता बनती है, तो सत्ता को माफिया के हवाले गिर्वी करके, सामाने नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है, बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा को खत्रे में डाल दी जाती है, गौत तसकरों को सरयाम आश्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है, और दोसरी तरह आपने पिछले दस वर्स में देश के अंदर और पिछले साथ वर्स में अप्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है, आपने देखा है सरकार कैसे चलती है, बिना जोके, बिना रोके, बिना डिके, आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं, देखाना आपने, दंगा कैसे होता भूल गए, पत्थरबाजी भी भूल गए, निर्चोड़ी बात को लेकि पत्थरबाजी होने लगती थी, पहले परवोर प्यवार कोई आता था, और खास्तोरबर पस्सिम्य उत्रब्रदेश में कोई भी परवर्त्यवार आता था, ओली, दिपावली, चन्मास्तिमी, सिवरात्री, रक्सावन्दन, कोई भी परवर्ते हुआ राता था, कर्फ्यू लग जाता था, प्रसासन भी उनका साथ देता था, अब कर्फ्यू नहीं, अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है, कोई रोक तोक नह माई की हमने उतार दिये, ना रहेगा बास ना बजेगी बास हुए, सारा बिवादी समात्र कर दिया गया, पहनो और भाईयों, लोग इसी लिए कहने, आप फरक मेसूस करिए, यह जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए, विस्वास मत करिए, कभी विस्व विस्वास मत करिए, क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रौधने का काम किया है, वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते, कभी रास्तिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते, और मैं इस बात को कह सकता हूँ, हमारा अब्यक्तिकत सम्मान, रा हम्हारा व्यक्षिकत स्वभी मान Agrister moreplace मान के सामने की तुच से है हमारा रास्ट मप सब इसके पीछे आगे बढद़ जाएंगे हमारा देश हमारा धर्म槟 मैय यह दर्म है utah ये अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रहे पाएगा और इसलिए मैं आप से कहने के लिए आया हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ति याद करा रहे हैं जैसे कालने में चुप्चाप गुम्रा करने का प्रियास कर रहा तरहें आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बल और बुद्धि से आप अभार हैं जनता को जनार्दन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे अनुमान चाली सामयम पढ़ते हैं न बल बुद्धि विद्ध्या देव मुही हरें हो कलेश बिकार ये जातिवाद का कलेश हर डालिए ये छेट्रवाद का कलेश हर डालिए इस संप्रदाइवाद और तुष्टी करण के क्लेश को हर डालिये और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिये जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा तिन सो सत्तर को समाप्ट किये है हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन कला की कोप्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वायों यहां कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारतिय समाज कृतक्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाइत्व है मोदी जी के नेत्रत्त में कारे हुआ है तो यह उसर होता है हम भी कृत्यकिता क्यापित करेंगे मोदी जी को समर्थन करेंगे और आखिर सत्तर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राथ हुआ साथ वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सपने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कौंटेक्टर था वह कौन्टेक्टर कमिशन नहीं दे पाव रहा था इसलिए इस कारे को ही रोक दिया गया आसपाब आपका हाईवे बन गया न और बनाई नहीं अभी इस साल के अंत तक साहरणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में फोरी होने वाली है कौन देरा ये दिकाच का कारवे ये देवबंद था देवभूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठकाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था अरे जिसे सहारनपुर को सिक्सा कि एक पवित्र केंद्र के रुप में देस के अंदर सिर्मौर होना था या पस्सिम का कासी बना था उसको आपने मजभी जनून काड़ा बना दिया अराजक्ता फेलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैह होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्जानिक तैह करेंगे या कोई फत्वा तैह करेगा लेकिन बहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजक्ता फेलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी ओ बिस्वविद्याले बने अमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सार अनपर को स्मार्ट सीटी के रूप में विक्सित किया जा रहा है और यही नहीं मासाखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इल्वस्ती का निर्माण भी हम यहां पर कर रहे हैं कि सत्र प्रारम हो चुका है चुनाओं के बाद भब्योत घाटन की तयारी के लिए भी हम लोग आएंगे कि बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोटसान नहीं था आज पीम बिष्व कर्मा और योजना के माजम से इने फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पौने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने कहा भी नहीं माफिया नीचे तैक करेंगे से देश की विवस्था को कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्षा पर खत्रा बनेगा तो जीरो टालांस की नीटी के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेन और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बागी जो बचे हुए है स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पर निकल गए है आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तगवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बडली हमने काए काफली कोफले बंद होने चेहिए बही होटर होटर सब बंद करा हो आप और फिर उनकी गर्मी को सांत कर दिया गया एक ही बार में है है हो गया ना कर्मि सांथ तो जिनकी गर्मि सांथ हो चुकी है उनको जाति वावदि संगठन फिर से प्रियास कर रहे है कि पैदा होने देंगे क्या उनको हमाथ पैदा होने दो रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों का चीना हराम करेंगे बेटी और ब्यापारी की स्रक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वज़ाए दो टुक जवाब देने के आओ सकता है, कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए कहना भही आप बहुत देख लिया है इस्वर ने तो यह हर सार व्यक्ति तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है का यह भही आदेखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुस रहे इस्वर यह सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर व्यक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भई एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बहन और वायों बोल दीजे इसको कि भई देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम 500 वर्षों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्ष की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आंकों से देखा है इसलिए हमारी पिड़ी सवभग्य साली प्रस्नों का एक ही जवाब है जातिवात का भ्रष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एक ही जवाब है कई वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो योद्या मेंरामलोगा को दिराच माला कराती है है मैं बैन और भाइयों उसका पूर्णय इन अभी आपको मैं जाता हूँ आपने सबने योद्यामे राम मंदिर के लिए अपना योगदान दिया है वर पूर योगदान दिया है उसी के कारण अयुद्ध्या में भक्वान राम का भव्य मंदिर बंदा है कितने लोग अयुद्ध्या गए है बागे लोग जाईए ब्रजेश को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सबकर दर्शन कराके लोग अब आप आयुद्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की अयुद्या त्रेता युक का याद अस्मन हो जाएगा आपको ऐसे ही सलक बना दी है युद्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतराया हो युद्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं हमारे राम लिला की जो भूमी है क्य को नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आत्मा स्वाकंबरी के धाम को भी और यह ब्रजेश चिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करन के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी सपा बस्पा के लोग 20 वर्षे उस प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भब्वे प्रतिमा है अब ता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमा को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए समकेते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की संपत्व को इसलिए जप्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे एक बहुत बड़ा माफिया था, बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक, उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी संपत्ती अर्चित की गई, बड़ी संपत्ती अर्चित की गई, कब जा करके, अमने संपतिक खाली करवाई और गरीबों के मख्ड़ूगों ने कहा रहे इसा अभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवाज बनेंगे जिसपे और मैंनों भाईयों गया वहाँ पे मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गए और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाबी मैंने सौपी वादे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनैतिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या अरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले हैं और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मकान सौपे जाने हैं उसमें और इसलिए बेइन वबायों मैं आया हूँ अकूत संभावना वाला जो साहरनपूर था हस्त सिल्पक और कारीगर के लिए अपनी उपजाओ किर्सी के लिए यहां के नोजवानों के हुनरबंद नोजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और सहरनपूर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था आज सहरनपूर स्मार्ड सिती बनदा है आज सहरनपूर में अपनी विवस्ता है आज सहरनपूर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ला हूँ मैं एक मुख्य मंत्री ऐसा हो जो सारण्पुर मैं 7 वरस में इतनी बार आगया है जितना 60 वरस में सबी मुख्य मंत्री मिलकर की नहीं आए होँगे आगे हैं न मैं इतनी बार, मैं दो बार-बार आता हूँ, सारन पुर आता हूँ, हर जिले में जाता हूँ, कोई उसमें रोक तोक नहीं है, बेजे जग जाता हूँ, समस्याओं को जमीन से देखता हूँ, जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी समस्या अगले दिन समाधान और मोदी जी ने दस वरसे में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूख से मरते थे 14 के पहले 14 के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्तन आया 14 के बाद आप देख रहे होंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगात मोदी जी के द्वारा 60 करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांचलाग रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गर जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं ततकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिज़वा देता हूँ 50 करोड गरीबों के जंधने कौन कॉंग्रेस के लोग तो सब रस्टाचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिशन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से 100 रुपया आपके लिए आना है वो 100 के 100 रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समाप को हो गया सेन और बाइओं 12 करोड़ गरीबों के सोचाले बन गए 12 करोड़ अन्दाटा किसानों के ख़र में किसानों को पुर्दान वंतरी किसान सम्माणी जी का लाम मिल गिया चार करोड़ गरीबों के लिए मक्तान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिज्ली का उज्यारा आ गया 10 करोड गरीब मेलाओं को जला योजना का कनेक्सन मिल गया अए सब काम किसीקा चेहरा देखकर की नहीं जाती अमत और मजभ देखकर की नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि ये हमारा प्रंप्रा हमारी संस्कृत ये हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अगिकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ये जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की जो कवयत प्रारम हुई है ये वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट राष्टवाद या जातिवाद तुस्ट्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भरस्टाचार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वयो आप सब राष्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर के इन लोग आए हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारन पुर में फिर से एक कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिये जंता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उतारा है रागो लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग है सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जात अच्छा है और मैं आज इसलिए आपसे कहने के लिए आया हूँ वा कारे कर सकते हैं सारणपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक ज़जबा है उस ज़जबे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरे आप सबसे अपील होगे वैनो और भाईयों कठील होता है चनाओ के दोरान एक प्रत्यासी घर-घर नहीं जा सकता गाँगाँ नहीं जा सकता चनाओ के बाद आप दोडाईए लेकिन चनाओ तक आप सब को मोदी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर-घर जाना पड़ेगा जाएंगे? सबी लोग जाएंगे? सबी लोग सहमत है ना? कमल चनाचिन खिलाने का काम करेंगे? बैन और भाईयों माल लक्सिमी के करणे दिकास होता है और दिकास के लिए माल लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना? सहमत है ना? तो रागो लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे? सबी लोग सहमत है लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीज़ी से दिक मद्दान करा देंगे सेमत हैं सेमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी रागो लगनपाद सर्मा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री कि श्योगेंद्रुपाद भ्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायक से ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी से जस्वंत सेनी जी भारती जनता पार्टी के लोग सभा सहरन पूर्छेत्र के प्रत्यासे सिरागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रिय पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी चेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी डीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाग परमुक गण विजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणार चौदरी जी बिजय राणा जी अर्विंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंच परपस्तित भारती जनतापाल्टी के सभी पदादिकारीगान और भारी संख्या में देवबंद रामपूर मनिहारन और गंगो विदान सबाद चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिती के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माद्यम से अपने पौरुस और पुरसार्त और सौर्य के माद्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयंती है माहरणा सांगा की इस पावन जयंती पर उनी के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रती महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुंदरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस बीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ मारणा सांगा की जेयंती पर भारत माता की इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे आप सबको में कोट कोट बधाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारणा प्रताप की बात होती है महारणा सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारणा प्रताप पनाने कहा था हमारी लडाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिमान के लडाई अना ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उना ने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासक ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को ना कोच्चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेस और स्वविमान के विपरीत स्वधर्म के विपरीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना परताप ने बैठने से लिकार कर दिया था और बैन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर ये देश महाणा प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है इसलिए श्मर्ण करता है क्योंकि महाणा प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था धर्म के लिए था सक्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा यह समाज उसके प्रति ऐसे ही कृतकिता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है महारणा प्रताप के प्रति कर रहा है बैन और भाईयों हम सबने स्वतंत्र भारत में अनेक सरकारी देखी यह 18 सरकार कम चुनाओ करने जा रहे है 18 संसत के माध्यम से और 18 लोगसभा का चुनाओ है 24 में 2024 का जो लोगसभा का चुनाओ चलना है इससे पहले जो भी सरकारे आई मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आई सब ने अपने उसार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ मैं पूछना चाहता हूँ क्या आयोध्या में राम मंदिर का निर्मान उन लोगों ने किया था क्या क्या भी कर पाते क्या राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कॉंग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में कि राम तो हुए ही नहीं और याद रखना हर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो कालने भी भी राम नाम का जब कर रहा था एक कालने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाएं है हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बेन और भाईयों ये चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत सबस्त है एक तरफ जातिवाद के लोग है दोसरी तरफ राष्ट बाद के लोग है एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिन्म बिन्म करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग है दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा बैभाव मर रहे माँ हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेष्क भारत के भावक से ओद्परोत भारती जंता पाल्टी मोदी जी के नित्रत्व में है एक तरफ अपने परिवार तक सीमित रहने वाले लोग है मैं मेरा परिवार मेरी जाती और जब सत्ता बंती है तो सत्ता को 여기에 हवाले गिर्वी करके सामाने नागरिक को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरेयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दोसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अप्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जोके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए है देखा ना आपने दंगा कैसे होता भूल गए पथरवाजी भूल गए है निर्थोड़ी बाद को लेकि पथरवाजी होने लगती थी पहले परवहर प्यवहार कोई आता था और खास्पर पर पस्यमी उत्तर ब्रदेश में कोई भी परवहर प्यवहार आता था ओली, दिपावली, चन्मास्तिमी, सिवरात्री, रक्सावन्दन, कोई भी परवरते हुआ राता था, कर्फ्यू लग जाता था, प्रसासन भी उनका साथ देता था, अब कर्फ्यू नहीं, अब तो धोम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है, कोई रोक तोक नहीं है, पहले जहां से चिलाठ हो करके, लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे, वे सब माई की हमने उतार दिये, न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी, सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया, पहनोर भाईयों, लोग इसी लिए कहने, आप फरक मे रहसूस करिए, यह जो काल नेमी के नाम पर आएंगे ना विस्वास मत करिए, विस्वास मत करिए, कभी विस्वास मत करिए, क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोंदने का काम किया है, वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते, कभी रास्तिये और मैं इस बात को कह सकता हूँ, हमारा ब्यक्तिकत सम्मान, रास्तिय सम्मान के सामने तुच्छ है, हमारा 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 रास्तिय सम्मान के सामने आएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम राष्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वह सुरक्सित रह पाएगा और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ये लोग चाती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ति याद करा रहे हैं जैसे काल नेमी चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहा तरे आप तो बजरंगी ह पैचानिये इन लोगों को बल और बुद्धी से आप अपार हैं जनता को जनारदन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका अवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हरुमान चाली सामायम पढ़ते हैं न बल बुद्धी बिद्ध्या देवो मोही हरहों कलेश बिकार ये जातिवाद का कलेश हर डालिए एप छेप्रवाद का कलेश हर डालिए एस संप्रदाएवाद और तुष्ट्भी करन के कलेश को हर डालिए और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा तिन सो सत्तर को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकी को प्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयो यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारत की समाज क्रतक्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाईत तो है मोदी जी के नेत्रत में कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रतक्यता ग्यापित करेंगे मोदी जी को समर्थन करेंगे सप्तर वर्षों तक सब को सासन करने का उत्सर प्रापन को सपा पसपा सब ने सासन किया कि सहरणपूर को दिया किया है आई साहर अन पूर्सामली दिल्ली हाईवेवे रोग दिया गया । और रोख क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वह कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पारा था इसलिए इस कारे को ही रोग दिया गया आस्वाप का हाईवे बन गया ना और बनाई नहीं अभी इस साल के अंत तक साहरणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में थोरी होने वाली है कौन देरा ये दिकाच का कारे ये देवबंद था देवभूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठकाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहरणपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंदर के रुप में देश के अंदर सिर्मौर होना था या पस्सिम का कासी बनना था उसको आपने मजहवी जनून काड़ा बना दिया अराजकता पहलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फट्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी यह भी फट्वे से तय होगा अरे यह डॉक्टर और बैग्ज्यानिक तय करेंगे या कोई फट्वा तय करेगा लेकिन वहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी हो विश्वविद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सार अन्पर को स्मार्ड सिटी के रूप में इविक्सित किया जा रहा है और यहीं नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इन्वर्श्टी का निर्माण भी हम यहां पर कर रहे हैं सद्र प्रारम हो चुका है चुना के बाद भब्य उद्गाटन की तैयारी के लिए भी हम लोग आएंगे बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था आज पीएम बिश्व करमा और व्टिस्टिंक वट्रॉडक्ट योशना के माद्जम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पॉने दाम पर बेच करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का आवी नहीं माफिया नीचे तैक करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वही जाएगा जहां उसकी जगे है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा पे खत्रा बनेगा तो जीरो टालांस की नीती के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेनों और वाईयों आप देख रहा होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बाकी जो बचे हुए है स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है आप देख रहे होंगे न बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे हो गया ना गर्मी सांत तो जिनकी गर्मी सांत हो चुकी है उनको जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामा में इसले इनके सामने जुक्ने की वजाए दो टुक्त जभाब देने क्याओ सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मागने के ले हर बहुत देख लिया है इस्वर ने था हर मेनद करता। अपने मेनद के जीवन में क्या इच्छा होती है कि एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बैन और वायों बोल दीजिए इसको कि देखो हमारी जो इच्छा थी जो कान 500 वर्सों में हमारे पूर्वजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्स की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी पिड़ी सवग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजिए और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएंगे एक ही जवाब है सारे प्रस्णों का एक ही जवाब है जातिवात का भ्रष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एक ही जवाब है कई वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताकि प्राप्त होगा मैं जानता हूं आपने सब ने राम मंदिर के लिए अपना योगदान दिया है वर्पूर योगदान दिया है उसी के कारण योध्या में भक्वान राम का भव्य मंदिर बंदा है कितने लोग योध्या गये हैं बागे लोग जाएए ब्रजेश को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओ के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सब को दर्शन करा के लोगा कि अब आप यो सबक बना दी है योध्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो योध्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं है हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों न का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आत्मा स्वाकंबरी के धाम को भी और यह ब्रिजेश सिंग्ग तो अपने यहां पर बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करण के कारें के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा पर्ताब की भुबे परतीमा लगी आश्वारों भी परतीमा लगी है 20 वर्स से लगाने नहीं दो रहे थे कॉंग्रेस सपा बस्पा के लोग 20 वर्स परतीमा को नहीं रगाने दे रहे थे आज देखो क्या भव्वे प्रतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमा को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपति अर्जित की गई कब जा करके हमने संपतिक खाली करवाई और गरीबों के मख़ लोगों ने कहा रहे इस अभी क्या कर रहा है मैंने कहा क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों की आवाज बनेंगे जिसपे और मैंनों भायों गया वहाँ पे मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सोबी वहाँ दे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनेतिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या अरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले हैं और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सौंपे जाने है उसमें और इसलिए बैनों बायों मैं आया हूँ अकूत संभावनावला जो साहरनपुर था हस्त सिल्पक और कारीगर के लिए अपने उपजाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां आज सहरनपुर स्मार्ड सिती बंदा है आज सहरनपुर में अपनी विवस्ता है आज सहरनपुर अपनी नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ला हूँ मैं एक मुख्यमंतरी ऐसा हो जो सहरनपुर में सात वरस में इतनी बार आ गया है जितना साथ वरस में सभी मुख्यमंतरी मिल करके नहीं आया होंगे आगे आनन में इतनी बार, मैं दो बार-बार आता हूं, सारण पुर आता हूं, हर जिले में जाता हूं जी, कोई उसमें रोक तोक नहीं है, बेज़े जग जाता हूं, समस्याओं को जमीन से देखता हूं, जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हो आज आप देख रहा होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी समस्या एक दिल समाधान और मोदी जी ने दस वरसे में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूख से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्तन आया चौदा के बाद आप देख रहे होंगे असी करोड़ लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगात मोदी जी के द्वारा साड़ करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांचलाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गड़ जो भी प्रस्ताव लेकर कि आते हैं कि गरीब बीमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं ततकाल उस गरीब प्रस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिशन खोड़ी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वह सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समाप्त हो गया देन और भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधान वंत्री किसान सम्मानी जी का लाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया दस करोड गरीब मेलाओं को जला युजना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का चेहरा देख करके नहीं जाती अमत और मजभ देख करके नहीं सबका साथ और सबके विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि यह हमारा प्रमपरा हमारी संस्किर्ट ये हमारी सब्भेता ये हमें सिखाती है हमने उसी भाव को आग्यReकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ये जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की कवयत प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट राश्टवाद या जातिवाद तुस्ट्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भस्ता चार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वयो आप सब राश्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर कि हम लोग आये हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोधी जी के नित्रत्व में सारणपुर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिय जंता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उतारा है रागो और लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग हैं सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारनपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जात अच्छा है और मैं आज इसलिए आप से कहने के लिए आया हूं वह कारे कर सकते हैं सारनपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक ज़जबा है उस ज़जबे के साथ आज वह आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे वैनों और भाईयों कठील होता है चुनाओं के दौरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता है गाँ गाँ नहीं जा सकता चुनाओं के बाद आप दोड़ाइये घर अब कि लेकिन चुनाओं तक है आप सब को मोधी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागों लखन पाल सर्मा पन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सहमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयो मा लक्सिमी के करणे दिकास होता है और दिकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सहमत है ना तो रागव लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सभी लोग सेमत हैं लेकिने तब ही संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में 50 फीज़ी से दिक मत्दान करा देंगे सेमत हैं सेमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी रागव लखन पाल सरमा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जन्पत के प्रभारी मंत्री कि सियोगेंदरुपाद्ध्या जी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिये विधायक सि ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्रि मंडल के सयोगी सि जस्वंत सेनी जी भारती जन्ता पाल्टी के लोगसभा सहरन पूर्छेत्र के प्रत्यासे सि रागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी डीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाग परमुक गण विजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणार चौदरी जी विजय राणा जी अरविंद राणा जी विनोत कुमार जी मंज परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदादिकारीगान और भारी संख्या में देवबंद रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसवाद चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बेन और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिती के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पारुस और पुरसार्थ और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयन्ती है महारणा सांगा की इस पावन जयन्ती पर उन्ही के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेश के प्रतीक उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुन्दरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस भीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ महारणा सांगा की जेयंती पर भारत माता की इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोटी कोटी बधाई भी देता हूँ वैन और भाईयों, जब महरणा प्रताप की बात होती है, महरणा सांगा की बात होती है, तो सुदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है. महरणा प्रताब उन्हों ने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिमान के लड़ाई उन्हों ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके खलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अगबर जाना जाता था अगबर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अगबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इनकार कर दिया था और वेन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है इसलिए इसमर्ण करता है क्योंकि महारणा प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था, धर्म के लिए था, सत्ता के लिए नहीं था ये देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा, ये समाज उसके प्रति ऐसे ही कृत्त किता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है, महारणा प्रताप के प्रति कर रहा है, बैन और भाईयों, हम सब ने स्वतंद्र भारत में अनिक सरकारी देखी, यह अठारवी सरकार का हम चुनाओ करने जा रहे हैं अठारवी संसत के माध्यम से, और अठारवी लोग सभा का चुनाओ है, चौबिस में दौजार चौबिस का जो लोग सभा का चुनाओ चलना है, इससे पहले जो भी सरकारे आई, मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आई, सबने अपने सरकार काम किया होगा, ठीक बात है, लेकिन मैं पूछना चाता हूँ, मैं पूछना चाता हूँ, क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्मान उन लोगों ने किया था क्या, क्या भी कर पाते हैं क्या, राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं, कहते थे ना, कॉंग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में, कि राम तो हुए ही नहीं, और याद रखना, हर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे, तो कालने भी भी राम नाम का जब कर रहा था, एक कालने में आएंगे, राम नाम का जब करेंगे, बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे, लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा, जो राम को लहाए हैं, हम उसको लहाएंगे, सैमत है ना, सैमत है ना, बैन और भायों यह चुनाव भी दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है, एक तरफ जातिवाद के लोग हैं, दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं, एक तरफ सामाजिक ताने बाने को छिन्म बिन्म करने वाले, पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं, दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे, तेरा बैवह अमर रहे मा, हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ, एक भारत स्रेश्ट भारत के भाव के से ओत्परोथ, भारती जन्ता पायल्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं, एक तरफ अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं, मैं मेरा प्रिवार, मेरी जाती और जब सत्ता बनती है, तो सत्ता को माफिया के हवाले गिर्वी करके, सामाने नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है, बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा को खत्रे में डाल दी जाती है, गौत तसकरों को सरयाम आश्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है, और दोसरी तरह आपने पिछले दस वर्स में देश के अंदर और पिछले साथ वर्स में अत्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है, आपने देखा है सरकार कैसे चलती है, बिना जोके, बिना रोके, बिना डिके, आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं, देखाना आपने, दंगा कैसे होता भूल गए, पत्थर बाजी भी भूल गए, निर्चोड़ी बात को लेकि पत्थर बाजी होने लगती थी, पहले परवार प्यवार कोई आता था, और खास्तोर पर पस्सिमी उत्तर ब्रदेश में कोई भी परवार प्यवार आता था, जाता था, प्रसासन भी उनका साथ देता था, अब कर्फ्यू ने अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है, कोई रोक तोक नहीं है, पहले जहां से चिलाठ हो करके, लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रो करते थे, वे सब माई की हमने उतार दिये, न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी, सारा बिवादी समाप्तु कर दिया गया, पहनो और भाईयों, लोग इसी लिए कहने के, आप फरक महसूस करिए, यह जो काल लेमी के नाम पर आएंगे न बिस्वास मत करिए, बिस्वास मत करिए, कभी बिस्वास मत करिए, क्योंकि जिन लोगों ने स्वाबिमान और सम्मान को ही रौदने का काम किया है, वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते, कभी राष्टिय स्वाबिमान को आगे नहीं बढ़ा सकते, और मैं इस बात को कह सकता हूँ, हमारा अब्यक्टिकट सम्मान, राष्टिय सम्मान के सामने तुच्छ है, हमारा ब्यक्टिकत स्वाभिमान रास्ट के स्वाभिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्ट आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है ये अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रहे पाएगा और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ ए लोग चाहती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ती याद करा रहे हैं जैसे कालने मी चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहे हैं आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बन और बुद्धी से आप अफार हैं जनता को जनारदन का रूप दिया गया है लोग तंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ जैसे हनुमान चाली सामयम पढ़ते हैं ना बल बुद्धी बिद्ध्या देव मुही हरें कलेस बिकार एजातिवाद का कलेस हर डालिए ए छेत्रबात का कलेस हर डालिए ए शंपरदाएवाद और तुष्टी करण के कलेस को हर डालिए और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा तिन सो सत्तर को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकी कोपरथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयों यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारत की समाज क्रतग्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाईत्व है मोडी जी के नेत्रत में कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रतग्यता ग्यापित करेंगे मोधी जी को समर्थन करेंगे और आखिर सत्तर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राप को हुआ साठ वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सपने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वो कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पा रहा था इसलिए इस कारे को ही रोक दिया गया आस्पाप का हाईवे बन गया ना और बनाए नहीं अभी इस साल के अंत तक साहरणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में फोरी होने वाली है दो घंटे में कौन देरा ये दिकाच का कारवे ये देव बंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देव बंद को मज़वी जनून का अठकाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहारनपुर को सिक्सा के एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मार होना था या पस्सिम का कासी बना था और उसको आपने मज़वी जनून काड़ा बना दिया अराजकता भेलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैह होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्ज्यानिक तैह करेंगे ये कोई फत्वा तैह करेगा लेकिन वहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी ओ विश्व विद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सारण प्रको स्मार्ट सिटी के रूप में इविक्सित किया जा रहा है और यहीं नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंवर्श्टी का निर्माण भी हम यहां पर कर रहे हैं सत्र प्रारम हो चुका है चुना के बाद भब्य उद्गाटन की तैयारी के लिए भी हम लोग आएंगे बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारी कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था आज पीम बिश्व करमा और वन डिस्ट्रिक वन प्रॉड़क्न योजना की माद्जंसे इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पौने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने कहा भी नहीं माफिया नीचे तैक करेंगे से देश की विवस्था को कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्षा पर खत्रा बनेगा तो जीरो टालांस की नीटी के तहद पहले से तैक कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेनों और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बागी जो बचे हुए है स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पर निकल गए है आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कांग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तकवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने काफली कोफले बंद होने चेहें होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांथ कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांथ तो जिनकी गर्मी सांथ हो चुकी है उनको ये जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो ये रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों लोगा चीना हराम करेंगे बेटी और व्यापारी की सुरक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने की आउसकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए केना भाई या बहुत लिया है कि इस ऑर ने दिए हर सार व्यक्टि तो मेनत करता है अपनी मेठा खाता है का यह भाई देखो सब्तो इस तो इस वर की किरपा से अम्हाँ मेनत कर रहे हम कुष रहें इस तो यह सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर विक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भई एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बैन और भाईयों बोल दीजे इसको कि भई देखो हमारी जो इच्छा थी जो कान 500 वर्सों में हमारे पूर्वजों के सामने नहीं हो पाया पांच सो वर्स की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी पिड़ी सवग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएंगे एक ही जवाब है सारे प्रस्नों का एक ही जवाब है जातिवाद का भरस्ताचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एक ही जवाब है कहिए वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराचमान कराती है बैन और भाईयों उसका पूर्णिय भी आपको प्राप्त होगा मैं जानता हूँ आपने सब ने अयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है वरपूर योगदान दिया है उसी के कारण अयोध्या में भक्वान राम का भव्य मंदिर बनदा है कितने लोग अयोध्या गए है बागे लोग जाएए बर्जेस को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सब को दर्शन करा के लोगा अब आप आयोध्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की अयोध्या त्रेता युक का याद अस्वन हो जाएगा आपको ऐसे ही सलक बना दी है अयोध्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो आयोध्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं है हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आकमा साखंबरी के धाम को भी और ये बिजेश जिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा प्रताप की भबे प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दे रहे थे कॉंग्रेस सपा पसपा के लोग बीस वर्स से प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भबे प्रतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपति अर्जित की गई कब जा करके हमने संपति खाली करवाई और गरीबों के मख़़ूद लोगों ने कहा रहे इस अभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवाज बनेंगे जिस पे और बैनोबायों गया वहाँ पे मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गए और फिर अपने हातों से गरीबों को आवाज की चाबी मैंने सौपी वादे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफियाने अनैतिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या आरजित की होंगी जीर और टान लेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले हैं और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और सहारनपूर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था आज सहारनपूर स्माड सिती बन्दा है आज सहारनपूर में अपनी विवस्ता है अज सहारनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ला हूँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सहारनपुर में साथ वर्स में इतनी बार आगया है जितना 60 वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिल करके नहीं आया होंगे आगे आना मैं इतनी बार मैं दो बार-बार आता हूँ सारन पुर आता हूँ हर जिले में जाता हूँ जी कोई उसमें रोक तोक नहीं है बेजे जग जाता हूँ समस्याओं को जमीन से देखता हूँ जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हूँ आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी यह समस्या है अगले दिन समाधान और मोदी जी ने दस वर्स में तो यही किया कोई सोसता था पहले लोग भूक से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्तन आया चौदा के बाद आप देख रहे होंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगात मोदी जी के द्वारा 60 करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांचलाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायकगर जो भी प्रस्ताव लेकर की आते हैं कि गरीब बीमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं तदकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ 50 करोड गरीबों के जंधने काउंट कांग्रेस के लोग तो सब भ्रस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समाप को हो गया तैनोर भाईयों बारा करोड गरीबों के सो चाले बन गए बारा करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्भानी जी का लाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया दस करोड गरीम मेला ओखु जुलायुजना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का चेहरा देख करके नहीं जातीय मत और मजहब देख करकी नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि यह हमारा प्रंप्रा हमारी संस्किर्टिन हमारी संभयता यह हमें सिखाती है हमने उसी इत भाव को आग्मिकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूं यह जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतन millimeter बनानी की कवैरण प्रारं होई है ये वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट राष्टवाद या जातिवाद तुस्त्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भष्टाचार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वयों आप सब राष्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाव को लेकर किम लोग आये हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारण पुर में फिर से कमल खिले इसके लिए लगो अलगन पाल सरमा को भारतिय जन्ता पार्टी ने प्रत्यासि बना करके उता रहा हैं कि रागो अलगन पाथ सर्मा बेन्व बाईयो को आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासि है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इताओं के लिए कारे करने वाले लोग है सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जज़वा है उस जज़वे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे वैनों और भाईयों कठील होता है चनाओ के दोरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता गाँ गाँ नहीं जा सकता चनाओ के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चनाओ तक आप सब को मोदी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सेमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयो मा लक्सिमी के करणे विकास होता है और विकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सेमत है ना तो रागव लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सभी लोग सेमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में सेमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी लागव लखन पाल सर्मा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री स्योगेंद्र उपाद भ्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायक से ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी जस्वंत सेनी जी भारती जनता पाल्टी के लोगसभाज सहरनपूर छेत्र के प्रत्यासी जी रागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स यवा मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी दीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाग पर्मुक गण विजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणार चौदरी जी विजय राणा जी अरविंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंच परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदादिकारीगाण और भारी संख्या में देवबंद रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसबाद चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बेन और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिती के साथ ही भारत के स्वाविमान और सम्मान को अपने बाहुबल के माद्यम से अपने पौरुस और पुरसार्त और सौर्य के माद्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयंती है महारणा सांगा की इस पावन जयंती पर उनी के सुपुत भारत के अंदर स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रती महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुंदरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस बीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ मारणा सांगा की जेयंती पर भारत माता की इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को में कोट कोट बढ़ाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारणा प्रताप की बात होती है महारणा सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारणा प्रताप पना ने कहा था हमारी लड़ाई सब्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिमान के लड़ाई अना ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रानता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके खिलावे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर के घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकुमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अगबर जाना जाता था अगबर को नाको चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अगबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वाविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैटने से इलकार कर दिया था और बेन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर यह देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है इसलिए इसमर्ण करता है क्योंकि महाना प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था धर्म के लिए था सत्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा यह समाज उसके प्रति ऐसे ही कृतकिता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है महारणा प्रताप के प्रति कर रहा है बेन और भाईयों हम सबने स्वतंत्र भारत में अनिक सरकारी देखे ये 28 सरकार कम चवाँ करने जा रहे हैं 28 शं़त्र कम क्यार्मियमिय से और बीलो क्युत चाला है इसे पहले जो म सरकारे नीवह और पहले कोई भी सरकारे आई इस तो जबने अपने सार काम किया होगा ठीक बात लेकिन मैं पूछना चाहता हूं कि मैं पूछना जाता हूं कि क्या अईयोध्या मैं राम मंदिर का निर्मान उन लोगों ने किया था क्या है कि अधिक आधिक पाते क्या राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कॉंग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में कि राम तो हुए ही नहीं और याद रखना हर्मान जी जब संजीवनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे राम नाम का जब कर रा था एक काल ने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे भिखने वाले लोग भी भिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाए हैं हम उसको लहाएंगे सेमत है ना बेन और भाईयों ये चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग है दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग है एक तरफ सामाजिक ताने पाने में को छिंडविन्न करने वाले पुष्टी करण की नीति पर चलने वाले लोग है दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओँचा रहे तेरा वैब्हा मर हो मर रहे माँ हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भाव के से ओत्रोत भारती जनता पायर्टी मोदी जी के नित्रत्व में है एक तरफ अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं में मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माफ्या के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरिक को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दूसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में उत्तरब्र देश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जोके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं देखाना आपने दंगा कैसे होता भूल गये, पफ्थर बाजी भी भूल गये, निर्षोड़ेडी बात को लेके पफ्थर बाजी होने लगती थी पहले परवर प्यवार कोई आता था और खासप़ोर पस्पिमी उत्तर ब्रदेश में कोई भी परवर प्यवार आता था ओली, दिपावली, चन्मास्तिमी, सिवरात्री, रक्सावन्दन, कोई भी परवरते हुआ राता था, कर्फ्यू लग जाता था, प्रसासन भी उनका साथ देता था, अब कर्फ्यू नहीं, अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है, कोई रोक तोक नही है, पहले जहां से चिलाठ हो करके, लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके, उपद्रों करते थे, वे सब माई की हमने उतार दिये, न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी, सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया, पहनोर भाईयों, लोग इसी लिए कहने, आप फरक म हैं सूस करिए, यह जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिए, विस्वास मत करिए, कभी विस्वास मत करिए, क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है, वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते, कभी राष्टिये और मैं इस बात को कह सकता हूँ, हमारा ब्यक्तिकत सम्मान, रास्तिय सम्मान के सामने तुछ है, हमारा रास्त आगे बढ़ेगा, हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे। हमारा देश, हमारा धर्म, यही हमारा रास्ट धर्म है, यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे, लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके, धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे, नहीं वो सुरक् बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं यह तो फिर से пойque कि यात करा रहे हैं जैसे कालने मी चुप-चाप-गुम्रहा करने का प्रियास कर रहा द्रय आप तो बजसरंगी पहचाने है इन लोगों को बल और बुद्धी से आप अपार हैं जनता को जनारदन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हनुमान चालिसा मैं पढ़ते हैं न बल बुद्धी बिद्ध्या देव मोही हरें कलेश विकार ये जातिवाद का कलेश हर डालिए ये छेप्रवाद का कलेश हर डालिए ये संप्रदावाद और तुष्टी करन के कलेश को हर डालिए और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए हैं जो कस्मीर में धारा 370 को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकी कोपरथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयो यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारत की समाज क्रतक्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाइट तो है मोदी जी के नेत्रक्त में कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रतक्यता ग्यापित करेंगे मोडी जी को समर्थन करेंगे और आकिर 70 वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राप को अधिया क्या सपा बसपा सपने सासन किया सहरनपूर को दिया किया सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था वो कॉंटेक्टर कमिशन नहीं दे पारा था इसलिए इस कार्य को ही रोक दिया गया आसपाप का हाईवे बन गया ना और बनाए नहीं अभी इस साल के अलत तक साहरणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में थोरी होने वाली है दो घंटे में कौन दे रहा है दिकाश का कार्य यह देवबंद था देवभूमी के लिए जो मार्ग था उस देवबंद को मजहवी जनून का अठखाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहारनपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मौर होना था या पस्सिम का कासी बना था उसको आपने मजहवी जनून का अठखाड़ा बना दिया अराजकता फैलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैह होगा अरे ये डॉक्टर और बैग्ज्यानिक तैह करेंगे ये कोई फत्वा तैह करेगा लेकिन बहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फैलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेल्वे की बहतर कनेक्टिविटी ओ विश्वविद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी आईवे भी बने सारण प्रको स्मार्ट सीटी के रूप में विक्सित किया जा रहा है और यहीं नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंवर्श्टी का नि यारी के लिए भी हम लोग आएंगे अब बैन और वाईयों आज यहां की हस्त तसिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था आज पीएम बिश्व कर्मा और वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट लियोजना के माद्जम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पहने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने का अभी नहीं माफिया नहीं चते करेंगे से देश की विवस्था को प्रदेश की विवस्ता कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा माफिया वहीं जाएगा जहां उसकी जगह है कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा पे खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीति के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बैनो और वाईयो आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बाकी जो बचे हुए है स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तक वा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने काफली कोफले बंद होने चेहे होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांत कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांत तो जिनकी गर्मी सांत हो चुकी है उनको जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सा इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए कह न भाइया बहुत देख लिया है इसुर ने के र değer सार बेक्टी तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है कह यह भाइया देखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुस रहे इस्वर ये सब हमें देदे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर वेक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भई एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बैन और वायों बोल दीजे इसको कि भई देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम 500 वर्सों में हमारे पूर्वजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्स की फीडियां जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी फीडी सवभग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएंगे एक ही जवाब है सारे प्रस्नों का एक ही जवाब है जातिवाद का भरष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एक ही जवाब है का ये वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लिला को दिराचमान कराती है बैनोर भाईयों उसका पूर्णे अभी आपको प्राप्त होगा मैं जानता हूँ आपने सब ने अयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है पर पूर योगदान दिया है उसी के कारण अयोध्या में भक्वान राम का भव्य मंदिर बंदा है कितने लोग अयोध्या गए है बागे लोग जाईए ब्रजेस को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सब को दर्शन करा के लोगा अब आप आयोद्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की अयोद्या त्रेता युक का याद अस्वन हो जाएगा आपको ऐसे इस सदक बना दिया आयोद्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतराया हो आयोद्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं है हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आत्मा साखंबरी के धाम को भी और ये ब्रिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी गर्ण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा प्रताप की भबे प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दो रहे थे कांग्रेस सपा बसपा के लोग बीस वर्स से उस प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भबे प्रतिमा है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपति अर्जित की गई कब जा करके हमने संपति खाली करवाई और गरीबों के मख़़गों ने कह रहे इस अभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवाज बनेंगे जिस पर और मैंनों भाईयों गया वहाँ पर मकान बनाए गए हाराइज बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सूपी वहाँ दे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनेपिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या अरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहट उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सोंपे जाने है उसमें और इसलिए बैनों बाइयों मैं आया हूँ अकूत संभाउना वाला जो साहरनपुर था हस्त सिल्प को और कारीगर के लिए अपने उप जाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए य आज सहरनपुर स्माड सिती बंदा है आज सहरनपुर में अपनी विवस्ता है आज सहरनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ला हूँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सहरनपुर में साथ वरस में इतनी बार आगया है जितना साथ वरस में सभी मुख्यमंत्री मिल करके ने आया होंगे आगे आन मैं इतनी बार, मैं दो बार-बार आता हूँ, सारन पुर आता हूँ, हर जिले में जाता हूँ, कोई उसमें रोक तोक नहीं है, बेज़े जग जाता हूँ, समस्याओं को जमीन से देखता हूँ, जन परतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता ह आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी यह समस्या है अगले दिल समाधान और मोदी जी ने दस वरसे में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूख से मरते थे 14 के पहले 14 के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्टन आया 14 के बाद आप देख रहे होंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगात मोदी जी के द्वारा 60 करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांचलाग रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गड़ जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं कि गरीब बिमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं ततकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ 50 करोड गरीबों के जंदने कौन कांग्रेस के लोग तो सब भ्रस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से 100 रुपया आपके लिए आना है वो 100 के 100 रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समापत हो गया तैनोर भाईयों 12 करोड गरीबों के सोचाले बन गए 12 करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधान मंतरी किसान सम्मानी जी का नाम मिल गया 4 करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया दस करोड गरीब मेलाओं को जला युजना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का चेहरा देखकर के नहीं जाती अमत और मजब देखकर के नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ हुआ क्योंकि यह हमारा प्रंप्र, हमारी संस्कृत सब्धता यह हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अगिकार किया और इसलिए आज मैं आप से कहने के लिए आया हूं यह जो सरकार है ना बनने के लिए जो नहीं सरकार बनाने की ज़ो कवैत प्रारम हुई है ये वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट राष्टवाद या जातिवाद तुष्ट्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भष्टाचार चाहिए या विकास चाहिए और बैन और वयो आप सब राष्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर के अमरोग आए हैं इन सब को नित्रत्तव देते हैं मोधी जी मोधी जी के नित्रत्तव में सारनपुर में फिर से एक कमल खिले इसके लिए रागो लखन पाल सर्मा को भारतिये जंता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके पारा है रागो लखन पाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है, जो जारू है, किसी कंट्रोवर्सी में नहीं, आपके इताओं के लिए कारे करने वाले लोग हैं, सांसद नहीं थे पांच साल तक, लेकिन तब भी मैं देखता था, जब भी मैं सारणपुर आया, विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते और कहते हैं, आप विकास हो जा तो अच्छा है, और मैं आज इसलिए आप से कहने क로 आया हूं, वह कारे कर सकते हैं, सारणपुर के विकास में, यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जज़वा है, उस जश्वे के साथ आच वह आपके बीच में हाँ पर है, चुना के बाद आप दोडाईए लेकिन चुना तक आप सब को मोदी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर-घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सेमत है ना कमल चुना चिन में खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयो मा लक्सिमी के करणे विकास होता है और विकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सेमत है ना तो रागव लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सभी लोग सेमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीज़ी से दिक मत्दान करा देंगे सेमत हैं सेमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी लागव लखन पाल सर्मा के समर्तन में दोनों हत्ता करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री अधियोगेंद्रुपाद भ्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायक से ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी जस्वंत सेनी जी भारती जनता पाल्टी के लोगसभाज सहरनपूर छेत्र के प्रत्यासी जी रागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स यवा मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी दीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाक परमुक गण विजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणोर चौदरी जी बिजय राणा जी अर्विंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंच परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदाधिकारी गान और भारी संख्या में देवबंद रामपुर मनिहारन और गंगो विदानसमा चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बेन और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पौरुस और पुरसार्थ और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावण जयनती है महारणा सांगा की इस पावण जयनती पर उनी के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रती महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुन्दरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर्जन्पत की इस वीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से विनंदन करता हूँ महारण सांगा की जेयंती पर भारत माता के इस महान दीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोटी कोटी बधाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारण प्रताप की बात होती है महारण सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारण प्रताप उन्हों ने कहा था हमारी लड़ाई सब्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिमान के लड़ाई उन्हों ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर के घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं जुकाया और तो और सत्ता के लिए समर्पड भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासक ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विफ्रीत स्वधर्म के विफ्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इलकार कर दिया था और बैन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है इसलिए इसमर्ण करता है क्योंकि महाना प्रताप का त्याग और बलदान देश के लिए था धर्म के लिए था सत्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा यह समाज उसके पृति ऐसे ही कृतकिता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के पृति कर रहा है महारणा प्रताप की पृति कर रहा है कि बैन और भाईयों हम सबने स्वतंत्र भारत में अनिक सरकार देखिए यह अठारवी सरकार कम चुनाओ करने जा रहे हैं अठारवी संसत के माध्यम से और अठारवी लोग्सभा का चुनाओ है 24 में 2024 का जो लोग्सभा का चुनाओ चलना है इससे पहले जो भी सरकारे आई मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आई सबने अपने उसार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पूछना चाहता हूं मैं पूछना जाता हूं क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्मान उन लोगों ने किया था क्या क्या भी कर पाते क्या राम का नाम उस समय तो यह सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कॉंग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में कि राम तो हुए ही नहीं और याद रखना हर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गए थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर रा था एक काल ने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाएं है हम उसको लहाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बेन और भाईयों यह चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत सपस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने पाने को छिन्बिन करने वाले तुस्ट्री करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओंचा रहे तेरा वैवामर रहे मां हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेश्क भारत के भावक से ओत्परोत भारती जंता पालटी मोदी जी के नित्रत्व में हैं एक करफ अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं मैं मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माफ्या के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दूसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में उत्तरब्र देश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जुके बिना रोके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए हैं देखाना आपने डंगा कैसे होता भूल गये पत्थर बाजी भी भूल गये निर्चोड़ी बात को लेकर फट्थर बाजी होने लगती थी पहले परवर्व त्यभार कोई आता था और खास प्रवर्पस्यमी अतर ब्रदेश में कोई भी परवर्तेवार आता था ओली दिपावली जन्मास्तिनी सिवराथ रक्षावंदन कोई भी परवर्तेवार आता था कर्फ्यू लग जाता था कि प्रसाशन भी उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाड हो करके लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये न रहेगा बास न बजेगी बास कोई सारा बिवादी समाप्ट कर दिया गया पैनोर भईयों लोग इसले कहने आप फरक मेशूस करए ये जो काल नेमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिये विस्वास मत करिये कभी विस्वास मत करिये क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोंदने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राष्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान रास्तिय सम्मान के सामने तुच्छ है हमारा ब्यक्तिकत स्वाभिमान रास्तिय स्वाभिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्त आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रहे पाईगा काने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ति याद करा रहे हैं जैसे कालने में चुपचाप गुम्रा करने का प्रियास कर रहा तरे आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बल और बुद्धी से आप अभार है जनता को जनार्दन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हर्मान चालिसा मैं पढ़ते हैं न बल बुद्धी बिद्ध्या देव मोही हरें कलेस विकार ये जातिवाद का कलेस हर डालिए ये छेप्रवाद का कलेस हर डालिए ये संप्रदाइवाद और तुष्टी करण के कलेस को हर डालिए और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिये जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा 370 को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जन्होंने तीन तलाकी कोप्रथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वायों यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए हमारा भारत के समाज क्रतग्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाइट तो है मोदी जी के नेत्रत में कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रतग्यता ग्यापित करेंगे मोदी जी को समर्थन करेंगे और आखिर सुतर वरसों तक सब को साशन करने का उसवर्पाथ भुआ साट वर्स तक टॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बस्पा सपने इसलासन किया की सहरनपूर को दिया या कि साशरनपूर सामली डिल ली हाईवे रोक दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था? क्योंकि उस समय जो सरकार थी, उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था, वो कॉंटेक्टर कमिसन नहीं दे पावा था, इसलिए इस कार्य को ही रोक दिया गया, आसपाप का हाईवे बन गया न, और बनाए नहीं, अभी इस साल के अंत तक साहरनपुर स दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में फोरी होने वाली है, दो घंटे में, कौन देरा ये दिकाच का कार्य है? ये देवबंद था, देवभूमी के लिए जो मार्ग था, उस देवबंद को मजहवी, जनून का अठकाडा किसने बना दिया, थोड़ी सी बात को लेके भत्वा जारी हो जाता था, अरे जिस सहरनपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मार होना था, या पस्सिम का कासी बना था, उसको आपने मजहवी जनून काड़ा बना दिया, अराजकता फेलाने के लिए, थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए, अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी, ये भी फत्वे से तैय होगा, अरे ये डॉक्टर और बैग्जानिक तैय करेंगे या कोई फत्वा तैय करेगा, लेकिन बहनों और भाईयों, यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फेलाने का प विश्व इद्याले बने, हमारी सरकाराई, इस सवी आईवे भी बने, सार अनप्र को स्मार्ट सिटी के रूप में इपिक्सित किया जा रहा है, और यही नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इन्रस्टी का निर्माण भी हम यहां पर कर रहे हैं, सत्र प्रारम हो चुका है, चुना के बाद भब्योत घाटन की तैयारी के लिए भी हम लोग आएंगे, बैन और वाईयों, आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी, दुनिया में अपनी धुमक, धूम मचा रही है, पहले क्यों नहीं था, ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे, कारीगर थे, लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था, आज पीम बिश्व कर्मा और वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट योजना के माद्जम से, इन्हें फिर से, वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है, पहले अनदात किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था, क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था, और चीनी मिलों को उने पहने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था, हमने का आवी नहीं, माफिया नहीं चेताय करेंगे से देश की विवस्था को, प्रदेश क कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा, माफिया वहीं जाएगा जहां उसकी जगह है, कोई समझोता नहीं करेंगे, अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्सा पर खत्रा बनेगा, तो जीरो और टालांस की नीति के तहद पहले से तै कर दिया गया, कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर, और बैनोर वाईयों, आप देख रहे होंगे अब, कोई जेल में, कोई जहन्नुम में, और बागी जो बचे हुए है, स्वेयम ही, राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है, आप देख रहे होंगे न, बड़े-बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले, सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दवा करके चलते थे, कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तक वा करते थे, जब ये चलते थे, तो मुख्यमंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे, मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे, और सरकार बदली, हमने काई काफली कोफले बंद होने चेहिए, भई होटर होटर सब बंद कराओ आप, और फिर उनकी गर्मी को सांत कर दिया गया, एक ही बार में, हो गया जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरीकों का चीना हराम करेंगे बेटी और व्यापारी की स् इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए केना भहिया बहुत देख लिया है इस्वर ने तो यह हर सार व्यक्ति तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है का ये भाया देखो सब तो इसोर की किरपा से मेहनच कर रहे हम खुश रहें इस उसर ये सब हमें दे ले रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर व्यक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भाई एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बेन और वायों बोल दीजे इसको कि भई देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम पांसो वर्सों में हमारे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया पांसो वर्स की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी पृड़ी सवभग्यसाली है और उसको एक ही जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएगे एक ही जवाब है सारे प्रस्तों का एक ही जवाब है जातिवात का भ्रष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्फी का विकास का सब का एक ही जवाब है कहिए वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपने पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लोला को बिराचमान करा दिया और बहिन desktop पूर्णे अभी आपको प्रप्त होगा मैं जानता हूं आपने सबने आयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगदान दिया है परपूर योगदान दिया है उसी के कारण अयुद्ध्या में भक्वान राम का भब्य मंदिर बन्दा है किते लोग अयुद्ध्या गए है बागे लोग जाईए ब्रजेश को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद अब आप आयुद्या जाएंगे न आपको लगेगा कि राम की अयुद्ध्या त्रेता युक का याद अस्वन हो जाएगा आपको ऐसे ही सड़क बना दी है युद्ध्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्स्प्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो आयुद्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं है हमारे राम लिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आत्मा साखंबरी के धाम को भी और यह बिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुंदरी जी के धाम को भी सुंदरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा प्रताप की भब्ब प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है बीस वर्स से लगाने नहीं दो रहे थे कॉंग्रेस सपा बसपा के लोग बीस वर्स से प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भब्ब प्रतिमा है इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की संपत्रिकों इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस मांफिया के द्वायरा प्रियागराद में बड़ी संपत्ति अर्चित की गई, बड़ी संपति अर्चित की गई, कब जा करके हमने संपतिक खाली करवाई और गरीबों के मख़ लोगों ने कह रहे इसा अभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतनब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवाज बनेंगे जिसपे मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गई और फिर अपने हातों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सोंपी वादे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनैपिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या अरजित कियोंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले हैं और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मकान सौंपे जाने हैं उसमें और इसलिए बेनों बाइयों मैं आया हूँ, अकूत सम्भावना वाला जो साहरनपुर था, हस्त सिल्पक और कारीगर के लिए, अपने उपजाओ किर्सी के लिए, यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए, यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए, और साहरनपुर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था, आज साहरनपुर स्माड सिती बनदा है, आज साहरनपुर में अपनी विवस्ता है, आज साहरनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ, नई धमक के साथ आगे वड़ रहा है, और मुझे लगता है, मैं आपसे बोल मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सारनपुर में साथ वर्स में इतनी बार आ गया है जितना साथ वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिलकर की नहीं आया होंगे आगे अनमे इतनी बार, मैं दो बार बार आता हूँ, सारन पुर आता हूँ, हर जिले में जाता हूँ जी, कोई उसमें रोक तोक नहीं है, बेज़े जग जाता हूँ, समस्याओं को जमीन से देखता हूँ, जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालत हूँ, आज आप देख रहे होंगे, कोई समस्याओं आपको लगती होगी, यह समस्याओं अगरे दिन समाधान, और मोदी जी ने तस वरसे में तो यही किया, कोई सोचता था, पहले लोग भूख से मरते थे चौदा के पहले, चौदा के बाद आपने देखा होगा, कैसा पर चाहरत में पांच अलाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर, और जो लोग बचे हैं, जिनको नहीं मिल पाता है, हमारे बिदायक गड़ जो भी प्रस्ताव लेकर के आते हैं, कि गरीब बीमार है, इसको पैसे क्या उसकता है, मैं ततकाल उस गरीब के खाते में पैसा प्रस्ताचार कर लेते थे, अपनी हवेली बनाने के लिए कमिशन खोरी करते थे, आज तो कुछ भी नहीं, अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है, वह सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा, बीच का मिटेटर समापत हो गया, तैनों और बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए, बारा करोड अन्यता किसानों के घर में, किसानों को प्रदानमंत्री किसान सम्मानी जी का नाम मिल गया, चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए, डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया, दस करोड गरीब मैलां को चुलायोजना का कनेकेशन मिल गया ये सब काम किसी काparable देखकर के नहीं जाती और मजब देखकर के नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ होगा क्योंकि ये हमारा परम्परा हमारी संस्कृत ये हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अग्यकार किया हूं और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूं यह जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की जो कवैत प्रारम होई है यह वही है नेशन फर्स्ट या फेमली फर्स्ट रास्तवाद या जातिवाद तुस्ट्री करण या फिर सबका साथ और सबका विकास भस्टा चार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वयो आप सब रास्तवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाव को लेकर कि हम लोग आये हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारणपुर में फिर से एक कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिये जनता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उता रहा है रागो लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग है सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जात अच्छा है और मैं आज इसलिए आपसे कहने के लिए आया हूँ वा कारे कर सकते हैं सारणपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने के एक जज़बा है उस ज़बे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरे आप सबसे अपील होगे वैन और वायों कठील होता है चुनाओ के दोरान एक प्रत्यासी घर-घर नहीं जा सकता गाँगाँ नहीं जा सकता चुनाओ के बाद आप दोडाईए लेकिन चुनाओ तक आप सब को मोदी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मा बन करके स्वयम घर-घर जाना पड़ेगा जाएंगे? सबी लोग जाएंगे? सबी लोग सहमत है ना? कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे? बैन और वायों मा लक्सिमी के करणे दिकास होता है और दिकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना? सहमत है ना? तो रागो लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे? सबी लोग सहमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीसदी से दिक मद्दान करा देंगे सेमत हैं सेमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी रागो लगनपाद सर्मा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री कि श्योगेंद्र उपाद्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायक से ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी से जस्वंत सेनी जी भारती जनता पार्टी के लोग सभा सहरन पूर्छेत्र के प्रत्यासी सिरागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी दीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाग परमुगण बिजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणार चौदरी जी बिजय राणा जी अरविंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंच परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदाधिकारी गान और भारी संख्या में देवबन, रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसवा चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माध्यम से, अपने पौरुस और पुरसार्थ और सौरे के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयन्ती है महारणा सांगा की स्पावन जयन्ती पर उन्ही के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधार्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुन्दरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस वीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ मारण सांगा की जेयंती पर भारत माता के इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोटी कोटी बढ़ाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारणा प्रताप की बात होती है महारणा सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारणा प्रताप उन्होंने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और सौभिवान के लड़ाई उन्हों ने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्हों ने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सकता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासक ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अगवर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाणा प्रताप ने बैठने से इनकार कर दिया था और बेन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाणा प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है क्योंकि महाणा प्रताप का त्याग और बलदान देश के लिए था धर्म के लिए था सत्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा यह समाज उसके प्रति ऐसे ही कृत्यकिता ग्यापित करेगा जैसे आज महारणा सांगा के प्रति कर रहा है महारणा प्रताप के प्रति कर रहा है की अज गा अजायों हमसबने शतंद्र भारत में अनीक सरकारि देखी पैसे यह अठारवी सरकार कम चुनाव करने जा रहा है ठार्वी संसत्त के मांध्यम तो और अठारवी लोग सभा का चुनाव है 24 में 2024 का जो लोग सभा का चुनाव चलना है इससे पहले जो भी सरकारे आई मोदी जी के पहले कोई भी सरकारे आई सब ने अपने उसार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन मैं पोछना चाहता हूँ मैं पूछना जाता हूँ क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्मान उन लोगों ने किया था क्या क्या भी कर पाते क्या राम का नाम उस समय तो यह सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कॉंग्रेस ने एफिडेविट ताखिल किया था नो सुप्रेम कोट में कि राम तो हो यही नहीं और याद रखना हर्मान जी जब संजीविनी बूटी ढोड़ने के लिए गये थे तो काल ने भी भी राम नाम का जब कर ला था एक काल ने मी आएंगे राम नाम का जब करेंगे बिखने वाले लोग भी बिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लहाएं हैं हम उसको लहाएंगे सैमत है ना बैन और भायों यह चुनावी दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने पाने को छिन्म विन्म करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओचा रहे तेरा बैवह अमर रहे मां हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भाव के से ओत्परोत भारती जन्ता पार्टी मोदी जी के नित्रत्व में हैं एक करद अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं मैं मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माथ्या के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरी को रौधने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दोसरी तरह आपने पिछले दस वर्स में देश के अंदर और पिछले साथ वर्स में अत्तरब्र देश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जुके बिना रुके बिना डिके आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गये हैं तो देखाना आपने डंगा कैसे होता भूल गए पत्थर वाजी भी भूल गए निसोड़ी बात को लेकि पत्थर वाजी होने लगती थी पहले परवर्वार कोई आता था और खास्ट परपस्सिमी उतर ब्रदेश में कोई भी परवर्वर्वार आता था ओली, दिपावली, चन्मास्तिमी, सिवरात्री, रक्सावन्दन, कोई भी परवर्ते वहाराता था, कर्फ्यू लग जाता था, प्रसासन भी उनका साथ देता था, अब कर्फ्यू नहीं, अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है, कोई रोक तोक नहीं है, पहले जहां से चिलाड हो करके, लोग खत्रे में हुए की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे, वे सब माई की हमने उतार दिये, न रहेगा बास न बजेगी बासुरी, सारा बिवादी समाप्त कर दिया गया, पहनोर भाईयों, लोग इसी लिए कहने, आप फरक आएंगे न बिस्वास मत करिए, बिस्वास मत करिए, कभी बिस्वास मत करिए, क्योंकि जिन लोगों ने स्वाबिमान और सम्मान को ही रोंदने का काम किया है, वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते, कभी राष्टिये स्वाबिमान को आगे नहीं बढ़ा सकते, और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान रास्टिय सम्मान के सामने तुच्छ है हमारा ब्यक्तिकत स्वाभिमान रास्टिय स्वाभिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्ट आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश हमारा धर्म यही हमारा रास्ट धर्म है यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे नहीं वो सुरक्सित रह पाईगा और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ लोग चाती के नाम पर आज लड़ाने बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ति याद करा रहे हैं जैसे कालने में चुपचाप गुमरा करने का प्रियास कर रहा तरे और आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बन और बुद्धि से आप अफार हैं जनता को जनार्दन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हर्मान चाली सामयम पढ़ते हैं न बलबुधि बिद्या देव मोही हर्यों कलेश विकार जातिवाद का कलेश हर डालिए इछेप्रवाद का कलेश हर डालिए इस संप्रदाइवाद और तुष्टि करन के कलेश को हर डालिए और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा 370 को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकि कोपरथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयों यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए हमारा भारत के समाज क्रतग्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाईत्व है मोदी जी के नेत्रत में कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रतग्यता ग्यापित करेंगे मोदी जी को समर्थन करेंगे और आखिर सतर वर्सों तक सब को सासन करने का उसर प्राप को हुआ साट वर्स तक कॉंग्रेस ने देश के अंदर सासन किया सपा बसपा सब ने सासन किया सहरनपूर को दिया क्या सहरनपूर सामली दिल्ली हाईवे रोग दिया गया था और रोक क्यों दिया गया था? क्योंकि उस समय जो सरकार थी, उस सरकार का जो कॉंटेक्टर था, वो कॉंटेक्टर कमिसन नहीं दे पावा था, इसलिए इस कार्य को ही रोक दिया गया, आस्पाप का हाईवे बन गया न, और बनाए नहीं, अभी इस साल के अंत तक साहरनपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में फोरी होने वाली है, दो घंटे में, कौन दे रहा है ये दिकाच का कार्य है? ये देवबंद था, देवभूमी के लिए जो मार्ग था, उस देवबंद को मजहवी जनून का अठखाड़ा किसने बना दिया, थोड़ी सी बात को लेक ये फत्वा जारी हो जाता था, अरे जिस सहरनपुर को सिक्सा किये एक पवित्र केंद्र के रुप में देश के अंदर सिर्मार होना था या पस्सिम का कासी बना था, उसको आपने मजहवी जनून काड़ा बना दिया, अराजकता भेलाने के लिए, थोड़ी थोड़ी बातो के लिए फत्वा जारी करने के लिए, अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी, ये भी फत्वे से तैय होगा, अरे ये डॉक्टर और बैग्जानिक तैय करेंगे या कोई फत्वा तैय करेगा, लेकिन बहन और भाईयों, यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजकता फैलान बिश्व इद्याले बने, हमारी सरकाराई, इस सवी आईवे भी बने, सार अनपुर को स्मार्ट सिटी के रूप में इपिक्सित किया जा रहा है, और यही नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इन्रस्टी का निर्माण भी हम यहां पर कर रहे हैं, सत्र प्रारम हो चुका है, चिनाओं के बाद भब्योत घाटन की तैयारी के लिए भी हम लोग आएंगे, बैन और वाईयों, आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी, दुनिया में अपनी धुमक, धूम मचा रही है, पहले क्यों नहीं था, ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे, कारीगर थे, लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था, आज पी-एम बिश्व कर्मा और वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट योजना के माद्जम से, इन्हें फिर से, वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है, पहले अन्यदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था, क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था, और चीनी मिलों को उने पौने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था, हमने का आवी नहीं, माफिया नहीं चतै करेंगे से देश की विवस्था को, प्रदेश की विवस्था कोई माफिया नहीं संचालित कर पाएगा, माफिया वहीं जाएगा जहां उसकी जगह है, कोई समझोता नहीं करेंगे, अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्षा पर खत्रा बनेगा तो जीरो और टालांस की नीति के तहद पहले से तै कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेनों और वाईयों आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बागी जो बचे हुए है स्वयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पे निकल गए है आप देख रहे होंगे न बड़े-बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तगवा करते थे जब यह चलते थे तो मुख्यमंत्रियों के कापले रुख जाया करते थे मंत्रियों के काफले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने काफली कोफले बंद होने चेहे होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांत कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सांत तो जिनकी गर्मी सांत हो चुकी है उनको ये जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको मत पैदा होने दो ये रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों क चीना हराम करेंगे बेटी और व्यापारी की स्रक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने की वजाए दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए के ना भाईया बहुत देख लिया है इस वर ने तो यह हर हरे सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर व्यक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है पांसर वर्षों मरे पूरवजों के सामने नहीं हो पाया पांच सो वर्स की फीडिया जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी फीडी सवभग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजे और कहिए कि जो राम को लहाए हैं हम उनको लहाएगे एक ही जवाब है सारे प्रस्णों का एक ही जवाब है जातिवात का भरष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एक ही जवाब है कईये वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के करेंगे जो अधैय मेराम लिऑन को दिराचमान कराएझ है वे नौर भाइओं उसका पूर्णीयभी आपको प्राप्त होगा ऐख जांता हूं आपने सब ने अधैय मेरा मंद्र के लिए अपना योग्धान दिया है अफार पूरْ योग्दान दिया है उसी के कारण अयुद्ध्या में भक्वान राम का भब्य मंदिर बंदा है किते लोग अयुद्ध्या गए है बागे लोग जाईए ब्रजेश को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओ के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सबकर दर्शन कराके लोग अब आप आयुद्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की अयुद्या त्रेता युक का याद अस्मन हो जाएगा आपको ऐसे ही सबक बना दी है युद्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन दही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतराया हो युद्या में और फिर होगी भी क्यों नहीं हमारे राम लिला की जो भूमी है क् सब्सक्राइब करेंगे उखा पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को कि ऑ और आस्कुछ मामा स्वाहंबरी के धाम को भी और ब्रजेश सिंग्ग तो अपने यहां पर बाला सुन्दरी जी के धाम को भी सुन्दरी गर्ण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौराहे पर महारणा प्रताप की भब्बे प्रतिमा लगी है अस्वारोई प्रतिमा लगी है 20 वर्स से लगाने नहीं दे रहे थे कॉंग्रेस सपा बसपा के लोग 20 वर्स से प्रतिमा को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भब्बे प्रतिमा है अब ताओ रास्ति महापुरसों के भी प्रतिमा को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की संपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे है एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक के द्वारा प्रियागराद में बड़ी संपत्ति अरचित की गई बड़ी संपत्ति अरचित की गई कब जाकरके हमने संपत्ति खाली करवाई और गरीबों के मख्लोगों ने घर इस अभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवाज बनेंगे जिसपे और मैंनों भाईयों गया वहाँ पे मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गए और फिर अपने हाथों से गरीबों को आवाज की चाभी मैंने सोंपी वहाँ दे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनैपिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्यां अरजित की होंगी जीर और टॉनलेंस की नीती के तहट उन सभी संपत्यों को हम फिर से कबजे में ले चुके हैं या लेने वाले और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मकान सोंपे जाने हैं उसमे और इसलिए बैनों भाईयों मैं आया हूँ अकूत संभावना वाला जो सारन पुर्था हस्त सिल्पक और कारीगर के लिए अपने उप जाओ किरसी के यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और सहरनपुर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था आज सहरनपुर स्माड सीती बन्दा है आज सहरनपुर में अपनी विवस्ता है आज साहरनपूर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल ना हूँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो साहरनपूर में 7 वर्स में इतनी बार आगया है जितना 60 वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिल करके नहीं आया होंगे आगे आना मैं इतनी बार मैं दो बार-बार आता हूँ सारन पुर आता हूँ हर जिले में जाता हूँ जी कोई उसमें रोक तोक नहीं है बेजे जग जाता हूँ समस्याओं को जमीन से देखता हूँ जन प्रतिनिदियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हूँ आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी यह समस्या है अगले दिन समाधान और मोदी जी ने तस वरसे में तो यही किया कोई सोसता था पहले लोग भूक से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्टन आया चौदा के बाद आप देख रहे होंगे असी करोड लोगों को फ्री में रासन की सुबिता का सोगा मोदी ची के द्वारा साड करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांचलाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गर जो भी प्रस्ताव लेकर की आते हैं कि गरीब बीमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं तदकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ पचास करोड गरीबों के जंधने काउन कांग्रेस के लोग तो सब भरस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकाउंट में आएगा बीच का मिटेटर समाप को हो गया बैनोर भाईयों बारा करोड गरीबों के सो चाले बन गए बारा करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधानवंत्री किसान सम्भानी जी का लाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया 10 करोड गरीब मैलाوں को उच्छुलाय उज्जना का कनेक्शन मिल गया यह सब काम किसी का छेहरा देखकर के नहीं जाति अमत और मजभ देखकर के नहीं सब का सात और सब के विकास के भाव के सात हुआ यह हमारा प्रम्प्रा हमारी संस्कृत हमारी सम्भेता यह हमें सिखाती है हमने उसीब्हाव को अंगी कार खिया और इसलिए आज मैं आप से कहने के लिए आया हूं यह जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की कवैत प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्स्ट या फेमली फर्स्ट राश्टवाद या जातिवाद तुष्ट्री करण या फिर सब का साथ और सब का विकास भस्टा चार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वयो आप सब राश्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सब का साथ और सब के विकास के साथ होंगे और उसी बाव को लेकर केम लोग आये हैं इन सब को नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारणपुर में फिर से इक कमल खिले इसके लिए रागो लखन पाल सर्मा को भारतिये जंता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उतारा है रागो लखन पाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग है सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारणपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जात अच्छा हैंद एक करने राया हूं वह कारे कर सकते सारणपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करने का एक ज़जऑ के । ता ऊजवे के साथ आज वे आपके बीच में हमपर अब यहाँ पर हैं है उस जश्वे के साथ आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे वैनों और भाईयों कठील होता है चुनाओ के दोरान एक प्रत्यासी घर घर नहीं जा सकता गांगाओ नहीं जा सकता चुनाओ के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चुनाओ तक आप सब को मोदी जी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सहमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयो मा लक्सिमी के करणे विकास होता है और विकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सहमत है ना तो रागो लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सभी लोग सहमत हैं लेकिने तभी संभा होगा जब आप अपने अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास पीस पीसे दिक मद्दान करा देंगे सहमत हैं सहमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी लागो लखन पाल सर्मा के समर्थन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जनपत के प्रभारी मंत्री अप सियोगेंद्र उपाद्ध्याजी कि प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विद्धायाग से ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी से जस्वंत सेनी जी भारती जनता पाल्टी के लोग सभा सहरन पूर्छेत्र के प्रत्यासे सिरागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिलाप्रभारी दीके सर्मा जी आज केस कारिक्रम में पस्तित भार्टी जनता पार्टी के सभी पदाधिकारी गान और भारी संख्या में देवबन, रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसवाद छेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नौरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और सम्मान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पौरुस और पुरसार्थ और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयनती है महारणा सांगा की स्पावन जयनती पर उन्ही के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेश के प्रती उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुन्दरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस वीर भूमी को इस उरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ महरण सांगा की जेयंती पर भारत माता की इस महान दीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को में कोट कोटी बधाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महरणा प्रताब की बात होती है महरणा सांगा की बात होती है तो सुदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महरणा प्रताब उन्हाने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाभिमान के लड़ाई उन्हाने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रानता के सामने राणा कभी सिर नहीं चुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर के घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्होंने कभी सिर नहीं चुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पण भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रूप में अखबर जाना जाता था अखबर को नाकोच चने चबवाने के लिए मुझबूर भी कर दिया था उन्हाने उनके अखबर की दो बात दूर उन लोगों के साथ भी बैठना उचित नहीं समझा जो लोग स्वदेश और स्वविमान के विप्रीत स्वधर्म के विप्रीत आचन कर रहे हैं उन लोगों के साथ भी महाना प्रताप ने बैठने से इलकार कर दिया था और बैन और भाईयों यही कारण है सेकड़ों वर्सों के बाद भी आज अगर देश महाना प्रताप को बड़े गर्व के साथ याद करता है इसलिए याद करता है इसलिए इसमर्ण करता है क्योंकि महाना प्रताप का त्याग और बल्दान देश के लिए था, धर्म के लिए था, सत्ता के लिए नहीं था यह देश और धर्म के लिए जो भी समर्पण करेगा यह समाज उसके प्रती ऐसे ही कृत्गिता ग्यापित करेगा जैसे आज महरणा सांगा के प्रति कर रहा है महरणा परताप के प्रति कर रहा है बैनओर भाईयों हम सब ने स्वतंद्र भारत में अनिक सरकारें देखी यह अठार्वी सरकार का हम चनाउ करने जा रहे départ अठार्वी संसत के माद्यम से और अठारवी लोगसभा का चुनाव है, चौबिस में दौजार चौबिस का जो लोगसभा का चुनाव चलना है, इससे पहले जो भी सरकारे आई, मोधी जी के पहले कोई भी सरकारे आई, सबने अपनें सार काम किया होगा ठीक बात है लेकिन पूछना चाता हूं मैं पूछना जाता हूं क्या अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण उन लोगों ने किया था क्या क्या भी कर पाते क्या राम का नाम उस समय तो ये सभी लोग कहते थे राम हुए ही नहीं कहते थे ना कॉंग्रेस ने एफिडेविट दाखिल किया था ना सुप्रेम कोट में कि राम तो हुए ही नहीं और याद रखना हर्मान जी जब संजीवनी बूटी ढोड़ने के लिए गए थे राम का जब कर रहा था एक काल नेमी आएंगे कि राम नाम का जब करेंगे दिखने वाले लोग भी भी दिखने की कतार में खड़े होंगे लेकिन सच्चा राष्ट भक्त उसके साथ होगा जो राम को लाएं हैं हम उसको लाएंगे सैमत है ना सैमत है ना बैन और भाईयों यह चुनाव भी दो धुर्विकरण में बहुत स्पस्ट है एक तरफ जातिवाद के लोग हैं दोसरी तरफ राष्टवाद के लोग हैं एक तरफ सामाजिक ताने पाने को छिन्म बिन्म करने वाले पुष्टी करण की नीती पर चलने वाले लोग हैं दोसरी तरफ भारत माता का स्वाविमान और सम्मान ओचा रहे तेरा वैवह अमर रहे मां हम दिन चार रहे न रहे के भाव के साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भाव से ओत्परोथ भारती जन्ता पाइल्टी मोदी जी के नितृत्व में हैं एक करण अपने प्रिवार तक सीमित रहने वाले लोग हैं मैं मेरा प्रिवार मेरी जाती और जब सत्ता बनती है तो सत्ता को माफिया के हवाले गिर्वी करके सामाने नागरी को रौंदने के लिए छोड़ दिया जाता है बेटी और ब्यापारी की सुरक्षा को खत्रे में डाल दी जाती है गौत तसकरों को सरयाम आस्ता के साथ खिलवाड करने की छूड़ दे दी जाती है और दूसरी तरह आपने पिसले दस वर्स में देश के अंदर और पिसले साथ वर्स में अप्तरब्रदेश के अंदर की सरकार को भी देखा है आपने देखा है सरकार कैसे चलती है बिना जोके बिना रुके बिना डिगे आज तो यूपी में लोग दंगा करना भी भूल गए है देखाना आपने दंगा कैसे होता भूल गए पत्थरवाजी भी भूल गए निर्चोड़ी बात को लेकि पत्थरवाजी होने लगती थी पहले परवर प्यवहार कोई आता था और खास्तवर पर पस्सिमी उत्तर ब्रदेश में कोई भी परवर्तिवार आता था ओली दिपावली चन्मास्तिमी सिवरात्री रक्सावन्दन कोई भी परवर्तिवार आता था कर्फ्यू लग जाता था प्रसासन भी उनका साथ देता था अब कर्फ्यू नहीं अब तो धूम धड़ा के साथ कावड यात्रा निकल पड़ती है कोई रोक तोक नहीं है पहले जहां से चिलाड हो करके लोग खत्रे में होय की आवाज लगा करके उपद्रों करते थे वे सब माई की हमने उतार दिये ना रहेगा बास ना बजेगी बास भी सारा बिवादी समाप्तों कर दिया गया पहन और भायों लोग इसी लिए कहने आप फरक में सूस करिये य जो काल निमी के नाम पर आएंगे न विस्वास मत करिये विस्वास मत करिए कभी विस्वास मत करिए क्योंकि जिन लोगों ने स्वाविमान और सम्मान को ही रोधने का काम किया है वे कभी आपके सम्मान को नहीं बढ़ा सकते कभी राष्टिय स्वाविमान को आगे नहीं बढ़ा सकते और मैं इस बात को कह सकता हूँ हमारा ब्यक्तिकत सम्मान रास्तिय सम्मान के सामने तुच्छ है हमारा ब्यक्तिकत स्वाभिमान रास्तिय स्वाभिमान के सामने तुच्छ है हमारा रास्त आगे बढ़ेगा हम सब उसके पीछे आगे बढ़ जाएंगे हमारा देश, हमारा धर्म, यही हमारा रास्ट धर्म है, यह अगर सुरक्सित रहेगा तो हम भी सुरक्सित रहे जाएंगे, लेकिन अगर किसी को गलत पहिमी होगी कि हम रास्ट को खत्रे में डाल करके, धर्म को खत्रे में डाल करके सुरक्सित हो जाएंगे, नहीं वो सुरक् बढ़ाने का काम कर रहे हैं रामेंड की चौपाई के माध्यम से पहकाने का काम कर रहे हैं ये तो फिर से त्रेता युक्ति याद करा रहे हैं जैसे कालने में चुपचाप गुम्रहा करने का प्रियास कर रहा तरहें आप तो बजरंगी हैं पैचानिये इन लोगों को बल और बुद्धि से आप अभार हैं जनता को जनारदन का रूप दिया गया है लोगतंत्र में और मैं भी आपका आवान करने के लिए आया हूँ कि आपको लोगतंत्र ने इतनी तागत दी है जैसे हरुमान चालिसा मैं पढ़ते हैं न बल बुद्धि बिद्धिया देव मोही हरें कलेस विकार ये जातिवाद का कलेस हर डालिये ये छेत्रवाद का कलेस हर डालिये ये संप्रदाइवाद और तुष्ट्री करन के कलेस को हर डालिये और अपना जनारदन सुरूप दिखा करके वही बोलिए जो राम को लाए है जो कस्मीर में धारा 370 को समाप्ट किये हैं हम उनको लाएंगे जिन्होंने तीन तलाकी कुपरथा को समाप्ट किया है हम उनको लाएंगे बैन और वाईयो यह कारे हमें करना होगा और इसके लिए यही है हमारा भारत की समाज क्रतग्यता ग्यापित करना ही हमारा वास्तिविक दाईत तो है मोदी जी के नेत्रत में कारे हुआ है तो यह आउसर होता है हम भी क्रतग्यता ग्यापित करेंगे बोधी जी को समर्थन करेंगे और, आखिर सप्तर वर्पर्सों, तक सब साथर।ों कॉंको उस्थर करने का उसर प्राप friendships को हवा। सपा, सपा, बसपा सब ने साशं किया। सहरनपूरे सांवली दिली हाइवे सारदें के रोग दिया गया था aja और रोक क्यों दिया गया था क्योंकि उस समय जो सरकार थी ऊस सरकार का जो Contactor था कोन तुर मेवे ßढ़ीं कमिशन नहीं दे पाव था इसलिए कारे को ही रोग दिया गया आस्पाप का हाईवे बन गया ना और बनाई नहीं अभी इस साल के अंत तक साहरणपुर से दिल्ली की दूरी मातर दो घंटे में फोरी होने वाली है दो घंटे में कौन देरा ये दिकाच का कारवे ये देव बंद था देव भूमी के लिए जो मार्ग था उस देव बंद को मज़वी जनून का अठकाड़ा किसने बना दिया थोड़ी सी बात को लेकि भत्वा जारी हो जाता था अरे जिस सहरनपुर को सिक्सा किए एक पवित्र केंद्र के रूप में देश के अंदर सिर्मौर होना था या पस्सिम का कासी बना था उसको आपने मजभी जनून काड़ा बना दिया अराजक्ता फेलाने के लिए थोड़ी थोड़ी बातों के लिए फत्वा जारी करने के लिए अब वैक्सीन भी कैसे दी जाएगी ये भी फत्वे से तैह होगा अरे डॉक्टर और बैग्जानिक तैह करेंगे या कोई फत्वा तैह करेगा लेकिन वहन और भाईयों यहां पर किस प्रकार की अविवस्ता राजक्ता फेलाने का प्रियास होता था डेबलमेंट की कोई चर्चा नहीं करता था हाईवे बने रेलवे की बहतर कनेक्टिविटी हो विश्व विद्याले बने हमारी सरकाराई इस सभी हाईवे भी बने सार अन्पुर को स्मार्ट सिटी के रूप में विक्सित किया जा रहा है और यहीं नहीं माज साखंबरी के नाम पर एक वर्ड क्लास इंवर्श्टी का निर्मान भी हम यहाँ पर कर रहे हैं सत्र प्रारम हो चुका है चुना के बाद भब्योत घाटन की तैयारी के लिए भी हम लोग आएंगे बैन और वाईयों आज यहां की हस्त सिल्प और कारीगरी दुनिया में अपनी धुमक धूम मचा रही है पहले क्यों नहीं था ऐसा नहीं कि हमारे कारीगर नहीं थे कारीगर थे लेकिन सरकार का प्रोथसान नहीं था आज पीएम बिश्व कर्मा और वंडिस्टिक वंड़ॉड़क्ट योजना के मादजम से इन्हें फिर से वह सम्मान दिलाने का काम हुआ है पहले अनदाता किसान आत्मत्या करने के लिए मजबूर था क्योंकि उपच का दाम भी नहीं मिलता था और चीनी मिलों को उने पौने दाम पर बेज करके माफियाओं के हवाले कर दिया जाता था हमने कहा भी नहीं माफिया नीचे तैक करेंगे से देश की विवस्था को कोई समझोता नहीं करेंगे अगर कोई बेटी और व्यापारी की सुरक्षा पर खत्रा बनेगा तो जीरो टालांस की नीटी के तहद पहले से तैक कर दिया गया कि उसको मिट्टी भी नहीं मिलेगी फिर और बेन और वाईयों कि आप देख रहे होंगे अब कोई जेल में कोई जहन्नुम में और बागी जो बचे हुए है स्वेयम ही राम नाम सत्य है की यात्रा पर निकल गए है आप देख रहे होंगे ना बड़े बड़े धुरंदर हुआ करते थे पहले सपा के लोग कैसे उनके सामने दुम दबा करके चलते थे कॉंग्रेस के लोग कैसे नत्मस्तगवा करते थे जब यह चलते थे तो तो मुख्य मंत्रियों के कापले रुख जाया करते थे मंत्रियों के कापले रुख जाया करते थे और सरकार बदली हमने कापली कोपले बंद होने चेहिए भाई होटर होटर सब बंद कराओ आप और फिर उनकी गर्मी को सांत कर दिया गया एक ही बार में हो गया ना गर्मी सां तो जिनकी गर्मी सांथ हो चुकी है उनको ये जातिवादी संगठन फिर से पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं पैदा होने देंगे क्या उनको? मत पैदा होने दो ये रक्तबीज है रक्तबीज जैसे पैदा होंगे फिर से गरीबों को प्रताडित करेंगे सामाने नागरिकों का चीना हराम करेंगे बेटी और ब्यापारी की सुरक्सा के सामने खत्रा पैदा करेंगे इसलिए इनके सामने जुकने के वजाए दो टुक जवाब देने क्या हो सकता है कोई आएगा आपके सामने वोट मांगने के लिए के ना भाईया बहुत देख लिया है इस्वर ने भई हर सार ब्यक्टी तो मेनत करता है अपनी मेनत का खाता है का ये भाईया देखो सब तो इस्वर की किरपा से मेनत कर रहे हम खुश रहें इस्वर ये सब हमें दे दे रहा है अब जो एक इच्छा होती है हर विक्ति के जीवन में क्या इच्छा होती है कि भई एक बार राम के नाम पर कुछ हो जाए और बेन और भायों बोल दीजिये उसको कि भई देखो हमारी जो इच्छा थी जो काम 500 वर्सों में हमारे पूर्वजों के सामने नहीं हो पाया 500 वर्स की फीडियां जिस कारे को देखने के लिए तरस्ती रही हमने उस कारे को अपनी आखों से देखा है इसलिए हमारी पिड़ी सवभग्य साली है और उसको एक ही जवाब दीजिये और कहिए कि जो राम को लहाए है हम उनको लहाएगे एक ही जवाब है सारे प्रस्णों का एक ही जवाब है जातिवात का भरष्टाचार का अराजकता का गुंदागिर्थी का विकास का सब का एक ही जवाब है कईए वहिया सब कुछ हो रहा है हुआ है लेकिन इस सब के बावजूद अपनी पूरजों के प्रतिकृत के ताग्यापित करने के लिए हम तो वही करेंगे जो अयोध्या में राम लुला को दिराजमान कराती है बेम और भाईयों उसका पूर्ण अभी आपको प्राप्त होगा मैं जानता हूँ आपने सब ने आयोध्या में राम मंदिर के लिए भी अपना योगडान दिया है उसी के कारण अयोध्या में भख्वार राम का भव्य मंदिर बन आज है किते लोग आयुद्या गए हैं बागे लोग जाए ब्रजेस को मैं बोलूँगा कि एक बार चुनाओं के बाद एक ट्रेन पुरी बुक करवा करके लेके जाओ सबको दर्शन कराके लोगा अब आप आयुद्या जाएंगे ना आपको लगेगा कि राम की आयुद्या त्रेता युक्का याद अस्मन हो जाएगा आपको ऐसे ही सलक बना दी है युद्या के अंदर जैसे दिल्ली से साहरनपुर के बीच में ग्रीन फिर्ड एक्सप्रेस वे बन रही है एक दम बना दी है ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग उतर आया हो युद्या में और फिर होगी भी क्यो आरे रामलिला की जो भूमी है क्यों नहीं करेंगे वहां के लिए पहले राम का नाम लेने में संकोज होता था लोगों को और आज तो हम आत्मा साखंबरी के धाम को भी और ये बिजेश सिंग तो अपने यहां पे बाला सुन्दरी जी के धाम को भी सुन्दरी करण के कारे के साथ जोड़ चुके हैं मैं भी आया चौरहें पर महारणा प्रताद की भुब्ब्ब प्रतिमाँ को नहीं लगाने दे रहे थे आज देखो क्या भुब्ब प्रतिमाँ है अबता और रास्ति महापुर्सों के भी प्रतिमाओं को नहीं रखने देंगे उसमें भी इन लोगों को बाधा आती है और इसलिए तुम कहते हैं जो लोग समाज का लूटते थे अपना घर भरते थे उन माफियाओं की समपत्य को इसलिए जब्त करके हम गरीबों का मकान बना रहे हैं एक बहुत बड़ा माफिया था बहुत बड़ा माफिया था यूपी का एक उस माफिया के द्वारा प्रियागराद में बड़ी समपत्य अर्चित की गई बड़ी संपतिय अर्जित की गई कब जा करके आपने संपतिक खाली करवाई और गरीबों के मख़़ए लोगों ने कहा रहे इस अभी क्या कर रहा है मैंने का क्या मतलब जो मेरा कुछे करना है वही करना हो गरीबों के आवाज बनेंगे जिसपे और मैंनों भाईयों गया वहाँ पे मकान बनाए गए हाराइट बिल्डिंग बनाए गए और फिर अपने हातों से गरीबों को आवाज की चाबी मैंने सौपी वहाँ दे और मैं फिर कह रहा हूँ याद रखना माफिया ने अनेतिक और अवे तरीके से जित्ती संपत्या आरजित की होंगी जीर और टानलेंस की नीती के तहत उन सभी संपत्यों को हम फिर से कब्जे में ले चुके हैं या लेने वाले और फिर गरीबों के मकान उसमें आने वाले समय में बनने ही बनने हैं और गरीबों को फिर मक्कान सूंपे जाने है उसमें और इसलिए बैनों बायों मैं आया हूँ अकूत सम्भावनावला जो साहरनपुर था हस्त सिल्पक और कारीगर के लिए अपने उपजाओ किर्सी के लिए यहां के नौजवानों के हुनरबंद नौजवानों के लिए यहां के ब्योसाई और अध्यमियों के लिए और साहरनपुर को पिसली सरकारों ने क्या बना दिया था आज साहरनपुर स्माड सिती बन्दा है आज साहरनपुर में अपनी विवस्ता है आज सहारनपुर अपनी एक नई पैचान के साथ नई धमक के साथ आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है मैं आपसे बोल लाँ मैं एक मुख्यमंत्री ऐसा हो जो सहारनपुर में साथ वर्स में इतनी बार आगया है जितना 60 वर्स में सभी मुख्यमंत्री मिल करके नहीं आया होंगे आगे आना मैं इतनी बार मैं दो बार-बार आता हूँ सारन पुर आता हूँ हर जिले में जाता हूँ जी कोई उसमें रोक तोक नहीं है बेजे जग जाता हूँ समस्याओं को जमीन से देखता हूँ जन प्रतिनिजियों के साथ मिलके उसका समाधान का रास्ता निकालता हूँ आज आप देख रहे होंगे कोई समस्या आपको लगती होगी यह समस्या है अगले दिन समाधान और मोदी जी ने दस वर्स में तो यही किया कोई सोचता था पहले लोग भूक से मरते थे चौदा के पहले चौदा के बाद आपने देखा होगा कैसा परिवर्तन आया चौदा के बाद आप देख रहे होंगे 80 करोड लोगों को फ्री में रासन की सुविता का सोगात मोदी ची के द्वारा 60 करोड गरीबों को आयुसमान भारत में पांच लाक रुपे की स्वास्ते बीमा का कबर और जो लोग बचे हैं जिनको नहीं मिल पाता है हमारे बिदायक गड़ जो भी प्रस्ताव लेकर की आते हैं कि गरीब बीमार है इसको पैसे क्या हो सकता है मैं तदकाल उस गरीब के खाते में पैसा भिजवा देता हूँ 50 करोड गरीबों के जंधने कांट कांग्रेस के लोग तो सब भरस्ताचार कर लेते थे अपनी हवेली बनाने के लिए कमिसन खोरी करते थे आज तो कुछ भी नहीं अगर दिल्ली और लखनों से सो रुपया आपके लिए आना है वो सो के सो रुपया आपके एकांट में आएगा बीच का मिटेटर समाप को हो गया तैनों और भाईयों बारा करोड गरीबों के सोचाले बन गए बारा करोड अन्यता किसानों के घर में किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्भानी जी का लाम मिल गया चार करोड गरीबों के लिए मकान बन गए डाई करोड गरीबों के घर में बिजली का उजियारा आ गया दस करोड गरीब मेलाओं को ज़ला युजना का connection मिल गया ये सब काम किसी का चेहरा देख करके नहीं जाती अमत और मझभ देख करके नहीं सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ होगा यूँकि ये हमारा प्रमपरा हमारी संस्किर्थ ये हमें सिखाती है हमने उसी इक भाव को अग्मिकार किया और इसलिए आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ यह जो सरकार है ना बनने के लिए जो इतना ही सरकार बनाने की जो कवैत प्रारम हुई है यह वही है नेशन फर्ष्ट या फेमली फर्ष्ट राष्टवाद या जातिवाद तुस्त्री करण या फिर सबका साथ और सबका विकास भस्ता चार चाहिए या विकास चाहिए और बेन और वयो आप सब राष्टवाद के साथ होंगे विकास के साथ होंगे सबका साथ और सबके विकास के साथ होंगे और उसी बाओ को लेकर कि हम लोग आये हैं इन सबको नित्रत्व देते हैं मोदी जी मोदी जी के नित्रत्व में सारनपूर में फिर से कमल खिले इसके लिए रागो लखनपाल सर्मा को भारतिय जनता पार्टी ने प्रत्यासी बना करके उतारा है रागो और लखनपाल सर्मा बेन और भाईयों आपके बीच में आये हैं आपका प्रत्यासी है एक युवा है जो जारू है किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आपके इतों के लिए कारे करने वाले लोग हैं सांसद नहीं थे पांच साल तक लेकिन तब भी मैं देखता था जब भी मैं सारनपुर आया विकास के मुद्दे को लेकर के हमेशा बैठक में भाग लेते थे और कहते थे साथ विकास हो जात अच्छा है और मैं आज इसलिए आप से कहने के लिए आया हूं वह कारे कर सकते हैं सारनपुर के विकास में यहां के विधायकों के साथ मिल करके कारे करनी के एक ज़स्वा है उस ज़स्वे के साथ आज आज वे आपके बीच में हाँ पर है और इसलिए मेरी आप सबसे अपील होगे वैनों और भाईयों कथील होता है चुनाओ के दौरान एक प्रत्यासि घर गर नहीं जा सकता गांगाओं नहीं जा सकता चना के बाद आप दोड़ाईए लेकिन चना तक आप सब को मोदीजी के प्रतिनिधी के रूप में रागो लखन पाल सर्मापन करके स्वयम घर-घर जाना पड़ेगा जाएंगे सबी लोग जाएंगे सबी लोग सहमत है ना कमल चुनाचिन खिलाने का काम करेंगे बैन और वाईयो मा लक्सिमी के करणे विकास होता है और विकास के लिए मा लक्सिमी के लिए कमल का फूल चाहिए होता है चाहिए ना सहमत है ना तो रागव लखन पाल जी को कमल के फूल पर उन्नेस तारीक को चुनाओ जिताएंगे सबी लोग सहमत हैं लेकिने तब ही संभा होगा जब आप अपने बूत को समा लेंगे और पहले तीन घंटे में पचास फीजबी से दिक मद्दान करा देंगे सहमत हैं सहमत हैं जाएंगे तो फिर आप सभी लागव लखन पाल सर्मा के समर्तन में दोनों हत्वा करके बोलेंगे भारत माता की जन्पत के प्रभारी मंत्री से योगेंद्रुपाद भ्याजी प्रदेश सरकार में ही मंत्री मंडल के मेरे सयोगी लोग प्रिय विधायक से ब्रदेश सिंग जी प्रदेश सरकार के ही मेरे मंत्री मंडल के सयोगी से जस्वंत सेनी जी भारती जन्ता पाल्टी के लोग सभा सहरन पूर्छेत्र के प्रत्यासे जी रागहो लखनपाल सर्मा जी छेत्रियो पाद्यक्स हरिंद्र जाटो जी छेत्रिय अध्यक्स युआ मोर्चा सुक्विंदर सिंग सोम जी जिला प्रभारी डीके सर्मा जी आज की इस कारिक्रम में पस्तित चेर्मेन नगरपालिका देवबंद विपिन गर्ग जी चौदरी राजपाल जी बलाक परमुक गण बिजय त्यागी जी सीमती चान्नी राणा जी प्रणर चौदरी जी बिजय राणा जी अरविंद राणा जी बिनोत कुमार जी मंच परुपस्तित भारती जनता पाल्टी के सभी पदादिकारीगान और भारी संख्या में देवबंद, रामपूर मनिहारन और गंगो विदानसवाद चेत्र से जुड़ेवे सभी मेरे पस्तित बैनों और भाईयों आज चैत्र नवरात्री की चतुर्तितिति के साथ ही भारत के स्वाविमान और संबान को अपने बाहुबल के माध्यम से अपने पौरुस और पुर्सार्थ और सौर्य के माध्यम से दुनिया के सामने रखने वाले महा प्रतापी महारणा सांगा की पावन जयन्ती है महारणा सांगा की स्पावन जयंती पर उन्हीं के सुपुत भारत के अंदर स्वदेश और स्वाविमान के प्रतीक स्वधर्म और स्वदेश के प्रतीक उदग्र भावना क्या होनी चाहिए इस असीम भावना के प्रतीक महारणा प्रताप की मूर्ती पर मुझे अभी पुस्पान जली करने का उसर प्राप्त हुआ है बैन और भाईयों माता बाला सुन्दरी मा साखंबरी और मा यमना की पावन गोद में बसावा साहरन पुर जन्पत की इस वीर भूमी को इस औरवरा भूमी को कोटी कोटी नमन करते वे मैं आप सब का हिर्दे से भी नंदन करता हूँ महारणा सांगा की जेयंती पर भारत माता की इस महान बीर योद्धा को नमन करते वे आप सब को मैं कोटी कोटी बधाई भी देता हूँ बैन और भाईयों जब महारणा प्रताप की बात होती है महारणा सांगा की बात होती है तो सदेश और स्वाभिमान याद आने लगता है महारणा प्रताप उन्हों ने कहा था हमारी लड़ाई सत्ता की नहीं है स्वाभिमान की है और स्वाविवान के लड़ाई उन्हाने कहा था कि किसी बिधर्मी और किसी आक्रांता के सामने राणा कभी सिर नहीं जुका सकता उसके खिलाबे लड़ते रहे कुछ समय के लिए जंगलों में जाकर कि घास की रोटी खानी पड़ी लेकिन विदेशी हुकूमत के सामने उन्हाने कभी सिर नहीं जुकाया और तार सत्ता के लिए समर्पड भी नहीं किया बलकि उस समय की बड़ी सासत ताकत के रुप में अख़बर जाना जाता था